जहें नमस्कार साथियों कैसे आप सभी लोग मैंनुज आप सभी का स्वागत करता हूँ वल्कम करता हूँ और डबलो ए डिफेंस चैनल पर तो सारे साथी जुड़ देंगे मेरे साथ शुरुवात करेंगे आज का सेशन प्यारे दोस्तों आज आपका ये अंतिम प्रहार है नेवी ट्रेट्स possible mate के लिए आपकी English की marathon class है लगातार हर एक subject की आपके लिए marathon class चल रही है आज आपकी geography की class हुई है अभी आपकी English की class चल रही है कल आपकी reasoning की class होगी और और भी subjects होगे आपको मैं सारा पता दूँगा कै वेशे केसे आपकी क्लासे चल रहें वारी हैं. तो आप से भी लोगों के לिए लास्ट मॉवमेंट पर ये हमारी टीम के तरफ से पूरा प्रयास है कि आपका बहतर से बहतर स्कोर हूँ और आप बहतर से बहतर स्कोर कर पाएं. मैं आपको अपनी क्लास की strategy बता देता हूँ जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी मैंने के गाम किया है पूरी English के पूरी ही English के जितने भी important topic होते हैं उन सब के questions निकाले हैं और हर एक topic का एक topic wise हम लोग clear करते चलेंगे मतलब noun किया noun को cross कर देंगे फिर हमने आगे pronoun करा pronoun को cross कर देंगे तो इससे आपका पूरा revision एक बार में हो जाएगा आपको बहुत जादा मज़ा भी आएगा आज की इस class में तो सारे लोग ready हैं एक बार commandos comment box में type कर दो commandos how's a Josh सीथा शुरू करते हैं मैं सब जल्दी बताइए yes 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 आप जिस भी exam के देहरी कर रहे हैं आप इस फार इस class को देखिए मज़ा जाएगा आप लोगो पक्की बात है चलो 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 बहुत बढ़िया बहुत शांदार बहुत शांदार चले भी तो चले शुरू करते हैं आज का पहला session पहला question आपके सामने आपके screen पर ये रहा प्यारे बच्चो जल्दी जल्दी आपको answer करना है question का गठा है मेरे पास ठीक है और इतने question है कि अगर मैं सुभा दो बजी तक रात को दो बे तक पनाने भी लगूना तब तक मेरे पास question है तो कोई दिक्कत निले नहीं ठीक है बस motivation मेरा down ना हो आज मुझे तुम्हारे motivation की जरूत नहीं है मलब आज मुझे अपने motivation की जरूत नहीं है तुम्हारे motivation की जरूत है जिससे मैं motivate हूँ तो दोस्तों बिलकुल भी हारना नहीं है लगातार बने रहना इस class में चलो भी, पहला question हमारे सामने आ चुका है सारे लोग answer करेंगे, क्या answer होगा पहले question का, come on yes, answer आने शुरू भी हो गया मेरे पास बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया देखो भी, आप से कहा गया है अब building made of dash and dash is strong और हमारे सामने जो option है वह है brick और stone के अब बच्चो brick और stone हमारा material noun होता है, जो कि हमेशा uncountable में consider होता है जितने भी material noun है, मालो gold है, silver है gold हो गया, silver हो गया ये सारे आपके material noun होते हैं है ना, इसका आप कभी भी plural नहीं मनाते, तो आगर मैं option में देखूँ, तो मेरे पास ऐसा कौन सा option है जो बिल्कुल सही बैठेगा, अब यहां पर आप brick भी नहीं बोल सकते, ठीक है क्योंकि uncountable में consider कर रहे है, तो आप brick कहने का क्या लोग जीग है, ठीक है, तो इसलिए आपका जो option है, वो a correct answer यहां पर हो जाएगा, जितने ही बच्चों का option यह था एकदम correct है, ठीक है बई, brick and stone, आप building made of brick and stone is strong, ठीक है, आगे बढ़ते हैं next, अगला question है, he is suffering from dash अगला question, he is suffering from dash come on guys, next question बताएंगे ओके प्यारे बच्चों, next question हमारे सामने है, he is suffering from dash, जल्दी से कर दो answer फटाफट, he is suffering from dash, second का c आ रहा है, second का c आ रहा है, b आ रहा है, c आ रहा है, b यसी, देखो बई, बच्चों, name of disease के बारे बताता हूं आप लोगों को, सुनिया के ज़रा ध्यान से, जो देखने में ऐसा लगता है, plural है, but actually में वो singular होते हैं, जैसे आपका, यहां जो दे रखा है, वो भी उस पिमारी को भी consider कर लेता है, measles, mums, ठीक है, इसके लावा बच्चों आपका shingles, यह ऐसी name of disease है, जो ऐसा लगेगा, जैसे पहली बार अगर आप देखोगे ना, इसमें ऐसा लगा हुआ है, आरे यह तो plural है, but all these are singular disease, मतलब कि singular है, all these are singular now, आप इनके साथ हमेशा, वर्ब जो use करते हैं, वो हमेशा कैसे use करते हैं, singular करते हैं, यही सब छोटे-छोटे point लिखते रहिएगा, बहुत काम आएंगे, छोटे-छोटे point, star बना-बना के छोट-छोटे point लिखते रहना, मैं चाहूं तो इसका answer यह टिक करके आगे भी बढ़ सकता हूं, लेकिन छोट-छोटे- इसके साथ नहीं जाओगे फिर, अच्छा, इसके साथ भी नहीं जाओगे, यह गलत दे रखा है, तो option हमारा यह बचता है, एक चीज और याद रखना है, article में आपका आएगा, कि name of disease से पहले कभी हम article दा नहीं लगाते हैं, मगर mums, measles, fingers, इनके साथ हम लगा सकते हैं, इस where are my pants, इसके बारे मताएंगे सारे बिच्चे, where are my, sorry, where are my dash cap, बदाएगे, अगला question हमारे सामने, next, question number third, third का, B आ रहा है, C आ रहा है, क्या रहा है, B, third का B, ध्यान से आंसर करें सारे दोस्त, ध्यान से आंसर करें फटा-फट से, third का क्या रहा है मेरे दोस्त, C, okay, where are my spectacles, बहुत शानदार, देखो भई, बच्चों, कुछ noun आपके हमेशे plural form में रहते हैं, वो छोट चोटे पॉइंट्स आप लोग लिख लेंगे, जैसे अगर मैं बात करूँ आपसे, spectacles, binoculars, scissors, ठीक है, और भी जैसे बहुत सारे example यहां से आ जाते हैं, आपके surroundings, है न, surroundings हो गया आपका, elms हो गया, elms किसको बोलते हैं, दान को बोला जाता है, इसके लाओ बच्चों कुछ article, article in the sense, जिसके कैसे कपड़े वगरा होते हैं, आपके लाइक, कैसे यूज़ करते हैं, इसके साथ हमेशा plural वर्भ यूज़ करते हैं, अगर आप अपने option पर जाओगे, तो यहां पर मेरे को, अब तो कोई दा लगाने की कोई need नहीं है, भाई, क्यों लगाएंगे दा, तो यह भी गलत, यह भी गलत, और यह भी गलत, जब मैं कह रहा हूं कि सारे के सारे प्लूरल है, तो आर्टिकल लगाने क्या मतलब हो गया, गलत हो गया, तो इसलिए आप यहां जो answer करोगे, वो क्या करोगे, option C करोगे, बहुत अच्छे, अच्छा एक काम करना, आप सारे दोस्त, अपने copy में number डालता हो चलना, 1, 2, 3, और अगर कोई question सही हो, तो सही, गलत है, तो इस तरी कि सही है, तो सही, last में अपने right भी गिनना, कि कितने बने हैं हमारे, 50-50 में कि हम लोग slot लेगट चले है, target बनाते हैं कि पहले 50 question में कितने सही, ठीक है, चलो, next question, his dash is grey, अब आप बहुत ध्यान से देखो इस question को, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, B, बहुत अच्छे, दोगों बच्चो, जो hair होता है न, आपका hair, ये, आपका, ये, ये countable, uncountable, दोनों तरह consider हो सकता है, जब हम किसी के particular hairs के बारे बात करते हैं, जैसे हम बोलते हैं, his three hairs are grey, तब आप बोल सकते हो, लेकिन यहाँ question में, इसको countable नहीं बनाये गया, मतलब इसको बनाये गया uncountable, क्योंकि collective noun की तरह इसको use कर रहे हैं, तो यहाँ पर वो कहना चाह रहा है कि उसके बाल काले हैं, मतलब की collect करके बताये गया है, unit की तरह बताये गया है, तब यहाँ पर आप कैसा use करेंगे, his hair is grey, बहुत अच्छा answer है, B, ठीक है, आगे बढ़ताते हैं, next, dash live in flock, dash live in flocks, sheep, the sheep, और our sheep, बताओ, बहुत सुंदर, बेटा, pole लगवाने में मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन pole लगवा कर समय वेश्ट होगा, क्योंकि class लंबी, अगर पचास सो कुशन की होती ही, तो बास समझ में आती, अब मैं बोलूँगा, इसका answer है करो, इतने बच्चों नही sheep, a sheep, बताइए, क्या answer करेंगे आप इसका, option B, तो बच्चों, बहुत बड़ी answer है, यह जो sheep होता है, चाहे आप एक के sheep के बारे में बात करो, चाहे दो के बारे में बात करो, चाहे दस के बारे में बात करो, यह हमीशा अपने hazardous form में रहेगा, sheep हो गया, fish हो गया, innings हो गया, यह अपने hazardous form में होते हैं, जैसे यह हैं, अगर आपने गलती से कहीं पर भी, यह ऐसे कर दिया, sheep कर दिया, तो यह गलत कहा जाएगा, ठीक है बिटा, तो यहाँ आपका answer क्या होगा, B, next, अगला देखते हैं, अगला गुशन, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया, सभी लोग answer करें, next question, अच्छा, आप में से बताईए कि पहले एक सवाल का जवाब दीजिए, आप में से ऐसे कितने ऐसे student हैं, जिनका जो paper है, वो अभी दो तारिकों है, एक बार अपने exam बताना, किस-किस के exam कब कब हैं, सारे बच्चे बज़े बताओ जल्दी से, किसके exam कब कब हैं, दो तारिकों paper किसका है भी आप में से, हाँ, बोलो बोलो, बोलो बई, बोलो, अच्छा, ओक्यों, बोलो अच्छा, जादा हैं आपर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, है ना, तो देखिए, तीन तारिक को है, चलो बहुत अच्छी बात है, फिर तो तुमारी English की आज काम हो जाएगा, बढ़िया हो जाएगा, फिर तो आपका, जादातर मेरतन आपने पहुच जाएगी, आज की पहु दो को, चिंता मन्त करो, देख्रें हैं, आप हाएगी करके सारे रूट आते जा रहे हैं, अब आजओ, इस फाइप जिल्टर अर हार, आज है, बच्छो, आप लोगों ने क्या सोचा है, कि यह स्प्रिंग होता है, क्योंकि पांच के बारे में बात करती है, बच्छो, आज ह का तो यहां आपको correction करना है क्योंकि बहुत सारे लोगे देश का answer of springs कर दिया था राइट next question पर आते हैं a dash note was found by me on the road next question हमारे सामने चलो बेटा अगला question बताओ राइट बहुत अच्छे अच्छा आपका सही था अच्छी बात है good बिटा आप से आगया a dash note was found by me on the road c answer आ रहा है बहुत सुंदर अब दोखो मैं आपको एक छोटी सी बात समझा देता हूँ यहां से बहुत सारी चीज़ आपकी clear होंगी यहां note लिखा हुआ है और अब वो आप से कह रहा है five rupees मतलब मैं ऐसे लिख रहा हूँ इसको ठीक है examiner जादतर आपके exam में इस तरीके से question देगा five rupees note तो आपकी जानकारी के लिए आपको बता दूँ कि यह जो note है वो noun है right और इस noun के लिए जो यह section है note कैसा है पांच रुपे का है अब यह आपका adjective का काम कर रहा है किसका काम कर रहा है adjective का और adjective का भी plural नहीं हो सकता तो आपको यहां से ऐस हटाना पड़ेगा यानि कि जो सही form होगी वो होगी five rupees note right अब मैं आकर अपने option पर आऊँ अब आप कौन से समझ में आ गया तो यहां पर हमारा ऐसा कौन सांसर है जो सीच को बता रहा है वो बता रहा option c तो c हमारा right answer यहां पर बन जाएगा ठीक है आगे भढ़ते हैं next पेटा पड़ो तो सही चलो B she was very helpful she gave me some very useful dash option आया advice yes तो देखो हमने एक rule पढ़ा था आप अपरे सारे notes बनाते जाओगे ना बेटा key notes कि यह key notes है हमारे यह देखो जैसे मैंने आपको यह बताया यह वाले noun हमेशा plural होता है अब आपका अगला rule क्या बन गया यह वाला जो आपको मैं बताने जा रहा हूँ यह यह अब देखना सुनना कुछ noun uncountable होते है है ना जो एक्जाम में आपके बहुत जादा कुछ आता है इसकी advice यहाँ से question पूछा जाता है आपसे advice अब आपको याद आता रहेगा धीरे-धीरे क्या scenery याद आया scenery poetry ठीक है scenery, poetry, information कितना पूछा जाता है information और एक आपका फेवरेट एक्जाम का फेवरेट furniture है ना information, furniture, luggage luggage कितना पूछता है आप लोगों से luggage, baggage, equipment है ना all these are uncountable noun बहुत सारी list है लेकिन मुख्य list आपको मैं बता रहा हूँ है ना इनके बारे में क्या property है इनकी अगर ये सारी की सारी uncountable noun है तो इनके साथ आप हमेशा verb कैसी use करोगे singular use करोगे verb कैसी आएगी पेटा singular और कभी भी इन noun में कभी भी एस और येस को मत suffix कर देना अगर आप रहसा करा तो गलत हो जाएगा यानि कि अगर आपने कभी भी luggage को luggage बोला ना luggage तो ये wrong term है नहीं होता ऐसा तो इसलिए जो है आपका answer यहाँ पर क्या बन जाएगा she was very helpful she gave some very useful advice option B is the correct answer ठीक है आगे next अब यहाँ हमारे सामने है आप से कहा गया the dash attended the meeting next question हमारे सामने मेटा answer करो सारे बच्चे dash attended the meeting come on बहुत सुंदर B commander in chief इसमें ना एक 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 प्रॉब्लम है मैं आपको बताता हूँ मैं इसके option एक बार change करता हूँ आप लोग फिर उसको दुबारा answer करना मैं इसकी intention समझ रहा हूँ मैं इसकी intention समझ रहा हूँ कि यह क्या कहना चाहरा है अब आप लोग मुझे answer करो मैंने इसको question में option में थोड़े सा change किया है अब आप एक बार दुबारा से इसके answer करो मैं दुबारा से आपको समय दे रहा हूँ कारण मैं बताऊँ कि मैंने ऐसा क्यों किया वो आपको समझ में आ जाएगा पर आप मुझे अब answer करके दिखाओ कि सर अब यह रहे answer अब आपके answer change हुए पहले आप लोग confused हो रहे थे reason क्या था उसके बीचे पहले आप concept समझो बच्चों यह हमारा compound noun है क्या है compound noun अब इसमें बहुत सारे types होते हैं जैसे कि पहला type आपका यह आ जाता है कि आपका examiner आपको पहले type में यह चीज़े देगा जैसे देगा आपका sister-in-law क्या देगा sister-in-law और आप से कहेगा इसका plural बनाओ तो आपको मुख्य शब्द में का plural बनाना होता है मुख्य शब्द का अब इसमें मुख्य शब्द का है sister है इसका plural बनाना है दूसरे जैसे आपसे देदिया sister-in-law mother-in-law देदिया mother-in-law mother-in-law इसका plural बनाने के लिए कहेगा आपसे तीसरी इसका next type इस तरीके से हो जाता है जहापर preposition नहीं आती जैसे आपको देदेगा maid servant है ना maid servant आप सकाएगा इसका plural बनाओ या फिर आपको देदेगा step daughter step daughter या आपको देदेगा passer by तो मैं आपको एक छोड़ी से trick बता रहा हूँ वो trick याद कर लो आपका काम हो जाएगा कई बारी मुक्हे शब्द रूणने में बड़ी दिक्कत आती है तो आप preposition से पहले वाले में ऐस लगा दो हलांकि इसके भी 2-4-5 exception है वो भी आपको बताऊंगो आगे जाकर आएंगे जहां पर यह rule हमारा जो trick है वो fail हो जाती है पर फिर भी most of the question आपके exam के level के साफ से काम बन जाता है तो जैसे sister in law तो यह आपका sisters in law हो जाएगा अब आप इन चारों का बना कर दिखाना ज़रा मुझे और इस question का answer क्या होगा बई अब हमसे हमारे पास सारे option जो है न वो plural वाली है मैंने इसलिए हाँ पर लगाया था कि आपको समझ में आ रहा है कि सारे plural वाली है वरना यह और यह दोनों सही हो सकते थे actual में तो इसलिए preposition से पहले लगा हूँ है मुक्ष अब तुमारा commander है यहाँ पर तो c right answer हो गया आपका अब आप मुझे सारे को change करके दिखा दो एक बार हाँ code of conduct code of conduct भी होता है code of conduct का codes of conduct होता है बिल्कुल सही जवाब बहुत अच्छे yes देखो भई अब आप यहाँ ध्यान से देखें तो जैसे sister in-law इसका mother's in-law हो जाएगा यहाँ पर servants में लगा देंगे यहाँ आपका daughters में लगा देंगे और यहाँ passers passers का मतलब होता है रहागीर रहागीर के लिए use करते हैं लोग ठीक है अब passers बाय हो गया तो रहागीर हो गया ठीक है चलो काफी discussion हुआ और यह काफी important rule है बहुत question बनते हैं आपके exam में है ना यह star mark लिए ना आप इसको चलो next यह भी बड़ा प्यारा question है यार बताओ इसके बारे मुझे बताओ जल्दी से next question अगला question सारे दोस्त बताइए he is teaching his child the dash and is starting with the letter A see very nice अब आप यहाँ एक चीज ध्यान से देखो प्यारे बच्चों यहाँ पर आ रहा है अलफा बेट ठीक है और हमारे बास दूसरी situation क्या है alpha alpha baits यह दो चीज़े होती है alpha bait का जो मतलब होता है वो होता है learn mala क्या होता है मेरे दोस्त learn mala के लिए use करते है जिसके लिए use करते है learn mala के लिए जबकि alpha baits का use करते हैं हम लोग भाशाओं के लिए भाशाएं अब आप खुश सोचो कि he is teaching his child पहली बात तो यहां पर दे दिया child child के बारे में बात कर रहा है आगे उसने और बता दिया कि a letter तो यानि कि learn mala के ही बारे में बात कर रहा है और अगर learn mala के बारे में बात कर रहा है तो आप option c के साथ जाएंगे इन दोनों की hindi लिख लेना comment करके बताओ बढ़िया बढ़िया चीज शीखने को मिल रही है चालो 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 बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया वेरी नाइस चालो बहुत बढ़िया यह जोश कमनी होना चाहिए बस next the romantic dash is subjective in nature बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत शांदार, अगला बताओ पई, चलो चलो अच्छी बात है, मज़ा आ रहा है तो फिर करो काम को है ना, चलो पई, अगला बताईए सारे लोग जल दी से, अब देखो, ये कोशन का कॉंसेप्ट हमने अभी डिसकस करा, पॉइट्री, अनकाउंटेबल ना हुने, और इसमें कभी भी S.E.I.S. नहीं लगाते, तो कितना असान हो गया हमारे लिए करना, अब आपको कॉंफिडेंस लेवल बढ़ने लगेगा, बिटा, इसको छोड़ दो ये, एक सेक्ड़ दुखना, अच्छा, समझ गया, मैं क्या दिख्का दो रही है, अरे, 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 चलो, चलो, कोई नहीं, कोई नहीं, मैं कर्रेक्शन कराता हूँ, आप मिझे इस कोशन का अंसर बताओ, अभी इसको छोड़ दो, ये तेरह वाला जो अगला कोशन है, आप मुझे बारा का अंसर दो, अप मुझे बार, कि आवी बताओ, नहीं, क्या तो जा मिंझे की इसको शर पर दो, आप ए सुन कोशन को लोग वाला नहीं, को वाला ज़ एसक् posiçãoशन का वाला झाप हो था एसको घ।елियों, हैं आव देखो भई दा डैश highly applauded दा प्रेजंटेशन आफ दा प्ले अब देखो भई यहाँ बच्चो ओडियंस है है ना ओडियंसी ओडियंसी नहीं होता ओडियंस होता है अब आप बहुत ध्यान से सुनना इस बात को इस कॉंसेप्ट को भी समझ लो बच्चो जैसे आपका people हो गया people हो गया children हो गया ठीक है और आपका यह ओडियंस हो गया police हो गया police हो गया बहुत सारे यह से noun है जो हमेशा plural form में रहते हैं यह किस form में रहते हैं बेटा हमेशा plural form में मतलब यह इसकी plural form ही है आप कभी भी अगर आपको people का plural बनाना है तो वो बनेगा ही नहीं क्योंकि people अपने आप में क्या है plural है तो इसलिए आप इसके साथ जो word views करते हो वो हमेशा कैसे होती है plural होती है और कभी भी आप children का children का children's मत कर देना एक example के लिए बता रहा हूँ यह चीज़ सभी सारे noun पर implement है और उसी तरीक है का आपका audience audience भी आपका अपने आप में plural है audience ठीक है तो इसका भी आप audiences नहीं करते हैं राइट आगे बढ़ते हैं आप दगो भई यहाँ जो question number आपके सामने 13 है उसका question आपके सामने यह लिखा हुआ है अब इसके जो option है वो मैं आपको अगले उसमें निखा देता हूँ आप सारे बच्चे पहले मुझे इस question को पढ़ लो एक बार सारे लोग जल्दी से पढ़ लो सारे साथी इसको पढ़ लो एक बार come on पढ़ लिया पढ़ लिया आप लोगों ने अब आपके सामने option यह है luggage, luggages, luggages, la luggage बताए है ना यस बहुत बढ़िया very good, very nice अब देखो बच्चो अभी हमने discuss किया था याद करो वो वाला अभी rule पढ़ा था poetry, scenery, jewelry, equipment, evidence evidence भी आप उसमें लिख लिजएगा नहीं लिख पाया था और आपका advice हो गया यह सारे हमारे uncountable noun है तो इनके साथ कभी भी SCS नहीं लगाते option A इसका correct answer हो जाएगा next question my dash is appearing for high school examination अब मैं आप लोग उसे एक बात बोलता हूँ कि आप मुझे सारे दोस्त इसका answer बतादो क्या होगा बिना option के मेरी sister in law की बात कर रहा हूँ मैं पताओ क्या करोगे इसमें अगर चलो यह तो खेर अलग चीज़ है मैं तुम्हें यहाँ पर दो option देता हूँ A और B में से बतादो बाकी के मुझे पताया तुम उसको चूज करोगे नी दो option का game है आप पर पहला option है हमारे सामने sister in law देखते हैं कौन focus कर रहा है और दूसरा option हमारे पास है sisters in law sisters in law अब आप मुझे इन दोनो option में से यह बतादो कि कौन सा सही है दोनों में से यह सब छोड़ो ए और बी में से बतादो कौन सा सही जाओ दो option दे दिये तुम्हें कि ए सही है very good क्यूंकि आप पेसे जब कुछ बच्चों ने sisters in law कहा तो मैं समझ गया कि वह कहां गल्ती कर रहा और आप लोग गल्ती कहां कर रहा अब यह देखो बेटा यहां पर आ रहा है इस अब इस वर्व क्या है singular है इसका मतलब जो हमारा subject एजिस के बारे हम लोग बात कर रहे हैं वो singular ही होगा ना तब ही तो है अब रेज आया है इसलिए आप इसके साथ नहीं जाओगे आप इसके साथ जाओगे ना उनके concept पढ़ने के बाद class में ही आप लोगों को उसके और भी question देखने को मिल रहे हैं जो आपका confidence level boost up करते जा रहे हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि सारे लोग questions को उड़ाना शुरू कर देंगे अब एक एक करके yes a plenty of information very nice informations नहीं होता मेरे दोस्त information uncountable ना हुन है हमेशा क्या consider करोगे इसके जगा पर information कभी भी इसमें yes नहीं आता बहुत भड़िया बहुत ही लाजवाब अगला देखते हैं question number 16 हमारे सामने आया है बताइए क्या होगा आपके इस question का answer जब नेक्स्ट हन जी yes very nice बेटा very nice अब आप यहां देखो I can't come to you now because a lot of works बच्चो वर्क जो होता है न हमारा homework वर्क वो हमारा uncountable noun की तरह consider करते हैं हालांकि हां works का भी use करते हैं जब वर्क का अर्थ होता है काम तब यह uncountable की तरह use होता है और एक works का अर्थ होता है रचनाएं रचनाएं भी होता है इसका आर्थ तब आप इसको countable यूज कर सकते हो, रचनाएं, एक रचनाएं, दो रचनाएं, तो और इसके साथ जो आप वर्व यूज कर सकते हो, प्लूरल कर सकते हो, है ना, लेकिन यहाँ, इस situation में, यहाँ काम की बारे में बात कर रहा है, तो वर्क नहीं होगा, वर्क होगा, तो बहुत अच्छा अंसर आप लोग ने किया, बहुत बढ़िया, बढ़िया है, मेहनत कर रहे हो आप लोग, अगला कुशन, बेसिक कुशन है आपका यह, बहुत बेसिक कुशन, बेटा आंसर कर दिया अगरो मुझे, सर यहाँ गलती है, ABC तो अच्छी बात है, आप लोग करिये, मंगे, टीचर को कैसे बताओ कि हमें आता है, तो आप ABC की जगा पर आप answer करें, ठीक है, अप फार्मर वॉज़ लेडिंग ओक्सिस, तो ओक्सिस की जगा पर आप, देखो, ओक्स का जो प्लूरल होता है, वो ओक्सन होता है, क्या होता है, ओक्सन, तो यहाँ जो आपका answer यह नहीं होगा, बहुत अच्छी बात है, next, 18, a pair of spectacles have been found on the table in the library, शाबाज, हाँ बेटा, एरफोर्स के लिए देख सकते हो, जे, बहुत बढ़िया, बहुत सुन्दर, right, अब दोकों, यहाँ क्या था, एक हम लोग ने चीच पड़ी थी, अब pair of spectacles, right, अब pair of spectacles, आगे दे रखा हैं, आपर have, बात समझाना, spectacles अपनी जगा बिल्कुल ठीक दे रखा हैं, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ आप से कह रहा है, spectacles का एक pair, तो अगर यह हमारा जो subject है, इसके according हमें वर्ब लगानी पड़ेगी, noun of noun का rule, n1, अब आगे पड़ोगे भी, n1, plus of, plus n2, तो आप pair के according वर्ब लगाओगे, तो उसके according यहाँ पर क्या आएगा, हैस आएगा, नहीं आएगा, यहाँ पर आपको हैस करना पड़ेगा, इसलिए आपके b part में error है, right, b वाले part में इस तरीके से आपका correction करना पड़ेगा, next, अगला question, मताएगे, बहुत बढ़िया, आप देखिए, बच्चो, next point लिखेंगे आप सारे लोग, कि one of के बाद, none of के बाद, either of के बाद, either of के बाद, neither of के बाद, इन सभी के बाद, जो आप noun use करते हो, वो कैसा होता है मेरे दोस्त, plural होता है, either of, neither of, one of, none of, इनके बाद, जो आप noun use करते हैं, वो plural use होता है, और उसके बाद, जो आप verb use करते हैं, वो आपकी singular होती है, कैसी होती है, singular होती है, तो one of the problem नहीं, noun कैसा बेटा, plural तो one of the problems आपको यहाँ पर करना होगा question आपका सही हो जाएगा right note कर लिए आप लोगों ने, साथ साथ note भी करते हुँ चलेंगे भई आप लोग, ठीक है बहुत जादा जरूरी है next बहुत अंदर देखो पिटा आप ABCD पर मत फोकस करो, मैं फिर कहाता हूँ error ढूणने के आदर डालो ABCD कर रहो, अच्छी बात है करो, तो मेरे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन अगर खुद के अंदर आप improvement चाहते हैं तो कोशिच कीज़े, error को पकड़ कर मुझे बताने की जैसे कुछ पच्चे कर रहे हैं है ना, वो जादा अच्छा लगता है कि इस पच्चे को ये भी बताए कि error कहा है इसका मतलब भी तुक्का नहीं मार रहा अगर आप एरे सामने होते हैं तो मैं समझ जाता कि इसको पताए विसी कर दिया पर आप मेरे से बहुत दूर हो है ना, तो इसलिए आप लोग कोशिच कीज़े सही answer करने ही, right 100 rupees note, तो कोई वही वाली शीच आ गई इसको यह ही बता देता हूँ यह हमारा noun है और इसके लिए सारा क्या बनगे, adjective इसलिए यह plural नहीं हो सकता आप यह discuss भी किया था, तो यह क्या हो जाएगा आपका रूपी हो जाएगा ठीक है? बहुत अच्छे next, अगला compound noun का question बताया गया था आपको उसी के उपर आपको यह बताना है शांदार देखो भी, बहुत बढ़िया प्यारे बच्चों, यहाँ पर आगया आपका girls student क्या आगया बच्चों? all the girl student all the girl student तो अभी अगर आपको थोड़े पहले बताता है step daughter वारा example, बिल्कुल सही हमें यहाँ पर यहाँ लगाने की जरूतनी all the girl student यहाँ से इस हटा देंगे, question आपका सही हो जाएगा बाद वाले में इस लगाना है जो पढ़ा उसको implement भी कर दिया बहुत सारे बच्चे student में से हटा रहे हैं student में से मत हटाईए किस में से अटाना है आप लोगों को girl में से अटाना है girl में से आपको अटाना है जी next the brethren of this locality are always a daggers not without any apparent reason करा इस कोलोनी के जो भी भाईचारा है भाईबंदू है, वो एक दूसरे से बहुत नफरत रखते हैं, दुश्मनी रखते हैं बिना किसी स्पष्ट कारण के, apparent में लगा स्पष्ट कारण अब बताओ नहीं नहीं, daggers drawn नहीं करेंगे daggers drawn एक phrase है idiom है आपका, इसका मतलब है दुश्मनी रखना येस, अब कुछ आंसर आने पर मेरे पर शुरू हो गए बच्छों, एक आपका होता है brother, ठीक है सुनना जरा ध्यान से, एक आपका brother होता है, brother का मतलब होता है भाई, ठीक है, ये तो हम सभी को पता है मगर इसके plural दो तरीके से बनते है, एक बनता है आपका brothers जैसे आपके भाई, चाचाताओ के लड़के आपके सागे भाई, उसको हम लोग brothers बोलते हैं, जब आप blood relation में जाते हो दूसरा आता है, बच्चो, brethren क्या आता है, बच्चो brethren, जो आपका है दे रखा है इसका मतलब होता है, जो society के brothers होते हैं, society society का भाईचारा, मनलब भाईचारे के लिए उस करते हैं लोग समाज के, society society के भाई, तो यहाँ brethrens दे दिया है, जबकि यह अपने आप में plural form है तो यहाँ पर एस नहीं आएगा, question आपका save हो जाएगा, ठीक है? यह अपने आप में plural term है society के भाई, समाज के भाई, जैसे आप किसी बाहर वाले को यह तो सारे मेरे भाई है तो आप फिर brothers नहीं बोलोगे उनको क्या बोलोगे? brethren बोलोगे brethren क्यों? क्योंकि वो आपके सगे भाई नहीं है ना ही आपके रिस्तिदार है, ठीक है? तब हम बोलते बेशेगे, तो अंग्रियसी जो हम बोलते हैं, वो बहुत अलग होती है जो actual में लिखते हैं, वो अलग होती है ठीक है ना? चलो next, अगला कुशन बहुत बढ़िया, बहुत सुन्दर answer भी आगे मेरे पास, देखो यहाँ पर आपको दो तीन चीज़े बतानी है एक तो आपको बता जता हूँ, यहाँ पर order of pronoun order of pronoun अब यहाँ से आपके pronoun की question शुरू हो गए order of pronoun, आप ध्यान से समझना order of pronoun में तीन चीज़े होती है पहला कि अगर वो एक समानने वाकिय है एक general sentence है general तो वहाँ जो order रहेगा अगर किसी भी sentence में एक से ज़ादा pronoun यूज हो जाए मतलब वहाँ पर आपका you भी आजाए वहाँ पर आपका he भी आजाए वहाँ पर आपका I भी आजाए इस तरीके से तो आप किसको पहले रखोगे इसको बोलते हैं order of pronoun सही तरीका क्या है तो general sentence होगे आपकी जो समानने वाकिय होगे जहाँ पर किसी तरीकी की चोरी चकारी की बात नहीं हो रही होगी वहाँ पर आपका order होगा पहले second person आएगा फिर third आएगा फिर आपका first आएगा ठीक है ये क्या रहेगा आपका एक समानने वाकिय का general sentence मलब एक समानने वाकिय का order of pronoun situation second ये है कि अगर वो तीनों के तीनों plural ही हो जाए अब तीनों plural कैसे हो सकते हैं मानलो हो जाए आपका वी आजाए वहाँ पर यू आजाए और दे आजाए अब ये तीनों के तीनों pronoun कैसे हैं plural तो इनका जो order होता हो गया था होता है first person पहले फिर second person फिर third person और तीसरी बात ये बता देता हूँ कि अगर जैसे कि मैं आप से बोल रहा था अगर वह एक negative sentence है एक negative वाक्य है एक negative है मतलब की negative से हमारा क्या मतलब है अगर वहाँ पर समस्वज़ना मेरे बात अगर वहाँ पर चोری की बात हो रही है क्राइम की बात हो रही है कोई किसी से शरारत हो गई, mischief हो गई, किसी से कोई mistake हो गई है उस situation में आप जो order of pronoun यूज़ करते हैं वो भी first person, second person और third person का यूज़ करते है ठीक है, ये तो मैंने आपको extra point बता दिया order of pronoun का बेटा बहुत काम आयागा ध्यान रखना अब इसका possession, जैसे मान लिजे कि आपका हमने order of pronoun लिखा यू एंड आई, और आप से कोई पूछता है कि इसका possessive objective क्या होगा अगर किसी question में यू एंड आई आ रहा है और आपको possessive लिखना है उसका तो आप I के according लिखोगे, I का plural, hour ठीक है, चाहे तो आप इसको याद कर लो फिलाल कि अगर you and I आएगा तो hour लिखना है ठीक है, दूसरा two, three, two और three को दिखा देता हूँ जैसे two और three, you and he आजाए तब किसका लिखोगे, तब आपका your आजाएगा और आपका अगर two हटा देते हैं, three, one लिख देता है he and I, he and I लिख दें, तो क्या हैगा, तब भी आपका hour आएगा यानि कि अगर वहाँ I दे रखा है न, तो आप hour ज़रूर लगाओगे और अगर I नहीं है, तो यो और लगाते हैं बस दोगो, यहाँ order भी check कर लो, समानने वाक के है, पहले second person आ रहा है third यहाँ देनी रखा, two, three, one, दोगो, यह वाला भी match कर गया तो कई सारी चीज़े तुमाने यहाँ से clear हो गई, हो गई नहीं हो गई भोलो भई ठीक है बटा, note कर लिया अब आगे बढ़ताते हैं, next, अगला, his effort will bring him more success than your अगर दोनों third person रहेंगे तो आपका देयर का यूज़ कर लेंगे his effort will bring him more success than your देखो, उसके efforts, यह हमारा possessive adjective efforts noun हो गया, will bring him more success than your अब यह जो possessive adjective है, your यह भाई, देखो, दो चीज़े होती है एक होता है, your, मतलब एक example के लिए बता रहा हूँ आप लोगो, एक होता है, yours ठीक है, यह है possessive adjective पूरा लिख देता हूँ, possessive adjective possessive adjective possessive adjective और यह हो गया आपका possessive pronoun एन दोनों के बारे में मताया बात है क्या है भी पार्क में कहीं किसी अन्य महिला के साथ दिख गया और मेरी महाँ पर मैड़ा वा गई तो क्या होगा फिर पिटाई होगी नहीं होगी बिल्कुल correct है मैं example के लिए बता रहा हूँ तो yours जो आप समझ रहें मेरी बात yours भी ऐसा ही है शादी शुदा है इसके पास अपनी एक नाउन है अगर आप इसको open करोगे ना तो दो पार्ट में तूटता है your plus noun समझ मेरी बात आप लोगों को तो इसके पास already noun होता है ये इसलिए कोई और noun नहीं ले सकता और ये हुँ तुम लोग possessive adjective एकदम कुवारे अभी मैं तुम से कह दू navy का exam बात में देना पहले तुम्हारी ले रिष्टा करा देता हूँ आरे सर navy का exam तो अगले साल भी आ जाएगा कोई दिक्कत नहीं है रिष्टी शादी करा दो बस हमारी कैसे भी करके तो ये हमेशा नाउन लेने के लिए एकदम तयार बैठा हुआ है है ना कि बस जो है ये ठीक है भी तो अब यहाँ पर यह आ गया नाउन तो है नहीं हमारे साथ क्या लगाना पड़ेगा possessive pronoun क्यूंकि यहाँ पर नाउन है ही नहीं अगर नाउन होता तो आप यह ओर लगाते नाउन नहीं है तो क्या लगाया यह ओर लगाया आया मज़ा गुड चालो ठीक है अब कभी नहीं भूलोगे जीवन में यह वाला कॉंसेप्ट next हाँ बेटा रहेगी रूहित महता बिल्कुल रहेगी करीए ग्लास को मज़े से हाँ जी अरे मैं मज़ा कर रहा हूं भाई अगर तुम यहां यह कहने लगे ना कि सर यह नहीं ऐसा नहीं होता ऐसा नहीं होता तो फर फिर तो मज़ा ही नहीं आनेगा पढ़ने में तो मैं कौन सा पार्क में जा रहा था पिटने मेरे भाई हैं मैं कौन सा पार्क में जा रहा था पिटने मैंने भी तो खुद को कंसिडर गिया है पहले अब दोखो इस और एवरी के साथ हमेशा आप जो वर्ब यूज करते हैं वो कैसी यूज करते हैं और जैसा कर भी रखिये मगर बिटा पसेसिव एजेक्टिव भी तो कैसा आएगा सिंगुलर ही आएगा ना तो यहाँ पर हम लोग क्या यूज करेंगे हिस का यूज करेंग वो भी सिंगुलर जो एजेक्टिव यूज करोगे पसेसिव एजेक्टिव वो भी कैसा होगा बेटा सिंगुलर होगा बहुत बढ़िया नेक्स्ट अगला कुश्चिन स्टेक्टिंव अगला बताईए शी हेट्स एवरीबडी एन अवरीथिंग हुँ रिमाइंड्स हर और मिस्टेक्स मताओ भी बहुत सुन्दर बहुत बढ़िया देखो प्यारे बच्चो रिलेटिव प्रणाउं देट के यूजिस देख लो आप that कहां कहां आता है that आएगा अगर वहां पर superllative degree होगी अगर superllative degree है तो that लगा देना superllative degree जैसे best दे रखा हो worse दे रखा हो ठीक है अगर वहां the same दे रखा है और अगर वहां पर यह बहुत important है, अगर वहां few आ रहा है, वहां little आ रहा है, वहां आपका only आ रहा है, वहां पर आपका everything आ रहा है, everything वहाँ आपका all आ रहा है ठीक है all आ रहा है ठीक है और few हो गया only हो गया everything हो गया nothing हो गया आपका इनके साथ आप use कर सकते है relative pronoun that तो she hates everything अब everything आ गये न everything के साथ क्या लगाना है हमें who की जगा पर that लगाना है तो यह हमारा question हो गया next next बताओ बहुत बढ़िया देखो बई बच्चो यहाँ VC से पहले दा लगा हुआ है the VC and the अच्छा वीपी है और वीपी है चलो मैं यहाँ वीपी लिख देता हूँ कोई बात नहीं दो चीजे हैं the VC and the VP जब भी आर्टिकल अगर दोनों ही ना उन से पहले लग रहा है मतलब यह दो आदमी है इस situation में आप जो वर्ब यूज करोगे वो भी plural होगी और जो possessive adjective होगा वो भी बेटा कैसा होगा आपका plural होगा मगर एक चीज और याद रखना अगर आपका examiner आपको ऐसे भी दे सकता है the VC and VP अब इसका मतलब पता है क्या हुआ कि जो VC है जो Vice Chancellor है वही कोन है Vice President मतलब अब यह एक आदमी हो गए और अगर यह एक आदमी हो गए तो वर्ब कैसी आएगी singular आईगी और possessive adjective कैसा आएगा वो भी singular होगा हाँ बिल्कुल एक ही बंदा है correct पिटा सही गहर हो तो article दो जगे लग रहे है word plural दे को लगा रखी है pronoun उसने दे दिया possessive adjective उस कर दिया singular तो there कर देना ठीक है चाला अगला बिटा मैं सुबह डेली साथ बज़े class लेता हूँ एक vocab मंधन के नाम से आप अपनी vocabulary को उससे शगर सकते हो daily जो अच्छा live आने के लिए पूछ रहा है सुबह साथ बज़े आईए और ऐसी class है जिस भी बच्चे ने वो class देखी है उसको पता है उस class की value अगला तो यह जो concept है आपका वो comparison of pronoun का है किसका है बच्चों comparison of pronoun comparison of pronoun जहां पर आप pronoun की आपस में तुलना करते हैं ठीक है और subject की जो तुलना है जो subject की तुलना है वो subjective case के साथ की जाती है और object की जो तुलना है वो objective case के साथ की जाती है अब यह आपका he हो गया यह आपका subjective case है इसकी तुलना कर रहे हो तो यहां पर क्या लगाएंगे अब आई लगा देंगे he was much more surprised than I ठीक है क्योंकि subject की तुलना कर रहे हो तो subjective case का ही यूज करेंगे इसलिए हम पर क्या हो जाएगा आई हो जाएगा बहुत अच्छा answer की आप लोग ने next the five brothers are at dagger stone so they feel it below their dignity to talk to each other वो एक दूसरे से नफरत करते हैं एक दूसरे के दिश्मन है और इसलिए वो एक दूसरे से बात करना अपनी dignity अपनी प्रतिष्ठा को नीचा समझना समझते हैं बहुत बढ़िया कूशन है आपका आप answer करें जी the five brothers are at dagger stone बता बटा क्या answer होगा आपके इस कुश्शन का ना the five brothers are at dagger stone so they feel it below their dignity to talk to each other दरसल यहाँ जो गलती है वो इसकी है reciprocal pronoun की each other का use आप करते है दो के लिए और one another का use आप करते हैं दो से जादा के लिए पास समझना रही है आपको तो यहाँ पर आपका क्या answer होगा बिटा one another ठीक है क्या होगा भाई one another होगा बहुत सुन्दर next अगला the criminal which was chained grumble at the police inspector who was taking him to jail देखो बच्चो क्रिमिनल एक person है है की नहीं और इसके लिए आप relative pronoun which का नहीं बिटा किसका यूज करते है who का यूज करते है person के लिए हमेशा who का यूज किया जाता है है ना who का यूज किया जाता है निखिल जी साथ बजे बिटा spoken की class नहीं vocabulary की class होती है हाँ जिसको English में किसी भी तरीकी की problem है आज से बात नहीं कर रहा है आगी के लिए आपके लिए कर रहा हूँ चार फरवरी को सुभए 11 बचे एक vocab बंधन करके series आ रही है जो भी बच्चा बार-बार English के लिए comment कर रहा है तो चार फरवरी को सुभए 11 बचे एक बार live आना और उसके बाद आप सिर्फ एक भी बाद बोलोगे English है असान तो जो बच्चा paper देकर आना आगे की तयारी करनी है आगे अधर exam की तयारी करनी है Airports का paper लगा हुआ है India का paper लगा हुआ है तो आप सारे बच्चे इसीच का जहन लगना ठीक है अब आप मुझे social का answer करने बटा जल्दी से everybody who was working in that office gave a day pay as their contribution बच्चो यहां पर ना आपका everybody आ रहा है अब यह everybody हो गया या nobody हो गया या somebody हो गया someone हो गया somebody हो गया यह बच्चो आपके indefinite pronoun होते हैं और यह singular consider होते हैं इनके साथ आप जो verb यूज करते हो वो भी कैसी होती है आपकी singular होती है और इसके साथ जो आप verb यूज करते है वो भी कैसी होती है पैर बच्चो आपका singular और जो possessive case यूज करते है वो भी आपका singular होता है तो everybody के साथ आप क्या use करोगे पैटा his का use करोगे इसलिए यहाँ पर आपका देर नहीं आएगा क्या जाएगा आपका his आजाएगा तो his यहाँ पर आपका right answer बन जाएगा सभी को बास समझ में आ रही है क्या हो जाएगा आपका right answer his next one should be true to his word in all circumstances तो देखो बई one का जो position होता है वो होता है आपका once क्या होता है मेरे दोस्त? once होता है तो one should be true to his word नहीं one should be true to one's word ठीक है? तो यहाँ पर आपका one नहीं आएगा once आजाएगा right answer आपका यह हो जाएगा next अगला the officer as well as the assistant absented themselves अब दोगो भई मेरे यहाँ पर आप बास तुनेंगे यह officers के बारे में बात कर रहा है officers कैसा singular दोगो rule क्या कहता है अगर आप दो subject को subject आपका one हो गया subject आपका two हो गया इसको आप जोडते हैं as well as with, along with, together with, together with तो हमेशा पहले वाले की according ही verb लगती है हमेशा पहले वाले की according ही verb लगती है ठीक है बई? सभी को बास समझ में आ रही है आप लोगो तो और आप जो भी आप आगे चाहे possessive case यूज़ करो या verb यूज़ करो या आप reflexive case of pronoun यूज़ करो वो हमेशा पहले वाले की according ही होगा हब सब चीज़े तो यहाँ officers singular है और इसने जो यहाँ दे दिया absent के बाद themselves दे दिया जो कि गलत है officers के according लगाना है तो यहाँ क्या लगाओगे himself लगाओगे क्या आएगा himself आजाएगा आपका right next there is none there is none there is none who can help you in this crucial moment of your career right लोग अभी आपको मैंने जो table बताइते ना that वाली उसमें none भी add कर ले ना आप लोग उसमें आप none भी जो है वो add कर ले ना क्योंकि none के साथ भी आप किसका use करते हो बिटा that का use करते हो none के साथ भी आपका that relative pronoun आता है हो नहीं आता तो यहाँ पर आपका that यूज करना है ठीक है जो table आपको मैंने बनाई दी ना that के uses में उसमें none भी आप लोग add कर ले ना जरूर next अब देखो यह मेरे को सही answer चाहिए दा सेम का मैंने आपको बताया था क्या use करना है कौन सा relative pronoun यूज करना है दा सेम के साथ चल्दी बताइए बोलो बेटा next this is the same dog this is the same dog बहुत सुन्दर अब same dog है आगे verb भी given है देखो verb है given और अगर verb given है तो क्या लगाना है that लगाना है क्या लगाओगे आप यहाँ पर that लगाओगे ठीक है भाई क्या लग जाएगा आपका that लग जाएगा simple next अगला the guest whom we were talking about have come are my brothers-in-law are my brothers-in-law बहुत बढ़िया speed चल रही है आपके questions की आप यह देखिए एक घंटा हमारा हुआ है और हमने English के 40 question with description आपको यहाँ पर मैंने solve करवा दिये है उसका complete आपको details with details मैंने आपको यहाँ पर जो है वो शेयर कर दिया है मैंलब समझा दिया है ठीक है अब यह YouTube वाले हो गया ना तो हम share वेर जो है हमारी tongue पर आ जाता है description आ जाता है share आ जाता है बहुत बढ़िया अब देखो भई बहुत बढ़िया अब बच्चे तो कोई यहाँ पर आ रहा है guest अब who versus whom को एक बार समझा देता हूं मैं आप लोगों को who versus whom का concept अब हमें पता करना है कि हूँ आएगा हूँ आएगा तो आप पेर बनाओ इसमें जैसे guest ले रखा है तो यह s1 हो गया एक अब इसके लिए वर्ब चाहिए मैं ठीक है the guest whom we were talking about यह हमारा s2 हो गया और इसके साथ वर्ब आगई v2 ठीक है दरसल मैं यह करके आ रहा हूँ आप यह आपको समझाता हूँ जो हूँ होता है वो subjective case का काम करता है किसका सब्जेक्टिव केस का और हूँ करता है हमारा objective केस का काम समझवारें आपको बात तो अगर्ब हमारे पास वर्ब एक्स्ट्रा बचती है तो हम हूँ का यूस करते हैं क्योंकि हूँ यह आसकता है वर्ब के लिए subject ऐसा subject बन करके तो हमें वही गिन्नी कितनी वर्व एक्ष्रा बच रही है, नई बच रही तो हूम लगा देंगे, तो एक जोड़ा हमें यहां मिल गया, इसके साथ सब्जेक्ट की वर्व, तो यह तो पूरा खतम हो गया, इसकी सब्जेक्ट की वर्व यह रही, तो यानि कि हमें S1 और V1 का एक जोड़ा मिल गया, मगर यहां पर आ रही है, यह होगे हमारी V3, अब इस V3 के लिए कोई भी सब्जेक्ट बचानी सिंटेंस खतम हो गया, तो हमें S3 के लिए क्या बनाना पड़ेगा, हू बनाना पड़ तो इसलिए हम क्या लगाइंगे, यह यहां पर हू लगाएंगे, यह एक्श्ऺल में कॉंससेफ्ट होते हैं, यह वैं को करने को करके बताएं, नहीं तो रट माण लेते हैं बच्चे, रट लेते हैं कि वर्व बच्चरी होगी, तो हू लगा देगे, जबकि यहां कोई वर नेक्स्ट, यह बताओ, अगला कोशिशन, देखो, बिटा, any का use आप करते हैं, दो से ज्यादा के लिए, और दो के लिए आप करते हो, either, none का use आप करते हो, दो से ज्यादा के लिए, बहुत बहुत important concept है, और दो के लिए किसका use करते हो, neither का, और each other, क्या था आपका बिटा, one another one another का use करते हैं दो से जाधा के लिए और each other का use करते हैं आप दो के लिए ठीके? और examiner क्या करता ही है? पलट कर दे देगा दो की बात करेगा any दे देगा या तीन की बात करेगा या चार की बात करेगा पांच की बात करेगा either दे देगा पलट कर देगा जैसे देखो दो की बात कर रहा है एनी दे दिया तो आपको क्या यूज करना पड़ेगा इसकी जगह पर आईदर का तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा आईदर हो जाएगा in place of एनी यह देगा हमेशा पेर में जहां पर आप आपने वननेदर वाला कोशन किया था पांच की बात कर रहा था इच अदर दे दिया तो वननेदर कर दी हमने ऐसी इस वाले केस में करेगा कभी यह mix नहीं करेगा आपस में ठीक है? mix हमें नहीं करने वो तो देदेगा कुछ भी हमें सेंस निकालना है next अगला चलो the only book which you carry in your bag is in is in MN नहीं है is in demand इसको demand कर लो आप यह tapping mistake है बताओ yes अब only के साथ क्या लगाओगे बिटा that का use करोगे only के साथ क्या आएगा that आएगा बहुत बढ़ी है आप लोगों ने answer करा बहुत अच्छा आप लोगों ने answer यहाँ पर करा है बहुत ही बढ़ी है बहुत ही लाजवाब ठीक है चलो आगे बढ़ा जाए next question की तरफ चलते हैं अगला question देखते हैं next के बारे में आप सारे बच्चे बताएंगे the hottest of agra are more luxurious than noida अब देखो यह question में क्या गड़ बढ़ है इसने आप से कहा है कि जो आगरा के hotels है वो noida से ज्यादा अच्छे है ज्यादा luxury है लेकिन क्या यह बास सही है हम एक तरफ तो बोल रहे है hotels of agra एक तरफ हम बोलना है noida से अच्छे है नहीं नहीं उसको बोलना चाहिए था the hotels of agra are more luxurious than hotels of noida इसने noida ही बोल दिया तो गलत कराना इसने आपको कैसे बोलना चाहिए था यहाँ पर then the hotels of then the hotels of noida यह इसको यहाँ पर बोलना चाहिए था अब बात समझ में आजाती है अब comparison बराबर हो रहा है तुलना बराबर हो रही है लेकिन मेरे दोस्त यह कोश़द इतना करने के बाद भी गलत है क्यों क्योंकि आप कभी भी pronoun को repeat नहीं करते आप देखें यहाँ पर hotels हा रहा है फिर यहाँ hotels हा रहा है तो इसके लिए ना हमें pronoun लगाना पड़ता है और हम यहाँ पर use करते हैं those का dose of noida दरसल आपको सीधा सीधा आंसर बता दे जाता है कि आप एक काम करो dose के बाद डैन के बाद आप dose of लगा दो dose of बच्चों को रटा दे जाता है कि dose of लगाना जी डैन के बाद dose of लगाना question सही मैं भी ऐसा कर सकता था dose of लगा देता मगर मैंने आपको जान करके ये बात पूरी लिखी है वो तो हमारी मेरतन है मुझे question बहुत कराने मेरे दोस्त नहीं तो ये concept ऐसा बताता हूं इस तरीके से बताता हूं कि बच्चों का सोते भी कोई सपने में बठा देना कि बताओ ये पूरा क्या concept तो वो भी बढ़ा देगा किसी को भी then those of noida ठीक है भी समझ में आपको बात कि क्यों हमने हैं आपर those of कर रहा है next और अगर एक होता by chance इस question को ऐसे मिल जाता ये question आपको ऐसे दे देता the climate of the climate of Pune is better than Delhi अब आप मुझे सारे बच्चे ये बताइए कि यहाँ पर जो है वो क्या answer सही होगा ये extra question है आप लोग गया पट्टी का CR अच्छी बात है दोनों बताओ हाँ बिलकुल सही अगर आप अपने इंग्लिश को अच्छा करना चाहते हैं तो पांच बज़े से आप हमारे साथ जुड़ जाईए पांच बज़े इंग्लिश का प्रेट्टे साथ ले करके आऊँगा इसी चैनल पर तो आप लोग जिसको भी इंग्लिश बहतर करनी है वो पांच बज़े आ जाना बागी की चीज़े वहीं बता दूँगा आप लोगो the climate of Pune is better than Delhi नहीं than that of क्योंकि यहां singular है इस पर आजब let के बाद हमेशा objective case का यूज़े करते हैं let के बाद कोई preposition है उसके बाद verb के बाद हमेशा objective case कौनसा case आता है बच्छे objective case आता है ठीक है मेरे दोस्त तो यहां पर आपका मी हो जाएगा अब यह कुशन तुम्हारा है आंसर करना आप लोग अब देखो अब देखो यहां पर कितनी आ गई तीन आ गई और अगर तीन आ गई तो आप यहां पर क्या यूज़ करोगे एनी का एनी ओफर थी सिस्टर क्या हो जाएगा भीटा एनी हो जाएगा बहुत सुंदर नेक्स्ट चलो अगला कोशन आपके सामने है यूर आर दा सेम प्रोब्लम्स एज माइन बताओ नेक्स्ट कोशन यूर आर दा सेम अब दोगों पिट्टा बहुत बढ़िया प्यारे बच्चो यहाँ पर आ रहा है यूर मैंने आपको बताया था यूर होता है पॉसेसिव एजजेक्टिव क्या होता है मेरे दोस्ट पॉसेसिव एजेक्टिव जो कभी भी बिना नाउन के नहीं आ सकता तो इसलिए आपको यहाँ पर क्या लगाना पड़ेगा यूर्स लगाना पड़ेगा यहाँ पर रहाएगा आपका यूर्स अब यह यूर्स का मतलब क्या हो गया अगर आप इस यूर्स को ओपन करोगे तो यह कह रहा है Your problems are the same problem as mine, right? क्योंकि possessive pronoun बना होता है possessive adjective और noun के साथ तो possessive adjective क्या है? Your noun क्या है? Problem तो तभी तो हमने use किया है possessive pronoun, right? चलो जी, अगला आईदर कमला और गिर जा बताओ, next question आईदर कमला और गिर जा Forget to take dash purse अब बहुत बढ़िया अब गिर्जा बेटा लड़की का नाम है है न? तो हम यहाँ पर क्या use करेंगे? एक ही तो नाम है, अकेली लड़की है तो हर का use किया जाएगा क्या आएगा बेटा? हर आजाएगा, बहुत सुन्दर बई यह क्या नाम है? तयारी भी नहीं कर रहे है वो भी पूरी ताकत के साथ इस क्लास को देख रहे है सुच रहे हैं कि आज की कितनी अच्छी क्लास है यह ऐसी क्लास बहुत कम होती है कहीं दो महीने, तीन महीने में ऐसी क्लास आती है कि टीचर एक ही बार में आता है पूरा course ले बस आपको revise करा देता है मैं कह रहा हूँ ये कीन मानना जो बच्चे Air Force की तयारी कर रहे है या बच्चे Navy की तयारी कर रहे है ट्रेट्समेन की तयारी कर रहे है अगर आपने धंगसे class करी न तो आधा paper आपका यहीं से फसेगा मगर पढ़ो और target बनाओ कि हमें पूरी ही पूरी class sir के साथ देखनी है क्योंकि अगर तुमने ये सोचा के बाद में देखेंगे तो बाद वाला दिन कभी नहीं आएगा तुम्हें PDF मिल जाएगी इसकी revision करने के लिए अगला कोशन चुपो कर बस पढ़ाई करो बस अब तो नेक्स्ट दा जूरी एग्रीट इन डैश उपीनियन दा जूरी एग्रीट इन डैश उपीनियन देखो अब यहां जूरी के बारे में हम लोग बात करते हैं बच्चो जूरी हमारा क्या है है यहां collective noun है और यह एक unit की तरह काम कर रहा है separation नहीं हो रहा है जब इसमें से separation होते ही divide होती है तब हम plural verb यूज करते हैं और हमारा जो possessive objective होता है वो भी plural बट क्योंकि है unit की तरह use हो रहा है एक ही है तो its का use किया जाएगा है आपर option आपका b his नहीं बिटा क्या use करेंगे its का next अगला next बाता है अगला कुछिन नेक्स येस बहुत बढ़िया आप देखो भी बच्चों अगर मैं order pronoun के बारे में बात करूँ यू अलतों को यहाँ पर order pronoun आगे ना तो पहले second person फिर third फिर first तो two three one देखो two three one two three one कहा है यह रहा two three और one हाँ पहला ही हो जाएगा right answer यह option correct है option A इसका correct है बहुत बढ़िया next अगला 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 बताएं यह बटा अगला बताएं next अगला question it was देखो बई it के बाद it के बाद ध्यान रखना it के बाद अगर बी की कोई भी form आ रही है जैसे कि is am, are, was और were इट के बाद बी की कोई भी form आ रही है ध्यान रखेगा उसके बाद आप subjective case का use करते हो किसका use करते हो subjective case का तो यहां पर आप देखेंगे तो subjective case क्या है हमारे आई दे रखाएं इसलिए हमारा answer क्या होगा आई हो जाएगा ठीक है वो पूरा नहीं लिखा जा रहा था इस पर ठीक है आगे बढ़ता है next अगला all attached glitter is not gold all आगे बटा अब all आगे तो क्या करना है all आगे तो क्या करना है जल्दी बताओ जब all आजाए तो क्या करना है अराम से अराम से कोई करने है चलो all dash आप देखो भई all के साथ किसका use करना है हमें that का use करना है all that option आपका b है right answer बन जाएगा अभी तो हमने डिसकस किया था next रूची इस दा गर्ल रूची इस दा गर्ल डैच भुकिस विद मी बताओ next question yes correct देखो इसने कहा है आपसे के रूची इस दा गर्ल रूची इस दा गर्ल रूची जिसकी किताब बेटा हूँ बुक नहीं करोगे sense किस का रहा है position का रहा है whose book क्या एगा बेटा whose book तो यहां पर आपका जो answer होगा वो क्या हो जाएगा b हो जाएगा right क्या हो जाएगा बेटा b आगे बढ़ जाते हैं between you and dash he is a row जल्दी बताओ हाँ जी yes किरा between you अब तो को proposition है नहीं अभी discuss किया था कि proposition के बाद हमेशा objective case तो between you and him है ना him ही लगाएगे mine आएगा नहीं यह आएगा नहीं आएगा कोई मतलब नहीं है option भी बहुत बढ़िया proposition के बाद verb के बाद let के बाद accept के बाद हमेशा objective case का use किया जाता है तो यहां आपका answer जो होगा वो क्या हो जाएगा him हो जाएगा next how long have you and shilu no dash बहुत असान question है मेरे दोस्त बहुत असान एक तो यह रहा और एक यह रहा एक और एक मिलकर कितने बनगे दो बनगे और अगर दो आ रहा है तो each other का use किया जाएगा ठीक है ना बहुत सुंदर next is this book is mine and that is dash बहुत बढ़िया यह अब आप लोग सीख रहे हो बहुत अच्छे दरीगे से बेटा यौर लगाने की गलती मत करना यौर लगा दिये तो आपको पता है ना उन तो नहीं दे रखा ना उन दे रखा हो था तो यौर समझ में आथा मगर नहीं है next अब दोको तीन की बात कर दी अब तुम यह देखो कि तीन के लिए क्या यूज कर सकते हो और यह बताया हुआ है देखते हैं कौन बताता है अब आन सर बहुत सुंदर अब तीन की बात कर दी ना तो तीन के लिए क्या यूज कर गए very good well done दोस्तों well done क्या लगाओगे नन लगाओगे नीदर आइदर तो दो के लिए आते हैं और नो कोई सेंसी नहीं बनता ठीक है next last summer he went to his uncle's village and dash enjoy very much बताओ next question हमारे सामने last summer he went to his uncle's village and dash enjoy very much very good अब देखो बई बच्चों यहां आ रहा है आपका ही ही के साथ जो आप possessive case use करते हो वो क्या होता है आपका his होता है possessive adjective इसके साथ जो possessive pronoun use करते हो वो भी क्या होता है आपका his होता है और इसके साथ जो आप reflexive case use करते हो वो क्या करते हो himself यह table आपको याद होनी चाहिए सारही cases की I, V, U, He, Sheet देखी पूरी table आपको याद होनी चाहिए तो अब आप यहां पर देखें possessive किसकी बात हो रही है possessive की बात नहीं हो रही है reflexive की इसकी बात हो रही है तो he के according क्या लगा होगे himself, option A is the correct answer right आगे अच्छा next due to dash being a newcomer I was unable to get a house suitable for my wife and be, क्योंकि मैं यहां नया हूँ तो मैं अपने और अपने wife के लिए घर नहीं डून पा रहा हूँ यह उसने आपर बात भोल रही है next बताओ due to dash अब देखो बई यहां पर आ रहा है being तो being के साथ समझ में आ रही है आपको बात क्या use करेंगे आप यहां पर possessive adjective yes हमेशा याद रखी कि जीरेंट से पहले आपको possessive adjective का use करना होता है तो यहां पर आपका क्या हो जाएगा बच्चे मी हो जाएगा clear है सारे बच्चों को बात clear है सारे बच्चों को बात आगे बढ़ जाते हैं दा मून डेश बाई नाइट्स दा मून डेश बाई नाइट्स बहुत बढ़िया कुष्चन है आपका चलो बहुत सुंदर दा मून अब बच्चों मून के बारे में बात कर रहे हैं यह आपका जो sentence है वो क्या कहता है कि जो जो चांद है वो रात को चमकता है तो यह एक fact है यूनिवरसर टूथ है तो इसके साथ आप किस verb के साथ जाएंगे अगर आपने इसको past में बना दिया तो गरत हो जाएगा ऐसा हो जी नहीं सकता कि आज चमके कलना चमके है वो तो इसकी आदत है यह nature है ठीक है इसलिए आप इसको हमेशे किसमें बनाते है इतने भी यूनिवरसर टूथ होते हैं अगला बताएंगे अब आपके सामने कुशन है कह रहा है अगला कुशन बताओ अगला कुशन हमारे सामने आंसर करेंगे सारे लोग जल्दी से अरे एरे एक सेकंड इसमें सही करतो यार दा नहीं आएगा यह गलती से आगे टी लग गया इसको ही कर दीजे आप सारे दोस्त यह बहुत सुन्दर तो यहां पर अगर मैं आपसे जाओं कुशन पर तो आपसे कह रहा है He saw He saw He saw my friends in a park yesterday Right क्यों ऐसा होता है क्योंकि यह आपकी एड़वर वो past time है जैसा अगर मैं बात करूँ yesterday हो गया आपका या एगो हो गया या last year हो गया ठीक है last year, last month इन सभी के साथ आप क्या यूज़ करते हैं वी टू यानि कि past indefinite इसलिए आप यहां पर क्या यूज़ करते हैं second form next question तो प्यारे दोस्तों अगला question हमारे सामने कह रहा I shall telephone you when he dash back बताओ यह ठीक है ठीक बताओ I shall telephone you when he dash back I shall telephone you when he dash back बहुत अच्छा question है आपका बहुत अच्छा answer है आपका बचो यह जो है ना आपका वो conditional sentence है कौन सा है? conditional conditional sentence conditional sentence में type 1 है आपका यह कौन सा है मेरे दोस्त? type 1 अब type 1 से हमारा क्या मतलब इदरा समझना type 1 में type 2, type 3 अलग-अलग type आएंगे, अलग-अलग question आएंगे अलग-अलग मैं type आपको बताता हूँ चलूँगा साथ-साथ अब देखिए अगर आपका type 1 में if clause के साथ simple present और आपके दिए दूसरा clause है वो simple future simple future यानि कि present indefinite और future indefinite ठीक है तो यहाँ पर अगर मैं आऊँ तो if clause दे रखा है if clause साभाना मतलब है कि जहाँ पर आपके conditional words होता है जैसे if भी हो सकता है when भी हो सकता है until भी हो सकता है unless भी हो सकता है ठीक है तो यहाँ पर आप देखिए कि क्या यूज़ करेंगे indefinite क्योंकि he है तो comes आएगा तो option is the correct answer ठीक सभी को बास समय जा रही है next he dashed asleep while he was driving next बहुत संदर देखो प्यारे बच्चों fall जो है न वो verb की first form है right fall की जो second form होती है वो fell होती है fall fell fallen तो आपका जो sentence वो past में आ रहा है he was driving ठीक है वो सो गया अचानक से उसकी आँख लग गई जब वो drive कर रहा था right जब वो drive कर रहा था तो past में बनाएंगे सुनिए कह जा रहा अगर past में कोई भी action चल रहा था तो जो action चल रहा था वो past continuous में जैसे कि हाँ पर आपका दे भी रखा है है ना और जो action अचानक से बीच में होता है जैसे वो चला रहा था गाड़ी अचानक से आँख लग गई तो आँख लगने का काम सोने का काम बीच में हुआ तो जो काम movement जो चल रहा था उसके बीच में होता है वो बनता है v2 यानि कि past indefinite में तो क्या लगाओगे fall fell option b yes yes आगे बढ़ जाते हैं next question he dash here for the last five years बहुत बढ़िया बचो time mention है नहीं आपर for the last five years तो किस में मनाओगे इसको perfect continuous में तो कौन जा sentence है ऐसा option c वाला she has been working here वो यहाँ पिछले 5 सालों से काम कर रहा है ठीक है next अगला बिटा he thanked me for what I dash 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 बहुत बढ़िया देखो बिल्कुल सही जब आप देखो भी एक चीज में आपको बताता हूँ इसमें मैंने logic लगाया है आप सारे बच्चे याद रखना अगर past में आपके दो काम हुए है एक काम पहले हुआ यानि की first action ठीक है और दूसरा काम बाद में हुआ है यानि की second action तो जो काम पहले होता है न वो बनता है past perfect में किस से बनता है past perfect में और जो काम बाद में हुआ है वो बनता है आपका past indefinite में ठीक है तो यह चीज आपको याद रखनी है अब आप देखें past perfect यानि की head के साथ आप verb की third form का use करते है और past indefinite में क्या बन जाएगा आपका veto बन जाएगा तो देखो आप उसने उसको धन्यवाद दिया जो उसने उसके लिए किया था तो जो चीज की थी वो पहले कियोगी तबी तो धन्यवाद ही है पहले धन्यवाद होगे फिर करोगे नहीं न तो इसका मतलब क्या हुआ past perfect proper logic के साथ answer next समस्ते चलो ये सारा का सारा pdf आपको मिल लाएगा और आज ही करवादूगा तुरंद के तुरंद ये upload class end होगी pdf upload हो जाएगा लेकिन बिना समझे pdf solve नहीं कर पाऊगे लिखने के tension मतलो अगर कोई key point है ऐसा जो मैं बोल रहा हूँ वो लिख सकते हो I dash him for a long time अब देखो I dash him for a long time मैं लंबे समय से उसको जानता हूँ बच्चों ये जो no verb होती है no इसकी आपकी third form दे रहके ये कभी ing form में नहीं बनती ठीक है ना verb of sensations होती है आपकी इसलिए आप हमेशा इसको किसने मनाता है perfect में मनाता है क्योंकि time mention है तो आप इसको किसने मना सकते है I have known तो यहाँ पर आपका जो answer हो जाएगा वह have known हो जाएगा बहुत बढ़िया next ing form में कभी मत बनाना गलत हो जाएगा बड़ा चलो वी डैश English for five years ये वही वाला कुछन आ गया बिल्कुल perfect continuous में आपको बनाना है answer करो बहुत सुंदर क्या answer हो जाएगा बिटा we have been studying option आपका c correct answer हो जाएगा we have been studying English for five years next abdul dash to be a doctor abdul dash to be a doctor abdul dash to be a doctor yes abdul wants ठीक है wanting नहीं होता कभी भी आप want के साथ भी यह भी फॉर्म का यूज नहीं करते हैं और बेटा want तो कैसे भी नहीं कर सकते हैं अब दो डॉक्टर बनना चाहता है abdul wants to be a doctor abdul एक डॉक्टर बनना चाहता है option is the correct answer wanting नहीं होता बेटा नहीं wanting होता नहीं knowing होता ऐसे बहुत सारे question आपके class में आ जाएंगे जो हाँ पर आप ing form नहीं लगाते है उनके साथ right next question चालो अब अगला अगला if you dash at once you will arrive by six o'clock अब यह conditional sentence का type 1 का दूसरा example आगया आपके सामने अब यह गलत नहीं होना चाहिए yes very good well done if you dash at once अब if के साथ present indefinite use करना है simple present use करना है ऐसा कौन सा है यह क्योंकि यू है तो plural वर्भाईगी starts नहीं आएगा वैसे दे भी नहीं रखा बहुत सुन्दर या गजब मुझे इस बात की खुशी है कि आप लोगो जो चीज में बताता हो चल रहा हो ना प्रानी के लिए सारे बच्चे सेशन को लाइक कर दो जितने बच्चे लाइव हैं सारे के सारे लाइक कर दीजे मज़ा आ जाएगा बहुत बढ़िया sentence किस में जाएगा पास indefinite में अगो आ रहा है तो क्या answer करोगे स्थी नेक्स्ट अगला कोशन चलो बहुत अच्छे देखो यहां देखींगे आप सारे बच्चे एक चीज तो कुछ चीज आपको बता देता हूँ नो सूनर के साथ यह सारे पॉइंट याद रखने आप लोगो नो सूनर के साथ दैन लगाते हो हाडली के साथ स्कार्सली के साथ वैन का यूस किया जाता है हाडली स्कार्सली के साथ वैन का यूस किया जाता है नो सूनर के साथ दैन का हाडली स्कार्सली के साथ वैन का यूस किया जाता है अच्छा जी इसके अलावा इसके अलावा इसमें एक बात और है घ्यान रखना no sooner के साथ जब sentence की शुरुवात no sooner से होती है तो हमेशा पहले helping verb आती है फिर आपका subject आता है फिर आपकी main verb आती है फिर आपका object आता है जैसे कि आपके सामने they भी रखा है जब को no sooner, helping verb, subject और main verb तो इसमें न दो तरीके से बन जाता है जैसे no sooner के साथ आप did से बना सकते है तो did वाला तो दे रखा है मैं head वाला बना कर दिखा देता हूं head plus subject मानलो head के साथ यह वाला ले ले लेते है no sooner head ही आगे verb क्या है? wash no sooner head ही washed तो आप लोग यह ध्यान रखना है इसको inversion बोलते हैं जब subject से पहले verb यूज कर ली जाए तो उसको concept of inversion बोला जाता है यह no sooner के साथ hardly के साथ और scarcely के साथ भी आप करते हैं तो पेटा यह एक चीज तो दो चाहती आपको तो मैंने यह बता दी यह ध्यान रखना क्योंकि तो को मैं ऐसे ले करके चल रहा हूं यह question एक है चीज चार बच बता दी तो क्या पता examiner यह question ना दे कर यहां से भूश ले क्या पता examiner आप से यह पलट दे तो आपको याद है कि सर ने बताया था examiner क्या करेगा no sooner he had दे देगा आपको लगेगा सही है गलत है वो सुनर के साथ हमेशा वर्प की बेस फॉर्म यानि की फॉर्स फॉर्म यूज़ करते हैं इसलिए यहां जो आंसर होगा वो होगा वॉच ठीक है और no sooner के साथ दो तरीके से बना सकते हैं ऐसे भी और ऐसे बें नेक्स्ट अब यह आपका मॉडल वर्प आगा है मॉडल वर्प के साथ वर्प की फॉर्स वाम यूज़ करते हैं बहुत ही असान कोश्चन है चलो बताओ बहुत बढ़ियां वोड यू लाइक तो हैव समाइस क्रीम हैविं नहीं होता बटा लाइक नहीं होता लाइक तो बी लाविं गलत अप्शने इस दा करेक्ट आंसर अगला अगला चलो बताओ तावाश पिटा आंसर करो नेक्स्ट येस अब आपने कंडिशनल सेंटेंस टू पढ़ाता वन पढ़ा है अब दो को थी बताता हूं कंडिशनल सेंटेंस टाइप थी टाइप थी अब क्या होता है ये टाइप थी जैसे आपका जो इफ क्लोज है उसके साथ सब्जेक्ट प्लस हैड प्लस वर्फ की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट और जो आपका में क्लोज रहेगा वो क्या रहेगा सब्जेक्ट प्लस वूड हैव प्लस वर्फ की थर्ड फॉर्म प्लस आपका ऑब्जेक्ट ठीक है मेरे दोस्त ये हो जाएगा आपका तो अगर आप ध्यान से देखो तो इफ टे डैश अबाउट दा क्रैप्स दे वूड नौट हैव डिसाइड अब जोगो हमें इफ के साथ ये वाला कंस्रक्शन यूज करना है तो ऐसा कौन सा है अकेला यह अब हमें पता कैसे चला जी हमें यही वाला यूज करना है पहले वाला क्यों यूज नी करना क्योंकि हमने जब इसके आगे का स्ट्रक्शर देखा दे वूड हैव अब दो को यहाँ यह हमने गल्दी पकड़ ली डिसाइड गलत दे पाता है जब आप चीजों को अच्छे से समझते हैं अब structure तुम्हारे सामने लिखका है हमने question आंसर तो करा करा सासाथ question में mistake थी वो भी हमने पकड़ ली ठीक है next अब ये बताओ बताओ दुबारे से बताओ ये वाला question हाँ आप class देखिए बिटा कोई बात नी अगर आप अभी भी class में है तो यहीं से देखना शुरू कर दो जो भी आपका नाम है हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल ले सकते हो बहुत बढ़िया देखो ये वही है आपका कि अगर past में आपके दो काम हो रहे है अगर past में आपके दो काम हो रहे है एक first action है आपका और एक आपका second action है एक first action है और एक आपका second action है एक first action और एक second action तो जो first action है ध्यान रखिएगा मेरे भाई यानि कि जो काम पहले हुआ है, वो head plus verb की third form, डिरेक्ट लिख रहा हूँ मैं आप लोग हुआ, यानि कि past perfect, past perfect, और past perfect का structure क्या हुआ था, पूरा ही लिख देता हूँ, चलो, कुछ बच्चे confusion न हो जाए, subject plus head plus verb की third form plus object, जो काम पहले हुआ है, ठीक है, और इसके बाद, जो काम बाद में हुआ है, वो past indefinite, past indefinite, past indefinite में, यानि कि subject plus verb की second form plus आपका object, बेटा, कभी भी जीवन में याद रखना, रट्टा मत मानना, कभी भी जीवन में रट्टा मत मानना, कि before के बाद, या after के बाद, ये वाले tense का use होता है, रट्टा नहीं मानना, जब हमारे पास concept है, तो हम concept लगाएंगे, जहां रट्टा मानना की जरूरत होती है, बहुत simple, तो जो काम पहले हुआ है, first action, वो past perfect में, जो काम बाद में, वो past indefinite में, अब आपने question को देखो, कोई साभी question उठा ले ना, कोई साभी question उठा ले ना, they reached the station before the train dash, अब वो station पहुँचे, तब तक train क्या है जा चुकी थी, ओहो, इसमें question में mistake है, मैं आपको बताता हूँ, इस question में हमें mistake है, अब दोखो, यही तो हमारी बात है, कि हमने question में mistake निकाल ली, क्यों, क्योंकि हमें concept पता था, अगर हमें concept नहीं पता होता ना, तो अब अब हम यहाँ पर before after के बात, और जी low head लगा दो, और जी यह लगा दो, वो लगा दो, कतम कहानी हो जाती, अब देखो, इस question में गलती कहां थी, चलो, मैं आपको बताता हूँ, तुमने यह लिख लिया ना, आप tension मतलो, हर चीज आपको बहुत अच्छे तरीके से बताई ज आप से, question गलत है, आप लोगों का गलत है, अगर आया answer आयोगा, तो अपना number एक plus कर लिना, ठीक है, आप सुनना, यह क्या कहना चाहरा था, यह सुन जी है, they had reached, they had reached the station, मैं short में लिख देता हूँ, they had reached the station, before the train left, अब इसको आप काड़ दो, पूरे को काड़ दो, तुम यह लिख लो बस, अब समझो मेरे दोस्त, ऐसा क्या हुआ है, कह रहा है, they had reached the station, वो train station पर पहुँच गए, before the train left, train के जाने से पहले वो station पर पहुँच गए, अगर before, after के बाद हमने याद करा होता ना, कि इसके अब आप सारे बच्चे बताओ, मजा आया की नहीं आया, कि कोश्चन भी गलत है, हमने ये भी इस चीज को अच्छे से पकड़ लिया, yes or no, तो ये काम पहले हुआ, तो किसमें बनेगा, past, perfect में, सारे बच्चे बताईए, हाँ, nd वाले बच्चे भी देख सकता है, ठीक है बेटा, ओके, ठीक, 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 ठीक है, दुबारा बता देता हूँ, जिसको नहीं से समझ में आया, अगर past में दो action हुए है, और अगर आपका जो action पहले हुआ है, वो past perfect में बनता है, they had reached the station, वो station पहुँच गए, before the train left, train के जाने से पहले, left करने से पहले, ठीक है, अच्छा, आपने question की मोई मोई कर दी, बाई देखो, question गलत आएगा, तो पकड़ेंगे, तो हैं यह उसको फिर, next, it has been years, since I last dash him, चलो, it has been years, since I last dash him, बताओ, बहुत बढ़िया, देखो, बच्छो याद रखेंगे आप, उसने बोला कि एक बहुत लंबा समय हो गया, जब से मैं उससे मिला हूँ, तो I last, क्या यूज़ करेंगे आप, meet की second form, met, option आपका B है, right answer हो जाएगा, ठीक है, अभी आपका exam है, नहीं तो process से बताता है, आपको फिलाल आप इतना याद कर लीजे, कि since के साथ, अगर since as a conjunction use हो रहा है, तो उससे पहले वाला sentence मनता है present perfect में, दूसरे वाला मनता है past indefinite में, तो यहाँ second form का use करेंगे आप, ठीक है भई, next, अगला, चलो, अगला question, next, अब अगला question हमारे सामने है, सार the earth dash, the earth dash around the sun, बताओ, the earth dash around the sun, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश, शाबाश, बहुत सुन्दर, बहुत सुन्दर, very good, दोखो ये एक universal truth है, universal truth हमेशा किस से मनता है, present indefinite tense मनता है, the earth moves around the sun, तो यहाँ पर क्या हो जागा मेरे भाई, moves हो जाएगा, the earth moves around the sun, काम खतम, my friends dash the prime minister yesterday, my friend dash the prime minister yesterday, सभी को बास समझ में आ रहिए, my friends dash the prime minister yesterday, चलो भी, तो अगर मैं आप से यहाँ पर बात बोलूँ, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, my friends dash the prime minister yesterday, शांदार, शांदार, अब क्या आ रहा है, yesterday आ रहा है, adverb of past time, adverb of past time का मतलब past indefinite, तो यहाँ पर आपका answer क्या होगा मेरे भाई, so आपका right answer यहाँ पर बन जाएगा, next, अगला कोशन, जल्ले लिए बताइए, when I dash my dinner, I went to bed, अब देखो, logic, past में अगर दो action होते हैं, तो पहले वाला past perfect में, ठीक है, और उससे दूसरे वाला जो बाद में होगा past indefinite में, है न, तो इसने क्या कह रहा है, कह रहा है, when I dash my dinner, I went to bed, जब मैं अपना खाना खा चुका होता हूँ, तब उसके बाद कहां जाता हूँ, सोने जाता हूँ, went to bed का मलब सोने, तो पहले खाना खाएगा, तो past perfect, head, head, अब ये head, head का क्या मतलब है, has और have की, has और have की second form, head और third form भी head होती है, तो आपको पता है, अगर हमें past perfect में बनाना है, तो head यूज़ करना पड़ेगा, और खाने के लिए, have, head का भी यूज़ करते हैं, तो verb की third form, क्या बनेगी, head बनेगी, तो इसलिए ये जो है न, वो verb की third form है, और ये आपकी helping verb है, इसलिए आ जैसे विभार करती है, मानू, जैसे वह है मेरी leader है, तो ये आपके kalpnik वाक्य है, kalpnik, है न, kalpnik, imaginary हैं आपके, है न, kalp, इसको hypothetical, imaginary sentences भी बोलते हैं, इस situation में क्या होता है, subject चाहिए आपका he हो, she हो, I हो, आप हमेशा महाँ पर क्या यूज़ करते हैं, वर का यूज़ करते ह ठीक है, किसका यूज़ करते हैं, वर का, ठीक है पिटा, किसका यूज़ करते हैं, आप हमेशा महाँ पर, वर का यूज़ करते हैं, क्लियर है, हाँ जी, next, I wish he dash rich, अब दोको ये भी hypothetical होगा है, I wish as if, तो यहाँ पर भी क्या हैगा आपका, इच्छा जाहिर कर रहे हैं अपन यहाँ भी हम लोग किसके साथ जाएंगे वर के साथ, मेरी इच्छा दी काश्च वो अमीर होता, अमीर हो नहीं पाया, ठीक है, बहुत शान्दा, next, Gulliver travels are the most fascinating story that I have ever heard, बताओ, next question, next, बताओ, बहुत बढ़ी है, दो, Gulliver travels, आके वो कह रहा है, most fascinating story है, तो Gulliver travels क्या है, story है न, तो क्या होगा, वर्ब कैसी आएगी, singular आपकी यहाँ पर, पर वर्ब आएगे, समझ में आ रहे हैं साथ बुच्छों को बात, next, अगला देखते हैं, next, बताओ, next, yes every boy every each and every के साथ हमेशा कैसी वर्व यूज़ करनी है आपको singular यूज़ करनी है तो यहाँ पर हम लोग क्या यूज़ करेंगे was का यूज़ यहाँ पर हम लोग करेंगे ठीक है पर बच्चो चलो आगे बढ़ते हैं neither the girl nor her parents was present to receive the award next question एक एरा 500 कुशन है जल्दी बताओ next question अगला कुशन हमारे सामने आ चुका है आंसर करेंगे सारे बच्चे neither the girl nor her parents देखो जब भी आब neither nor neither nor either or either or not only but also not only but also not only but also इनसे दो subject को जोड़ते हैं मालनो S1 आपका यहां दे रखा S2 आपका यहां दे रखा आगे कहीं आपकी वर्ब दे रखी है तो आपको जो वर्ब लगानी है वो nearest के according लगानी है तो जैसे आपने यह वर्ब पकड़ी ठीक है अब क्या काम करो simple सा तरीका बता रहा हूँ यहां से left move करना start कर दो जैसी आप left जाओगे तो जो भी आपके रास्ते में आ रहा है उसके according लगा दो अब parents कैसा है plural तो verb कैसी plural तो यहां पर क्या लगाएंगे वर्ब इससे असान तरीका होई नहीं सकता confuse मतो पहले वर्ब को पकड़ो और left जाओ जैसी left जाओगे जो भी टक राएंगे उसके according वापस से घुमकर ही आ जाओ ठीक है भाई clear है ना बात हाँ ठीक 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 चलो आगे बढ़ा जाएं मेरे दोस्त next each of these boys play games each of these boys play game each of these boys play games each of these boys play games बहुत अच्छे each of these boys आप दोगो each of one of none of either of neither of सब उंगलियों पर रियाद हो गया होगा आपको हमेशा बर्ब कैसी बेटा singular तो यहां बर्ब लोग क्या यूज़ करेंगे place का यूज़ करेंगे ठीक है शानदार आगे बढ़ जाते हैं question number 81 के तरफ बदाईए बहुत बढ़िया बहुत अच्छे देखो बिटा none of the applicants none of the applicants have turned up for the interview आप देखो कितना असान है वही चीज़ none of के साथ हमेशा verb कैसी यूज़ करते हो singular करते हो तो यहां पर आपका क्या हो जाएगा मेरे दोस्त हैज हो जाएगा none of the applicants has turned up for the interview on time next अगला question अगला question neither of the two candidates have paid his subscription बदाईए neither of the two candidates have paid his subscription चलो neither of the two candidates have बिल्कुल सही जवाब तो neither of के साथ भी कैसी verb लगानी है singular लगानी है has हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा has हो जाएगा बहुत भड़िया बहुत भड़िया क्या अन्सरों का आपका यहां पर has हो जाएगा ठीक है चलो next the company have thousands of customers happy with its service चलो बहुत तुमारा noun और pronoun तो और topic complete हो चुके हैं अब आपके चल रहा है question subject or agreement के किसके चल रहा है आपके noun के question करा दी है मैंने आपको अच्छे से और pronoun के question करा दी अब आपके subject or agreement के question चल रहा है थोड़ थोड़े mix भी आएगे इसके बाद देखते हैं adjective आएगा आपका चलो the company have dash मैं आपको इसलिए नहीं बता रहा है क्योंकि फिर आप लोग उसी हिसाब से question को देखोगे फिर आपकी practice नहीं हो पाएगी मैं थोड़ी परिक्षा ले रहा हूँ आप लोग की है ना नहीं तो यह मन में रहगा कि subject or agreement है तो इसके में verb की error होगी फिर आपका देखने का नजरीय बतल जाएगा फिर आपका कल paper भी है मतलब अभी तीन तारीक को paper भी है तो company दे रखा है आपका company कैसा singular है और अगर singular है तो verb भी singular तो यहाँ पर आप क्या लगा दोगे हैस लगा दोगे next अगला question he is one of those students who comes late regularly बताओ यहाँ आपको एक नया concept सीखने को मिलेगा अब यहाँ इस question में तो को दरहसल बात क्या है यहाँ पर आ रहा है relative pronoun who ठीक है who से पहले क्या आ रहा है students आ रहा है तो students के according आपको verb लगानी है अब who से पहले जो भी आएगा उसके according verb लगानी है students कैसा है अपने आप में plural plural है तो verb कैसी आएगी plural ही आएगी कैसी आएगी plural यहां पर आप comes का यूज़ नहीं करो किसका यूज़ करोगे come क्योंकि come singular verb है और come plural verb तो यहां पर क्या होगा पिटा plural verb next चलो अगर आपने यह question समझा अगर आपने 84 अच्छे से समझा तो 85 आपका सही आएगा फिर तो अब आप 85 जो है उसको solve करो बता हूँ exactly देखो बई who से पहले players आ रहा है जो की plural है इसके बाद जो आप verb यूज़ करोगे वो भी plural होगी और यहां पर हम लोग यूज़ करेंगे have का have ठीक है किसका यूज़ करेंगे आप यहां पर have का यूज़ करेंगे बहुत बढ़ी है next poverty and unemployment is the two sides of the same coin जूरी का मतलब होता है जो पांच जज़ होता है ना उनके collective noun को बोल दा है जैसे students के collective noun को class बोला जाता है right poverty and unemployment is नहीं बेटा आर आर two sides of the same coin ठीक है आर का यूज़ करेंगे क्योंकि दो है हमारे end से दो noun को जोड़ा गया है बदाए नेक्स क्यूशन आपके सामने 87 देखें, बहुत बढ़ी हाथ दप्राइम मिनिस्टर आलम विद इस कबिनेट कलीग अब प्राइम मिनिस्टर के अकोटिंग आईगी न वर्भ, तो यहां पर आप क्या लगाओगे, हैस लगाओगे, क्या लगाओगे आप यहां पर हैस लगाओओगे. ता प्राइम मिनिस्टर, along with his cabinet colleagues, has been welcomed by the chief minister at a formal ceremony. मनी तो प्राइम मिनिस्टर के अकोडिंग आपको वर्ब लगानी है तो यहां पर आप क्या लगाओगे हैस लगा दोगे ठीक है नेक्स्ट अनन्द यादव ब्रेक नहीं होगा मेरे भाई अगर तुम्हें ब्रेक लेना है तो ले लो यार अगर आपको बेटा ब्रेक लेना है तो कहने का मतलब भई यह मेरे अ चोड़नी जब आप यह सची protection कि आपका teacher आपके सामने live camera में न तो teacher बोल रहा है लगातार वो खड़े ओकर पढ़ा रहा है उसको question भी तरफ भी देखना है वो moment भी कर रहा है सोचो कितनी energy मेरी जारी होगी वो नहीं जा रहा है तो हम कैसे जाएं हम तो बैट कर पढ़ रहे हैं कोई break नहीं होगा तपस्या है अपने आपको तपस्य बनाओ इतनी छोटी छोटे भी तो दो गंटे होएं हार मान ली यार तुमने हाँ बताओ बोलो कमांडोस हाउज जोश जोगो भी पहले तो इसमें correction कर लो आप correction क्या है यार send की जगाए इसको पहले पास्ट में ले जाओ अब बताओ इसके बाद भी एर रहे हैं इसके बाद भी एर रहे हैं अच्छा लाइबरेरी में हो कौन लाएगा हाँ बहुत बढ़ी है neither of them sent their paper नहीं बेटा देखो अब आप से मैंने एक बात बोली थी के neither of them neither of के बाद जो भी noun पुड़न आएगा plural उसके बाद verb singular उसके बाद possessive case भी singular तो यहाँ their paper दे रखा है neither of them के लिए his papers करेंगे क्योंकि verb भी singular आती है और आपका जो possessive objective वो भी singular आता है है ना क्योंकि neither of them का मतलब क्या हो गया दो में से एक भी नहीं मैंने sent इसलिए करा क्योंकि फिर आपको यहाँ भी changes करने पड़ते ठीक है यह next अगला अगला बेटा अगला बताओ next question many leading members of the opposition party has tried to justify their decision अब many leading members तो many के बाद जो noun आ रहा है वो है आपका plural तो इसके साथ जो आप verb यूज़ करोगे वो भी कैसी होगी plural ही होगी तो यहाँ पर दे रखा है has जो की गलत है क्या यूज़ करना पड़ेगा have का यूज़ करना पड़ेगा many leading members of the opposition party have tried to justify their decision और आप आगे देखोगे तो pronoun भी अप्यूल लगा रखा है एक बात और नोट कर लीज़े अगर many की जगा पर many आ होता तो इसके बाद noun singular इसके साथ verb singular ठीक है में दोस्त ठीक है ठीक आगे लो नाम लिया बंदा हाजिर कोशन ही आ गया इसका एक कह रहा है मैं तो बरफ के बीच बैठके पढ़ रहा हूँ अच्या बरफ के बीच भाई कहां से पढ़ रहा हूँ अब इसे यह बरफ के बीच कहने का क्या मतलब है अगर हिमाचल में हो कुफरी में हो तो घर के अंदर बैठो भाई बरफ की बीच बैठकर पढ़ने में क्या फाइदा है यह कह रहा है फ्रीड में बैठाओगा अच्छा अच्छा ओके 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 तुम बहुत मैंनी आके बाद मैंनी आके बाद जो आप नाउन यूज करते हैं बेटा अरे बता तो दिया आपको तो क्या आएगा वर्ब कैसी आएगी सिंगुलर आएगी तो यहां बर आप हैस का यूज करोगे बहुत अच्छी बात है ठीक है अरे एक बात बताओ हमारी क्लास चल रही है मेराथन सब्जेक्ट पड़ रहे तो हम इंग्रेजी और अगर अगर मैं तुम्हे बोर होके पढ़ाँ फूपद यी की तरह एक मैं तुम्हे बात बताता हूँ पूफद जी से एक बात करता हूँ और शादी में क्या होता है कि आपना मता दोस्त margin रिष्तितार आएं कोई दिक्कत नहीं होती दिक्कत किसे होती फूफा जी जब आ जाते हैं तो फूफा जी का नेचर अलब होता है अब तुम्हारे दोस्त आई शादी में तुम उन्से कहोगे नहीं जी खाना खालो अपने आप जाएंगे खाना वाना ढूड़नेंगे अकर नहीं भी बचाओगा तो जाकर खालिक है घर के बाकी रिष्तितार अब हर शादी का एक सीन बहुत पक्का है मैंनला फिक्स क्या से सीन है कि फूफा जी नहीं मिल रहे कहां है हर शादी में कि फूफा जी को बलाओ बड़े दमाद फूफा जी कौन होता है एक तो हमारी जैस इसलिए अब फेरो की टाइम आता है ये पंडित जी मंलब जो होते हैं तब फूफा जी के ढूंड पड़ती है कि फूफा जी तो मिल नहीं रहे अब फूफा जी कैसे मिलेंगे क्योंकि फूफा जी हो गई नराज हर शादी में फूफा जी को धूंड आ जाता है चाहे करके नहीं दिया कि अब रजुल्ले को पूछा नहीं कि सामने इसे सारा सिस्टम लगा हुआ है मगर पूछा नहीं तो फूफा की नराज हो गए पूफा जी को पिर मनाया जाता है अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अ दमाज जी, कोई बड़ी, कोई बात दी, एसकुल लाओ भी दमाज जी को, फिर दमाज जी वो ठंडर एसकुल ले खा लेता है, पर गरम निखाएं, क्योंको लाके निदियेता है किसी ने, तो यह होता है, तो वही वाली चीज मैं आपसे कह रहा हूं, कि enjoy करो class को, यह English की class है, enjoy करके पड़ो, मस तो करके, बिंदास, ठीक है, हाँ, जब हम लोग class की तरफ end होगे न, तो कोई भी समस्या हो जीवन की, मुझे बता न, तुम्हारा भाई solve करने का प्रयास करेगा, और सही सला देगा, अगर class में, मजे में पड़ो, एक दम खुश हो करके, tension बाजी नहीं पेपर है, कहो जाएगा, सब हो जाएगा, tension not, figure not, भाई है न, भाई ने बोला तो करनेगा, मजे में पड़ो सारे बिच्चे, the generalist, generalist का according लगाना है बिटा, s1 along with connect किया गया है, camera crew से, crew, plural है, मगर हमें लगानी है verb, पहले वाले के according, तो यहाँ पर हम लोग क्या लगा देग singular, वोज आपका right answer हो जाएगा, क्या हो जाएगा, वोज, ठीक है, आगे, बहुत बढ़ी है, बहुत शानदा, next, अगला कोशन, 35 किलोमेटर फ्रॉम पठना टू राची, आरा लोंग दिस्टेंस, ओहो, चिया, पताओ वही, अगला कोशन, बहुत अच्छे, देखो भई, इसने आपसे कहा है कि 35 किलोमेटर फ्रॉम पठना टू राची, आरा लोंग दिस्टेंस, देखो, 35, 35 किलोमेटर, right, 35 किलोमेटर फ्रॉम पठना टू राची, आर, अब देखो, आप आगे, क्या दे दिया, आर, आर, लोंग दिस्टेंस, 35 से क्या कह रहा है वो एक लंबी दूरी है तो इसने definite distance बना दिया इसको क्या बना दिया definite distance बना दिया जब भी आप numeral adjective लगा करके किसी भी height को किसी भी distance को definite बनाते हो कहतो यह long distance है यह बहुत ज़दा heavy weight है यह बहुत बड़ा amount है है ना तो इसलिए आप जो verb यूज करते हैं वो कैसी यूज करते हैं singular तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा is हो जाएगा right चौल आगे next question अगला बताईए yes बहुत सुंदर बहुत अच्छा अंसर है आपको याद होगा कि starting में आपको आप pair of spectacles से बताया था noun of noun का concept वो यहाँ पर आजा है आपका noun of noun noun of noun यह formula याद कर लो बहुत काम आने वाल है तुमारे verb जो है वो किसके according लगाओगे अब देखो यह कहा रहा है knowledge तो यहाँ पर आपका noun 1 noun 1 प्लस ओफ प्लस एंड टू तो वर्ब जो है हमेशा पहले वाले के according लगाओगे तो knowledge of two languages यहाँ पर हम किसके according लगाएंगे is knowledge के according लगाएंगे तो यहाँ पर हम लोग क्या लगाएंगे is लाएंगे knowledge uncountable लाएंगे verb कैसी हैगे singular हैगे तो यहाँ पर हम लोग किसका यूज करेंगे इसका यूज करेंगे ठीक next तो कितने question करा दिये एक single concept के उपर अब तो आँख बन करके answer कर दो आप बिल्कुल बिल्कुल बस एक चीज़ याद रखना जब यह हमारी class end होगी तो जितने भी बच्चे अभी live हैं यह इस class को बाद में देखेंगे इस class को देख चुके होंगे बस एक comment जरूर कर देना मुझे बहुत कुछ नहीं चाहिए आपसे अभी तो एक class चल रही है जब हमारी class end हो जाएगी तो बस एक comment कर देना कि आपको ए class कैसी लगी बस यह इस बारे में बता देना तो मेरा दिन बन जाएगा जो भी मैंने आपके लिए महनत करी है ठीक है ना सिर्फ इतनी सी बात the principle along with teachers क्या लगाएंगे आप यहाँ पर was का use करेंगे किसका use करेंगे was का the principle along with teachers was invited on the occasion right next अगला अगला your command over English is dash excellent I am very impressed of it अब देखो यह कोशन बड़ा जवर्दस था कैसे यहाँ पर एक शब्द आया है excellent ठीक है अब यह जो excellent यहाँ से आपके adjective के question इस्टार्ट होगा तीन topic तुमारे होगा noun होगा, pronoun होगा, subject for agreement होगा यहाँ से adjective कोशन इस्टार्ट है perfect तीनियर जूनियर प्रायर पोस्टीरियर इन्फीरियर सुपीरियर या कोई भी shape है circular है, round है spherical है, triangular है इनसे पहले कभी भी ना तो comparative degree का use करना, more का use करना, ना ही most का use करना, क्योंकि यह अपने आप में self-sufficient है, इनको किसी की भी आवशक्ता नहीं है, यह अपना proper meaning देता है complete meaning होता है इनका और अपने आप में a nor b, ना तो a ना तो यह, तो यह कोशन वड़ा जब अरदस था ठीक है ना, option d is the right answer, रीजन बताते लगिया, इनके साथ कभी भी more most का use का use करना, तो नहीं जब more का use का use करो के most का use का use करो के तो answer क्या बचेगा यह, next dash knowledge of garment industry proved very helpful to me हाँ, बिल्कुल बेटा, इस्पेस, exam के बाद बताना पर अच्छे से पढ़के जाना, फिर कभी को तर आपने हमारा दिन बना दिया है, आपके लिए, सतन क्लास के लिए thanks, thank you so much for your compliment, thank you so much good evening बटा, good evening, बहुत सुंदर देखो, बचेओ, यहां हमारे पास तीन चीज़ा आई है, little, a little, a little ता little, तीन चीज़ी समझा देता हूं, अभी hand to hand देखो little होता है आपका ना के बराबर ना के बराबर इतना amount, जिससे काम कभी चली नहीं सकता, यानि कि negative almost no almost no a little होता है some, यानि कि थोड़ा बहुत और that little होता है all, that is available जितना available है तो वो क्या कह रहा है आपसे, खुश सेंस लगाओ, उसने कहा कि मुझे government industry की जो भी थोड़ी बहुत knowledge थी, some knowledge थी, थोड़ी बहुत जदा मददगार साभीत हुई, helpful साभीत हुई, तो आप option C के साथ जाएंगे दा का, दा little का यूज जब करते हो, जब वहाँ subject और verb का एक combination दे रखा हो, आगे ये भी आपको बताऊंगा मैं, ये tricks बताऊंगा मैं आप लोगों, फिलाल आप यहाँ देखिए, ठीक है, चलो, next देखो, यहाँ पर आपका गया हो बहुत बढ़िया, देखो, कह रहा है, will you give me cash terms you had in your pocket, तुमारी pocket में जितना भी है, जितना भी amount है, जो भी तुमारे amount, थोड़ा बहुत कम जादा, जो भी है subject और वर्पा combination आगया all that is available, जो भी तुमारी pocket में available है, उस situation में क्या use करना है दा little क्या लगाओगे था, पिटा few तो जब लगाना, जब countable हो, टेम concept है, few आफ यू दा few का, मगर few आता है countable के लिए जब number होते हैं आपके पास मात्रा बताने के लिए तो आप little का ही use करते हो, next अगर हमारे पास time बसता है तो, क्योंकि synonym, synonym का तो कोई वो ही नहीं है, और छोर ही नहीं है, तो आपके लिए each other, बहुत अच्छा logic लगा है, आप लोगोंने each other करके, next 99, the farmer farmer had dash land and many servants, बताओ the farmer had dash land and many servants लेकि ख्लास आपकी शुरू तो चार बजे हुई है, चलेगी प्रवो इच्छा तक अब आप समझे लो, ये क्लास का जो टाइम है वो फोर पीम से शुरू हुआ है, और चलेगी ये प्रभू इच्छा तक जब तक ऊपर वाला, जो है हम पे महरबान है और आप लोग क्लास में हूँ, तुम पढ़के तो दिखाओ, मैं तो दो बेट तक बढ़ा दूँगा रात की क्या दिक्कत है, ठीक है, तो तब फार्मर had a lot of, देखो भई, ये हमने lot of क्यों यूज करा हैं पर क्योंकि आगे द पारे servant होंगे, तो land भी, जमीन भी बहुत सारी होगी ना, तो क्या लगाओगे, a lot of, तो hundred, question number hundred आपके सामने है, पारे लोग answer करेंगे इसका, ठीक है, ठीक है भई, हाँ जे, आपके सामने question है, कह रहा है, meditation is dash way to calm your nerves, meditation is dash way to calm your nerves, प्यारे बच्चों, अगर मैं आपसे बात करूँ, meditation के बारे में, तो आपको ये बात समझ में आ जाएगी, कि अगर आप यहाँ पर one of the best use करते हो, जैसे कुछ लोग यहाँ पर answer one of the best भी बता रही हैं, तो logic लगाओ अभी आपको जो मैंने बताया था, कि one of के ब अगर यहाँ पर वे की जगाँ पर वेस करना पड़ेगा, अगर आपसे यहाँ पर क्या कहा गया है मेरे दोस्त, अब यहाँ पर आपसे कहा गया है, कि meditation is dash way to calm your nerves, अब meditation is dash way, अब आप यहाँ यह वाला तो जा नहीं सकते हैं, तो क्या बस्ता आपके बस्ता है, यह बस्ता है तो option C is the correct answer of your question, option C the best way है न, क्या हो जाएगा आपका best way हो जाएगा, ठीक है अब बच्चों हमारे सामने यहाँ question 100 complete होता है, question number 100 complete हो जाता है, तो यहाँ पर बड़ी अच्छी बात है कि आपने 100 question यहाँ पर lead करें, तो एक बार मैं जानना चाहता हूँ, comment box में type कर दी, जब फूरी ताकत के साथ commandos, how is a Josh comment आपके धुआधार चलते हो, नजर आनी चाहिए सारे लोग, 100 question यह मेरे लिए नहीं है, यह आपके लिए यह आप सभी लोग का support है कि हम 100 question तक पहुँचे, और आगे भी पहुँचेंगे, तो एक बार सारे बच्चे फटाफटे से comment box में type करतो, आगसी लगा दो comment box में, सारे, यह हुई ना बात बहुत बढ़िया, बहुत सुन्दर यह यही चाही था, यही जो शाही है था बहुत सुन्दर, अब हमने question पर आते हैं next question, 101 have you got any idea as to what has happened to Aqeela I haven't seen her, dash बढ़िये, बहुत सुन्दर बहुत सुन्दर, बहुत सुन्दर देखो बई, कह रहा है कि तुम्हें क्या कोई idea है, कि Aqeela के साथ क्या हुआ है, मैंने उसको नहीं देखा हाल फिलाल नहीं देखा have you got any idea to what has happened to Aqeela, I haven't seen her, lately मैंने उसको हाल फिलाल नहीं देखा, मैंने उसको हाल फिलाल नहीं देखा, मैंने उसको हाल फिलाल नहीं देखा, option A is the correct answer, right A आपका हैं correct answer बन जाएगा A आपका हैं correct answer बन जाएगा बाहु बढ़िया नेक्स वेटा नेक्स अगला कुछिएं बताओ बहुत सुंदर क्या कह रहे हो आप लेट मी गिव यू अब एडवाइस किस तरीके से उस करेंगे नाउन है तो ये भी नहीं आएगा एन एनी एडवाइस क्या एगा ओनली सी तम एडवाइस क्या करोगे ओप्शन सी एनी एडवाइस नहीं बेटा लेट मी गिव यू एनी एडवाइस बेटा ध्यान रखना यहाँ पर आपको नाउन चाहिए क्या चाहिए नाउन एडवाइस आपका वर्ब होता है क्या होता है वर्ब और एडवाइस आपका नाउन होता है राइट, सभी को बाद समझ आ रही है तो यह आपको चीज़े याद रखनी है तो यहाँ पर आपका जो आंसर होगा वो C होगा अगला कुशन मताओ Yes, बहुत सुंदर I do my work I do my work very carefully to make mistakes No, this is wrong answer सुनिये जरा, अब आपको मैं कोशन देता हूं He is too weak to walk अब इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब बता है क्या है इसका मतलब है कि वह वे इतना कमजोर है कि वे चल नहीं सकता, कि वे चल नहीं सकता, अगर आपने यहाँ पर आंसर कर दिया, I do my work too carefully to make mistake, very carefully to make mistake, क्या होगा, मैंने अपना काम इतना ध्यान पूरवक किया है कि मैं गलती कर ही नहीं सकता, तो इसलिए आप किसका यूज़ करोगे, to, to का, अगर आपने वे लगा दिया, तो इसका बंदलब होगे, मैंने अपना काम इतनी carefully करा है, कि to make mistake, जिसमें गलतीया निकल, जिसमें गलत चलो, अगला, पताईए, नेक्स्ट, एक बार फिर बता देता हूँ, to, to का मतलब होता है बेटा, जैसे यह है, इसका मतलब यह है, he is to require, इतना कमजूर है कि वह चल नहीं सकता, तो इसमें not included रहता है, अगर आप vary के साथ जाओगे, तो sense गलत हो जाए हो, जबकि यह कहना चाहरा है, कि उसमें अपना काम, इतने जानबूर वक्या है, कि वह गलती नहीं कर सकता, अब, a cup of tea is preferable, पिटा, यह बात सच है कि prefer के साथ भी आप two का use करते हो, मगर वो क्या कह रहा है, कि winter की evenings में, जो cup of tea है, वो preferable है, प्रिफरेबल, हमें क्या चाहिए, यहाँ पर प्रिफरेबल है, वर्म नहीं चाहिए हमें, कह रहा है कि वो ज़्यादा क्या है उससे, adjective की हमें need है, प्रिफरेबल का आप यहाँ पर use करोगे, प्रिफरेबल, और प्रिफरेबल के साथ भी आप two का use करते हो, ठीक है, कैसे अ next बहुत बढ़िया, मैं बहुत खुश हूँ कि आपने price को जीता है, I am very glad that you have won the match, won the price, next my observation is that between Gita and Sita, Gita is dash intelligent, अब देखो, Gita और Sita में दो है, और अगर दो है तो किसका use करोगे, Gita और Sita में, अगर दो हैं, तो more का use करोगे, Gita जादा जो है, वो intelligent है, Gita is more intelligent, है न, Gita is more intelligent, option आपका, जो है, C right answer आपका है, आपका है, बन जाएगा, बिटा, दो लोग की बात कर रहा है, बिटा, दो, my solution is that, Gita and Sita, गीता और Sita, दो के बारे बात कर रहे much, और, much, और many, कि जो comparative होती है, वो आपकी more होती है, ठीक है, और superlative क्या होती है, most, तो दो क्या comparison के लिए, आप more का use करते हो, जब आपको बताना होता है, एक सबसे बहतर है, तब आपकी superlative degree महाँ पर आती है, ठीक है, भाई, we had dash money left, so we went out for a meal, ठीक है, we had dash money left, so we went out for a meal, हम पर पैसे बचे थे, तो हम लोग meal खाने गई, मलब खाना खाने, we decided to abandon, हमने अपने trip का plan cancel कर दिया, क्या कर दिया, cancel कर दिया, क्योंकि हमारे पास कितने पैसे बचेता है, आप खाना खाने जा रहे हो, अगर मालों, आप मैं हैं तो चार दोस्त हैं तो हमने कहा कि चलो, कुछ खाने चलते हैं आपने कहा कि ठीक है, चलो चलते हैं तो कब कह सकता हूँ जब मेरी जेव में पैसा होगा थोड़ा बहुत तो होना चाहिए तो येवाली बात है थोड़े बहुत के लिए राइट मनी हमारा uncountable होता है बच्चे कहते हैं मनी को तो हम गिनते हैं बटा मनी को नहीं गिनते हैं मनी की unit जिसको आप rupees बोलते हैं उसको आप गिनते हैं तो rupees को आप गिनते हैं rupees हमारा countable होता है 10 rupees, 4 rupees, 5 rupees लेकिन आपका भी यह बोलता है तो हमारा लॉजिक ऐसे है तो विए डैश मनी लेफ्ट अब आप खुछ सोचे हैं बर कि हमारे पास इतने पैसे है कि हम खाना खाने जा सकते हैं यह गए तो यह तो यूज होगा ने क्यूंकि फ्यू की बात तो करनी ही नहीं हमें तो थोड़े बहुत पैसे है तो यह भी सही बन रहा है और यह भी सही बन रहा है यह गलत हो गया अब आगे बढ़ जाओ अब हमने अपना ट्रिप का प्लान कैंसली कर दिया कि अब हमें जाना ही नहीं है तो हमना प्लान कब कैंसल करेंगे तो हमारे पास बहुत कम पैसे होंगे बहुत कम मलब ना के बराबर तो दूसरे वाले में क्या आएगा लिटल आएगा तो यसलिए ये वाला कैंसल ये वाला सही, option D is the correct answer, ये था आपके question का logic ठीक है और वश्रीची बिलकुल आप इस class को दिर्शकते हैंगा आप NDA की तैर भी कर रहे हैं तो अब अब अन्जन का मतलब बढ़ा बेटा किसी चीच को त्याग ना abdicate करना next अगला अगला मताईए अगला बहुत सुंदर all teachers agree that परेश is dash intelligent अब दोगो पूरी class की बात कर दी, in the class जैसे एक बच्चा कह रहा था कि most क्यों नहीं आएगा उसमें क्योंकि ये बात तो की बात ते गीता सीता की यहां बात है पूरी class की हम कह रहे है परेश पूरी class में सबसाद intelligent है इस situation में आपको यूज करने पड़ेगी superlative degree और आपका यहां पर answer हो जाएगा most क्या हो जाएगा पिटा most हो जाएगा, all teachers agree that परेश is the most intelligent boy in the class next, she let her house, she let her horse, house नहीं है horse है in the field, अब बताओ, next बताओ चलो, बहुत बढ़िया हाँ जी, loss, d loss का मतलब तो खोना होता है उसने field में अपने घोडे को धील दिया गाउं में बोलते हैं न, deal देना यानि कि lose कर दिया है न हाँ, क्या कर दिया, deal दिया in the field, losing नहीं होगा क्या होगा, loosely भी नहीं होगा, loss भी नहीं होगा क्या होगा, lose option आपका, A हाँ, right answer हो जाएगा next of Chandigarh, Agra and अगला question है, of Chandigarh, Agra and Delhi the dash has the largest number of cars बताओ, next बताओ, next आपका, आपका, इस नहीं होगा, आपका, करका दिया, आपका, इसुद्य खास्यis अब यह आपसे कह रहा है चंडीगड आगरा और डेली में The Dash has the largest number of cars चंडीगड आगरा और डेली में किसके पास सबसे जादा number of cars है अब वो क्या कह रहा है? मतलब बता रहा है वो आपसे कि चंडीगड आगरा और डेली में Later, Latest, Latest तो आएगा नी least भी नहीं आएगा last भी नहीं आएगा लेटर आएगा अब ये लेटर का मितलब क्या होता है लेटर क्रम को बताता है क्रम में बादवाला क्रम में बादवाले के लिए उस करते हैं बादवाला तो वो ये कह रहा है कि तीनों शहर में Delhi के पास सबसे ज़्यादा नंबर ओ कार्स हैं महां सबसे ज़्यादा रश है next ठीक है भाई अगला yes बताओ बताओ हाँ कह रहा है मुहन is trash than honest being dishonest अब इतने में पहले बार में ही खतम करते हैं this question जब भी आप किसी एक परसन की दो क्वालिटी की तुनला करते हैं एक आदमी है और उसकी दो क्वालिटी की हमें तुनला करनी है ठीक है जैसे अगर मैं आपसे बात करूँ wise और honest की अगर हमें एक परसन की दो क्वालिटी की तुनला करनी है wise और honest बास तब को समझ में आ रही है एक परसन की दो क्वालिटी की तुनला करनी है तो more लगा करके आप यूज करते है more plus positive degree more plus positive degree का यूज करते है more wise तो अगर आपने question पर आओगे more is more wise तो option आपका c हाँ right answer हो जाएगा क्योंकि हम एक इंसान की दो क्वालिटी की तुनला कर रहे है इसलिए नहीं तो हम यहाँ पर wiser कर देते जो की नहीं होगा यह से कुछ लोगा ने करा भी है जब आप एक आपमी की दो क्वालिटी की तुनला करते है ना तो बिटा more plus positive degree का यूज किया जाता है ठीक है next अगला question next death is preferable अब दोखो preferable के साथ किसका यूज करना है टू का सुनिए गजरा prefer के साथ preferable के साथ या senior junior prior posterior inferior inferior इन सभी के साथ आप then की जगए पर किसका यूज करते हो टू का यूज करते हो किसका यूज करते हो टू का यूज करते हो ठीक है बई तो यहाँ पर आप जो है वो किसका यूज करोगे टू का यूज करोगे ठीक है then नहीं आता senior, junior, prior, posterior, inferior, superior और भी होते हैं आपके आगे बढ़ताते हैं, next question की तरफ चलते हैं कह रहा है mango the most unique fruit available in India in plenty बताओ बेटा, next question आप से कह रहा है mango the most unique fruit is available in India in plenty next question motivational शायरी बोल दीजे मेरे भाई ज़्यादा शायरी मेरे को नहीं याद रहती बर एक चीज याद रखना motivation के लिए आप से एक चीज बता रहा हूं कि उस दुनिया में अगर सबसे बड़ा कोई motivation है तो वो हैं आपके माबाब कैसे दुनिया में तीन आदमी आपके लिए सदैव नीसवार्त आपके लिए महनत करते हैं एक तो आपके माता पिता माता जो घर में रहकर के आपके घर की पूरे चम्मेदारी को रिभाती हैं और एक पिता जो घर के बाहर रहकर के कितनी मेहनत आपके लिए करते हैं, मजदूरी करते हैं, मेहनत करते हैं, नोकरी करते हैं, बिजनिस करते हैं, कितनी सारे चीज़ें आती हैं, कभी पॉस ने सुना दिया, कभी सेलरी नहीं मिल रही है, हजारों लाकों प्रॉब्लम एक पिता सहता है, और उसके बाद तीजरा ज कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो आपसे स्वार्थ के लिए ना जुड़ाओं कभी भी कंसेडर कर लेना पिता हमेशा चाहेगा कि मेरा बेटा मेरे से आगे जाए गुरू हमेशा चाहेगा कि मेरे बच्चे का सेलेक्शन उसकी नोख लिए उसके अलावा और मां तो मां ही है उ मां को तो इतना ही चाहिए बाकी कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो यह चाहता है कि आप उनसे आगे निकले reality of life तो आप जीवन में याद रखें कि आपके माबाप आँखों में सपने सजा कर बैटे हैं कि मेरा लाल या मेरी लाली की नोकरी लगीगी किसी दिन और वो मेहनत जो है वो कर रहे आप लोगों के लिए वो सफल हो जाएगी तो मेरे दोस्त ध्यान रखना कि ये परण है आपका ये परण है आपका कि हमें अपने माबाप की स्तिती को बदलना है हमें अपने घर की स्तिती को बदलना है ये परण लीजे आप जीवन में आगे बढ़ने के लिए कि आज मैं इतना महनत करूँगा इतनी भड़िया मेरी सरकारी नोकी लेगी बहुत सारा पैसा कमाऊंगा बड़ा घर रखूंगा बड़ी गाड़ी रखूंगा अपने माबाप को वो हर चीज सुविधाएं दूँगा जिसके लिए उन्होंने तन मन से मेरे लिए महनत करी है पिता ने मजदूरी करी है माने घर समाला है तो खूब म महनत को याद कर लेना अगर तुम दुबारा पढ़ने ना बैठ जाओ तो बात की बात है जीवन में सबसे बड़ा मोटिवेशन फिर्फ यही है फिर्फ यही है तबसे बड़ा मोटिवेशन अगर तुमने इनके सपनों को अपना बना लिया तो किसी मोटिवेशन की जरूत कोई शायरी बोल दूगा तो लगेगा कोई बात बता दूगा मज़ा आगया दो मिनट समझोगे शायरी को मज़ा आएगा खतम लेकिन यह मोटीवेशन जीवन में कभी भी आपका कम होने वाला नहीं है माँ और पिता का समझ मारी आपको बात तो यह चीज़ आप लोग घमेशा याद रखें ठीक है मैंगो ता मोस्ट यूनिक अभी हमने बात करी थी यूनिक अपने आप में सेल्फ सफिशेंट है इसको किसी भी डिगरी के आवशकता नहीं है मोस्ट का यूज़ आप नहीं करेंगे प्लेंटी का मतलब होता है बेटा बहुत ज्यादा प्रचुर बहुत ज्यादा मात्रा में प्रचुर मात्रा में ठीक है भाई नेक्स्ट अगला जेखे है अगर मैं आपसे बात करूँ यहां होर्स की तो अगर मैं आपसे बात करूँ होर्स बचाओ होर्स के साथ मच का यूज़ नहीं करते चारा है countable रहता है, ठीक है तो यहाँ पर आप many का use करोगे तो much नहीं आएगा, how many, क्या आप जाएगा भाई, how many अगला question चलो, this watch is superior and more expensive than that one, अब बताओ, क्या answer होगा आपका, बहुत असान question है, superior के साथ, inferior के साथ, क्या use करना है, two का use करना है, ठीक है, किसका use करते हैं, two का, this watch is superior and more expensive to one, बहुत सुन्दर, ठीक, next, आगे देखते हैं, अगला question, we can decide it only after further investigation, next, अगला बताओ, ठीक, चलो बई, बहुत भड़िया, यह को further और farther में difference होता है, further और farther, further और farther, देखे, जो आपका further होता है, वो represent करता है अत्रिक्त को, है ना, कि कोई भी चीज़ जो अक्त्रित है, जो extra है, right, और farther represent करता है दूरी को, दूरी में अधिक, अब आपका जो question कह रहा है, वो क्या कह रहा है, investigation की बात कर रहा है, या distance की बात नहीं कर रहा है, यह no physical distance के लिए use होता है, तो आपको यहाँ पर क्या use करना पड़ेगा, further, और अधिक या अधिक, या अधिक, या अधिक, we can decide it only after further, हम इसके, हम decide करेंगे, अधिक investigation के बात या और अधिक या और आगे की, आगे के लिए भी use करते हैं हम लोग, आगे के लिए भी, ठीक है, चलो, आगे बढ़ते हैं, next, the Hindu is most popular than any other newspaper in India, देखिया, बढ़ाईया, the most होगा, देखियो, अच्छली में येस इग्जाक्टली पच्छे तो कोई यहां पर आ रहा है आपका एनी अधर क्या आ रहा है एनी अधर और देन का भी यूज़ कर रहे हैं तो जहां पर देन और एनी अधर आता है न वहां पर आप comparative degree का use करते हो अगर आप super latest degree का use करोगे तो बनतो super latest से भी जाएगा The Hindu is the most popular newspaper of India आपको करना पड़ेगा है ना, तब आपको other भी हटाना पड़ेगा, then भी हटाना पड़ेगा उससे अच्छा एक तरीका है कि आप यहाँ पर most की जगह पर more कर दो The Hindu is the more जिस पच्छे ने कोशिश करें super latest से बनाने की कर सकते हो मगा फिर हमें other हटाना पड़ेगा तो best plan एगे कि आप यहाँ पर जो है, तो क्या कर दो more कर दो, the Hindu is the more popular than any other, ठीक है B part में रहर जाएगा आपका Every scientific invention has proved much harmful to society than beneficial बताओ, next अच्छा बेटाँ, आप कल की class में क्यों नहीं आये थे मैंने कल की class में आपको बताया था ना कि कल Air Force की class नहीं होगी आपकी बोलो बताया था नहीं बताया था, बोला था तो जब बोला था तो फिर आप आए नीश मेरा फॉल्ट थोड़े ना है बागो कल मैंने बताया था कि Air Force वाले जो बच्चे थे पेड़ बैच के इसलिए है ना तो यह चीज है डॉट डॉट टाइप होगी डॉट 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 टाइप होगी अब आप देखो बेटा मच नहीं होगा, मोर होगा क्योंकि आप बता रहे हो ना कि हर एक scientific invention has proved more harmful society than beneficial लाब से बड़ी है नुकसान करा है तो मच जो होता है वो कौनसी डिग्री होती है positive तो तुलनातियो कर रहे हो, तो क्या डिग्यूस करोगे comparative तो यहाँ पर आपको क्या लगाना पड़ेगा, more लगाना पड़ेगा very nice next his son is working very hardly his son is working very hardly बताओ इसका, जल्दी से बताइए his son is working very hardly his son is working very hardly अब दोगो, बचो hardly का मतलब होता है, मुश्किल से hardly का जो meaning होता है, वो होता है, मुश्किल से क्या होता है मेरे दोस्त? मुश्किल से, मुश्किल से जबकि हमें यहां कहना के चाहिए his son is working very hard, कठिन उसका जो son है, उसका जो लड़का है वो कर रहा है, कठिन परिश्रम कर रहा है तो यहां बार आप किसका यूज़ करेंगे, hard का यूज़ करेंगे next अगला दो कुशन एक साथ है, कोई बात नहीं, टाइप कर दो, आंसर कर दो इस CGL motivation बार बार आप एक कमेंट को मत करें आंसर करें, मैंने आपकी बात को सुन लिया है, देख भी लिया है speed एक teacher को पता होती है कैसे बढ़ानी है, कब बढ़ानी है अगर मैं direct question के आंसर बताता हो, चलूँगा, तो वो भी सच्छी बात नहीं है पूरा proper concept भी बताना पड़ेगा है ना, तो इस चीज़ आप याद रखें एक कमेंट कर दिया करें, teacher देख लेता है, समझ लेता है बार बार आप करोगे, तो थोड़ा सा आपके लिए भी, अभी आपका बच्चे बहुत सारे नाम भी ले रहते हैं कि सर इसको ब्लॉक कर दो, इसको ब्लॉक कर दो बैटां फिर भी ब्लॉक नहीं करते ताकि आपको अच्छा बुरा ना लगे कि भी हमें ब्लॉक कर दिया है ना, चलो अब सारे दोस्त ओके ओके, कोई बात नहीं हाँ, डॉक्टर एडवाइस मी अब भी आप मान लो आप बिमार पढ़ गए अब सुनना बढ़ा ध्यान से, आपकी तबियत खराब हो जाए आप डॉक्टर के पास जा रहे हो, तो डॉक्टर आपसे अब भी थिन पर बच्चे हैं, लेटर जाओ बस तो दाफ्यू भी निलागा सकते तो क्या करेंगे भाई, आफ्यू दा शो वास कैंसल शो कैंसल कर दिया गया क्यूंकि बहुत कम लोग आये थे, बहुत कम लोग आये थे के लिए क्या यूज करोगे आप फ्यू का यूज करोगे शो कैंसल ही, अगर थोड़े बहुत लोग आते तो शो थोड़ी ना कैंसल होता शो कैंसल हुआ क्यूंकि ना के बराबर लोग आये थे, राइट नेक्स्ट अगला नेक्स्ट क्वेशन बिलकुल, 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 अगला नेक्स्ट बताइए दा डॉक्टर्स लॉस्ट इसको ल की जगा ओ कर दो, दा डॉक्टर लॉस्ट आ लिटिल हो, दैट दे हैट डॉक्टर ने उम्मीद खोदी जो उनके पास उमीद बची थी, वो खोदी, जो भी थोड़ी बहुत उमीद बची थी, वो खोदी तो क्या यूस करोगे? बताओ आ लिटिल आएगा, लिटिल आएगा, या दा लिटिल आएगा, मैंने आपको बताए था, दे हैड आएगा, सब्जेक्ट और वर्प का एक कॉंबिनेशन डॉक्टर के पास जो भी उमीद बची थी, वो उन्होंने खोदी तो क्या यूस करोगे बताओ यहाँ पर? दा दा लिटिल few friends whom I trusted, जो भी मेरे थोड़े बहुत दोस्त थे, subject और वर्प का कॉंबिनेशन वो मुझे मुसीबत के वक्त में छोड़ कर चले गए, तो the few, the few friends जिन पर भी मैं विश्वास करता था, जो भी थे जो भी थे, जितने भी बचे जितनी भी उमीद बची थी जब भी ऐसा sense आता है तो the few, the little का यूज़ करते हैं राइट? ओके next one could you give me dash water अब आपके सामने यहाँ बताए दो option है और वही आपको करना है few, a few, the few little, a little, the little, क्या आप fill करेंगे हाँ पर? बताओ बताओ next could you give me dash water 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 अब देखो some water कर सकते हो लेकिन मुझे यहाँ little, a little, the little का use करवाना है तो अगर मालनों कोई भी इंसान प्यासा है हमारे पास तीन option है एक है little एक है a little और एक है आपका the little अगर कोई भी इंसान प्यासा है तो उसको कितना पानी पिलाओगे ना के बरावर एक glass लिया एक बूंद डाल के दे दे लो चच्चा पानी एक बूंद हाँ चच्चा कहेंगे यह क्या बात हुई है मैं प्यासा आया हूँ और तुम मुझे एक बूंद पानी दे रहे हो गलत और दूसरी situation जैसे आपने में से किसी ने दा लिटिल लगाया है एक बच्चा जैसे ने दा लिटिल लगाया बेटा दा लिटिल का बता क्या हो गया कि चच्चा बिचारे प्यासे बैठे हैं पानी में कि जो है छोरा पानी लेकर आया और छोरा लेकर आया बाल्टी, लो चाचा, उड़े देता तुमारे उपप, चाचा को बुरा भीखो दिया, तो दाली तिल का मतलब हो गया कि जितना भी तुमारे घर में पानी पचाता, चाचा को सीज़ तंकी में डाल दो ना, एक काम करो, चाचा कहा रहा कि पेटा, बाल्टी क्यों डाली है, आई हैव, आई हैव, तो क्या करोगे, books क्योंकि countable है, तो the few, the few books that I have, useful for competitive exam, जो trick मैंने आपको बता दी न, इससे कभी भी confused नहीं हो सकते हैं, देख लो कितने सारे question करा दिये, few, a few, the few के, खराएं न, बहुत सारे, next, I have dash, मनी, अच्छा मैं यहाँ, इसको, इसकी जगह पर, इसको काटा हो भी, option दे रहा हूँ, आप लोगो little, a little, और the little, तीन option है, इसको करो जरा, हाँ, जी, बताओ, अब मैं कुछ भी नहीं खरीच सका, क्यों, क्योंकि मेरे पास ना के बराबर पैसा था, कितना था, ना के बराबर, तो यहाँ पर क्या है का little आएगा, ना तो a little, ना ही ता little, next, तो अभी हमने question करा था था ना, new server वाला, बिल्कुल वैसा question आपके सामने आया है, करो, link road now has become the roughest road, अब देखो, any इधर आ रहा है, any इधर के साथ, comparative degree, क्या लगाएंगे, rougher लगा देंगे, क्या कर देंगे पेटा, rougher, बहुत अच्छे, next, the two first to arrive वर्थ a lucky recipients of a surprise gift, next question, question हमारे सामने, answer करेंगे सारे पच्छे, जल्दी से, come on, come on, come on, come on, आजो, जो को जो यह first, second, first है, second है, last है, यह हमारे cardinal, cardinal, sorry, ordinal adjectives होते हैं, ordinal adjectives, यह order को बताते हैं, o for order, o for ordinal, जबकि one, two, three, यह number को बताते हैं, one, two, three, यह number को बताते हैं, और यह होते हैं हमारे cardinal, right, तो order हमारा यह कहता है, कि पहले आप o का use करोगे, फिर c का use करोगे, o और c, right, o और c का, तो अगर आप ध्यान से देखें, तो यहां पर हमें पहले o का use करना है न, तो पहले आएगा आपका first, और फिर आएगा आपका टू, परस्ट टू, बहुत अच्छी बात है, शाबाज मेरे शेर, राहुल, तो एक बच्चा गह रहा है कि सर आपने चार्ज अप्टर पढ़े हैं, और इसमें से बस हमारे दो-तीन ही गलत हुआ है, well done, यही न बात, अब तुम्हें कितना बढ़िया लग रहा होगा, है नी, confidence आ रहा ही नहीं आ रहा, बहुत बढ़िया, very no good, ऐसे ही हमें पढ़ना है बिटा, बहुत बढ़िया, बहुत सुन्दर, यही तो आप सारे बिच्चे ध्यान रखेंगे, ठीक है, यह हो गया, next, of the billion of star in the galaxy, how much are suitable for life, ठीक है, बताओ, how much are suitable for life, अब बताओ, next question, बताओ, बढ़िया, आनन्द मुझे पता है, तो को एक शी बताओ में आपको मेरी क्लास में एक इस्टोरेंट है, इसका नाम है आनन्द यादा, यह बहुत अच्छा बच्चा है मेरी क्लास का, बस यह मज़े लेता है, बहुत महनती है और बहुत हुश्यार भी है, बहुत सारे ऐसे students हैं मेरी क्लास के जिन पर मुझे उम्मीद है, कि यह बहुत selection पक्का इनका होना है, बहुत अच्छा score करेंगे, और पक्की बात है, और मुझे उम्मीद है, कि बहुत सारे ऐसे बच्चा है, जिनका selection होगा इस बार, पक्का, बहुत अच्छा करके आओगे, और आर्मन बिटा तफरी लेना बंद कर दे, नहीं तो बहुत मारूंगा तुझे, ठीक है, पता है मुझे, कह रहा है, यह क्या कह रहा है, कि सर मेरे से स बाणूंगा नहीं, खुद नहीं पड़ता दूसरों को नहीं, यह चतुर है, बहुत तेज है, यह टॉप कर दाएगा बीच में से निकल के, देख लेना तुम, मगर मैं तेरा बड़ा भाई हूँ, तेरों को जानता हूँ, तेरी नस नस से वाकिफ हूँ, ठीक है, जैसे त तुम एच्छे से जानता हूँ, of billion of star in the galaxy, how much, बेटा, star के बारे भी हम लोग बात कर रहे है, many का यहां पर use करेंगे, how many, चलो, how many, ठीक है बेटा, चलो, next, there is not many traffic, क्योंकि star countable है, तो countable के साथ क्या use करना है, आपको many का use करना है, many for countable nouns, और much for uncountable ना हूँ, पेटा, सब को आशिरवाद है, मैं सच बता रहा हूँ, सब के साथ मेरा आशिरवाद है, चिन्ता मत करो, ठीक है, there is not much traffic, there is not much traffic, यहां पर हम लोग किसका use करेंगे, much का use करेंगे, ठीक है, there is not much traffic along the street where I live, ठीक है, क्योंकि traffic uncountable ना हूँ, इसका, much का use करोगे, देखो, मैं एक बात बता हूँ, मैं कभी भगवान से कुछ मांगता नहीं, seriously, मैं बस भगवान से ये कहता हूँ, कि भगवान मुझे शक्ती दे और आशिरवाद दे, जिससे मैं अच्छा गाम कर सकूँ, अब भगवान से एक चीज़ और मैं मांगता हूँ, और वो है आपका selection, कि प्रभू, जितने भी बच्चे पढ़ रहे हैं, चाया वो मेरे से पढ़ रहे हूँ, या नहीं पढ़ रहे हूँ, बस सब की job लग जाए, सब के घर में खुशी आए, सब बच्चे लड़के जो मे होंगा नि, जो मैनत करते हैं, जो अपने लिए पढ़ रहे हैं, माबाप के लिए पढ़ रहे हैं, अपने को अच्छा जीवन मनाने के लिए पढ़ रहे हैं, उन सब के लिए प्रे करता हूँ, कि भगवान सब का selection हो जाए, सब अच्छी अच्छी नोकरी उपर लग जाए, सब अपने गर में खुप बढ़िया पैसा कमाएं आगे बढ़ें अपनी जरूरतों को पूरा करें क्योंकि भाई जगो मैं क्या है मैं खुश हूँ मैं बहुत खुश हूँ मुझे कोई दिक्कत नहीं है अपना छोटा सा घर है छोटी सी गाड़ी है भगवान ने जितना देना था दे दिया आप जो जरूत है तो कभी इंसान की कहतम universo नों हो निय deni लूदे आज छोटी गाड़ी है कलकर मन में आएगा कै बड़ी गाड़े लो फिर बड़ी गाड़े कि प्रभू मेरे को तुने सब कुछ दे दिया बस अब मेरे इसे जितने भी बच्चे यहाँ पर पढ़ रहे हैं सब का भड़िया नंबर आए भड़िया सेलेक्शन सच में और अभी भगवान से कहता हूँ कि भगवान यह जितने भी बच्चे महनत कर दे हैं आप मेरी बास सुन पा रहे हो तो बेडा पार हो जाए इनका नोगरी लग जाए इनकी बस ठीक है खुश as a dramatist show superior superior आगे पेटा क्या लगाना है तू लगाना है चालो very nice अब दो को यह फिर से को और वही कुशन आगया उस थाइप का अब फिर वही वाली बात ओल अधर आ गया अब आप एक चीन यहां देखना सुनो कलती हो जाती अभी गलती हो जाती आप सभी और मेरे से भी अगर मैं थोड़ा सा जानना देता everyone agree that गंगा is the holiest सूपरलेटी डिग्री आ रही है क्या यहां पर आगे धैन का यूस किया गया है नहीं किया गया तो अगर आपने holiest को holier करा तो आपको धैन भी तो लगाना पड़ेगा क्योंकि comparative के साथ धैन आता है तो आप दो-दो पार्ट में correction नहीं कर सकते इसका मतलब आप क्या करोगे कि यहां गंगा is the holiest यहां से अदर हटा दो क्योंकि सूपरलेटी डिग्री के साथ आप अदर का यूज नहीं करते और question तुमारा सही हो गया जो मैं कहा रहा है आपसे दूसर तरीके से और बन सकता है वो तरीका यह है अगर आप इस question को holier से बनाना चाहते हो तो बना सकते हो पर आपको देन भी लगाना पड़ेगा मेरे दोस्त सीखो सिखा रहा हूं मैं आप लोग को लटनी रहे हम लोग सीख रहे हैं समझ में आरे बात यह दोनों situation में अब तुम्हारे सामने कैसा भी question आ जाए चाहिए वो अदर लगा कर दे सूपर लेड़ी करके दे तुम बहुत अच्छा कर लोगे फिर है ना समझ पा रहे हो question को पकड़ा ना एक तब आत्मा सी निकाल लेंगे question की हड़े यह समेद खीच लेंगे आरे यह बस समझ में yes or no समझ पा रहे हो आप हाँ है ना अरे बही बोलो बही मैं तीन घंटे से बोल रहा हूं तुम yes sir बोलने में हाँ sir yes sir मैं एक तब फौज़ें के तरह बोलो yes sir हाँ sir active एक तम full active है किसी किसी के तो मुँस आवाज नी निकलती अब बहुत सारे बच्चे हो सकता है आप में से एरफोर्स GD की त्यारी कर रहे है है हो सकता है एरफोर्स की त्यारी कर रहे है तो बड़ा बोलना सीखो देखो आपके टीचर कैसे बोलते हैं जोड जोड से कैमरे के सामने सीचे के सामने प्रेक्टिस किया करो बहुत सारे होगी ता आवाज नी निकलती होगी अब पापा बुला रहे हैं हाँ बे चिंटु कहा है अब तुम आवाज दे रहो यहाँ पापा मैं यहाँ बेटा हूँ अब दोसने वाज लगाई अब चिंटु आजा भई आ रहा हूँ भई काम नहीं चलेगा इससे जोड से बोलना पड़ेगा एरफोर्स जीडी देने दोगे तुम आगे इंटर्व्यू दोगे अब आज ऐसी होनी चाहिए जबरबस और यह प्रेक्टिस से आएगी किस से आएगी मिरेर के सामने आगर करके प्रेक्टिस क्या करो बोला करो नीज स्वेर बढ़ा करो हाँ पापा जी आ रहा हूँ मतलब अब पापा से इतनी जोड से लगा बोल्ला किए बॉलना कि पापा घुस्ते में आ जाए हाँ जी आ रहा हूँ चलो चलो हाँ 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 अब जो को पिटाँ यहां पर आ रहा है आपका poor क्या आ रहा है मेरे दोस्त poor poor adjective है क्या है मेरे दोस्त adjective जब भी आप इसने पहले दाका यूज़ कर लेते हो बास मज़मे आ रही है आपने इससे पहले दा लगा दिया अब क्या होता है अगर आपने इससे पहले दा लगा दिया तो अब यह बन गया noun और इसका मतलब हो गया गरीब लोग क्या हो गया इसका मतलब गरीब लोग अब यह plural बन चुका है अब यह बन गया plural तो जब यह plural बन गया तो आपको इसमें जो है नहीं लगाने के आवशकता है S तो S मत लगाएगा केवल पूर करिएगा हम यह बताओ हाँ जी किया रहा है आपसे हर ब्लैक लॉंग हेर एड्स ग्लैमर टू हर लोक्स बताएगे सारे बिच्चे मुझे बताएंगे हर ब्लैक लॉंग हेर ब्लैक लॉंग हेर एड्स ग्लैमर टू हर लुक्स बच्चा हिंदी कुछ रहा था तो अलम्स का मतलब होता है दान तो गरीबों को दान दिया गया है गरीब लोगों को गरीबों को बताओ हर ब्लैक लॉंग हेर एड्स ग्लैमर टू हर लुक्स दोखो, प्यारे बच्चों, ये है आपका color, ये है आपका size, तो rule ये कहता है, कि आप size पहले use करते हो, size, age, shape, color, और size पहले use करते हो, और उसके बाद size, age, shape, color, color आपका बाद आता है, तो इसलिए आप पहले use करोगे long, फिर आप use करोगे black, फिर long black, add से ये बेटा, वो कह रहा है कि उसको look में add करता है, जोडता है, I don't think, Neha is as wiser as Sonal, so she is not competent for this job, हाँ, बिलकुल, double century लगेगी बटा, बताओ, next question, अगला बताएंगे, yes, question को देखते हैं, answer कर दिया, दोगो, as, as, और so as, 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 और so as, इसके साथ हमेशा positive degree का use करते हैं, हमेशा positive degree, तो wiser नहीं होगा, wise होगा, ठीक है, right, next, he is comparatively weaker in maths, he is comparatively weaker in maths, हेस comparatively weaker in maths, बहुत बढ़िया, ते वो comparatively के साथ बढ़िया, आप positive degree का use करते हैं, weaker नहीं होगा, weak होगा, और आप खाली weaker भी use कर सकते हो, he is weaker in maths, तो यहाँ पर weak ही कर दो, he is comparatively weak in maths, ठीक है, ज़्याद अच्छा है, यह right answer होगा, next, I am more loner here than I was in USA, अब आपका बहुत important topic आने वाला है, जिसका नाम है fixed preposition, वहाँ से बहुत कुशन आते हैं, दो comparative degree का एक साथ यूज नहीं कर सकते हैं, more भी comparative degree है, और loner भी comparative degree है, तो आप यहाँ से more को हटाएंगे, I am loner here than I was in USA, right, ठीक है, तो क्या करेंगे more को हटाएंगे, questions ही होगया, next, अब देखो, यह हमारे सामने fixed preposition की कुछ questions है, बहुत अच्छे questions हैं आपके सामने, तो अब मैंने इसमें option नहीं दिये, ताकि आप लोग अपने तरफ से दिमाख लगाएं और कोशिच करें answer देने की, ठीक है, ठीक है, अब इसमें बताएंगे क्या answer आएगा, cheese is made dash milk, बताएं, cancer होगा, cheese is made dash milk, बहुत बढ़िया, दूसरा बताओ, दोनों बताओ, made of milk, बहुत सुन्दर, मच आएगा, दोको भाई, सुनों मेरी बाद, यहां आप से कहा गया है, दोको make, मैं आपको बताता हूँ, यह से यहां आ रहा है made आपका, तो made dash, आगे दे रखा है milk, दोको made के साथ आप from का use करते हो, और made के साथ आप off का use करते हो, off का use कहा होता है, जहां physical changes होते हैं, फिजिकल, फिजिकल changes, है न, जहां पर physical change होते हैं, ठीक है, जैसे बही आप, अगर आप question को देखो, table is made, wood, तो आप देखेंगे न, तो table को, तो wood आपको नजर आएगा उसमें, लखडी उसमें नजर आएगी, नहीं आएगी, तो यह physical change है, कि लखडी को काटा, जोडा, बना दी, और जब आप, इसमें chemical changes देखते हैं, chemical changes, तब आप वहाँ पर use करते हैं, from का, तो cheese is made dash, दूद से cheese बना है, तो यह chemical racinic प्रक्रिया है, तो क्या उसकरोगे, from का, cheese is made from milk, दोने चीज़ें आपको याद रखनी हैं, राइट? Next, अगला question, बताई भाई साब, क्या answer रूख आपके इस question का? हाँ जी, he deals dash garments, और he deals dash you, अब deal के साथ, दो तरह से preposition यूज़ करनी है, एक करनी है मेरे भाई, deal के साथ, आप यूज़ करेंगे in, और एक deal के साथ, आप लोगो यूज़ करोगे with, deal in और deal with, जब आप कोई व्यपार की deal करते हैं, business, व्यपार की deal करते हैं, तब in लगाते हैं, और जब आप किसी person से, someone, किसी व्यक्ति से deal करते हैं, तब आप वहाँ पर use करते हैं with, तो he deal dash garments, वो व्यपार की deal है, तो he deals in garments, और क्योंकि व्यक्ति की बात की गई है, तो क्या लगाओगे with लगात हो गया, next, amophobians differ dash reptiles, you can depend dash me. आप से कह रहा है, amophobians differ dash reptiles, you can depend dash me. differ के साथ, differ के साथ, yes, differ from, बहुत बढ़िया, differ के साथ क्या use करते हैं from का, इसका मतलब क्या होता है, जो amophobians है, वो भिन है, वो भैचर, है ना, किसे reptiles है, जो रेंगते हैं, रेंगने वाले जो है, differ from, you can, depend on, depend on के साथ, depend on का use करते हैं, इसका मतलब क्या होता, निर्भर होना, depend on, निर्भर होना, you cannot depend upon me, या on या upon, तो मेरे उपर depend नहीं हो सकते, ठीक है, on का यहाँ पर use करता है, next one, अगला, बहुत बढ़िया, injurious के साथ, क्या use करता है, मेरे दोस्त, two का use करता है, injurious to, smoking is injurious to health, यानि की, हानी कारक है, नुकसान दायक है, smoking जो है, नुकसान दायक, नुकसान दायक, हानी कारक है, he died dash cancer, वह cancer से मर गया, अब डाई के साथ क्या क्या प्रिपोशन यूज़ करते हैं, देख लीज़े, डाई के साथ, बच्चों आपका off आता है, डाई के साथ आपका in आता है, डाई के साथ आपका from भी आता है, disease, बिमारी के लिए, disease ही लिख लो, बिमारी, जब disease की हिंदी तो जानती होगे यार, बिमारी के लिए यूज़ करते है, in hardness, hardness का मतलब क्या होता है, कारेकाल, ठीक है, और रोम का बात है, जब कोई reason होता है, जब कोई कारण होता है, जब कोई इंसान भूग से मर गया, प्यास से मर गया, किसी reason से मरा है, ठीक है, तो अब आप यहां ध्यान से देखो, तो बिमारी की बात है, तो क्या लगा होगे, ओफ लगात होगे, वो भी साथ में नोट कर लेना, मतलब, ज़रूरी है, प्रॉम कैंसर नहीं होता है, डाइड ओफ कैंसर होता है, डिसीज के साथ ओफ लगाते हो, ज़रू, नेक्स्ट, तो देखो, भूख है न, तो क्या लगा होगे, फ्रॉम, इन स्पाइट, डिस्पाइट के साथ, याद रखना, डिस्पाइट के साथ कोई प्रेपजीशन नहीं आती, लेकिन डिस्पाइट इकोल्स टू होता है, इन स्पाइट ओफ, इन स्पाइट ओफ, इसका मतलब होता है के बावजूद के बावजूद इन स्पाइट ओफ हार्ड इन स्पाइट ओफ वर्किंग हार्ड ही फेल कडिन परिश्टरूम के बावजूद भी वो क्या हो गया? फेल हो गया ठीक है? हूँ नेक्स्ट अगला हमारे साबने कुश्टन है अंसर करें बताओ यस ही डाइड कारे काल के दुरान मर गया इन ठीक है? he could not successful despite के साथ कोई preparation नहीं आती तो no preposition यहाँ पर जब भी despite आएगा तो आपको ओप्शन में देगा no preposition no preposition यानि कोई भी preposition आपको use नहीं करनी है ठीक है? या फिर वो क्या काम करता है? error में देतेगा ऐसे despite के साथ off लगा कर देतेगा ऐसे error बना सकता है तो off रही लगेगा ये पक्की बात है बहुत important question है despite वला ठीक है next we are waiting बताओ चलो we are waiting dash the result येस दो चीज़े हैं ये सभी आपको मैंने बता है अवेट अवेट के साथ तो preposition नहीं लगाते अवेट इकोल्स टू होता है वेट फॉर मतलब की इंतजार करना इंतजार करना तो वेट के साथ और आता है और अवेट के साथ कोई preposition नहीं आते ठीक है next I cannot part dash my parents the miserly merchant could not part dash his money next यह अजिए वो अपर प्रेंग जो आफ एंगा सीजय के राजा है, जरी में के अजय है, जरी में जरी प्रेंगे रड़ा सेट्सक्रा अर्माल के लाज़ है, झाल के लिए यह ‏ अजय है, अगर आप किसी व्यक्ति से अलग हो रहे हो तो from और अगर आप किसी वस्तू से अलग हो रहे हैं तो with इसका मतलब होता है से अलग होना से दूर होना या अलग होना अब कहा रहा है I cannot part मैं अपने पेरेंट से दूर नहीं हो सकता तो from और मैं यह कहा रहा है कि जो माईजरली मर्चेंट है वो अपने पैसे से दूर नहीं हो सकता उससे अलग नहीं हो सकता तो यहाँ पर क्या लगा होगे with क्योंकि पैसो की बात है यहाँ person की बात है difference न बता दिया example बता दिया लिख लो देखो हमें आता है answer नहीं आता वो अलग भी है देखो दो दो चीज़े हैं आप कभी भी team motivate मत होना मालों आपसे 10 कुशन गलत होगे लगाता है तो दरने के आवशकता थोड़ी ना है यह तो अच्छी बात है दो चीज़े हैं या तो तुम्हें कुशन आता होगा या नहीं आता होगा अब देखो तुम कहोगे सर वा आपकी बाते तो कमाल की रहती है सच बता रहा हूँ कैसे यह बहुत positive बात करने वाला हूँ मैं अगर आपसे कुशन सही होगा मैं class की बात कर रहा हूँ अगर आपसे कुशन गलत होगा या तो सही होगा या गलत होगा अगर तुम से कुशन सही हो जाए तो क्या करना है येस येस मतलब वा बहुत बढ़िया कुशन मेरे सही हो गया येस और अगर कुशन तुम से गलत हो जाए तो भी करना है येस वा भई वा मजा आ गया अब तो कुछ नया सीखने को मिला है अगर यही question पेपर में आ जाता और फिर मैं वहाँ पर गलत कर देता तो गड़ बड़ो जाती मगर class में ही हमारा सही हो गया अब मैं गलत करके आऊंगा नी तो यानि की दोनों ही situation में positive रहना है ठीक है? हाँ आनंद जी बहुत बड़िया गलत हुआ तो सीखो ठीक है ना? बहुत शानदार ठीक है? तो demotivate नहीं होना खुश होना है यह मज़ा आ गया आप तो कुस नया सीखने को मिला तो जब question गलत कब होगा जब तुमने वो पढ़ानी होगा यानि कि अब तुमने नहीं सीख रहे हो राइट? चौड़ा he said dash me दो चीटे हैं दो option देता हूँ है आप लोग को इसके लिए एक तो हमारा है beside और एक है हमारा besides दो आने हैं इस में से अब मुझे बताओ इस में क्या आना है? चलो अगला हमारे सामने हैं कह रहा है he said me as the seat next to mine was vacant कह रहा है वो मेरे साथ हाके बैठ गया क्योंकि मेरे सागले seat खा ली थी dash भी गगा coward वो card होने के अलावा fickle minded भी है यानिकि चंचल भी है चंचल भी है तो आप दोको beside का मतलब होता है beside का मतलब होता है साथ में बगल में और besides का मतलब होता है के अलावा के अलावा के साथ-साथ के अलावा अब तो कोई यहाँ क्या करोगे फिर आप तो यहाँ क्या करोगे बिसाइट्स के कायर होने के अलावा वो फिकल माइड़ भी है ठीक है रहे न बहुत सुन्दर बहुत सुन्दर next I can cope I can cope dash my problem there is no cooperation dash the students of our class बताओ next आपके सामने बताओ yes cope up नहीं होता बहुत सारे लोग cope up कर देते cope के साथ with का यूज़ करते इसका मतलब होता है सामना करना सामना करना I can cope my problems मैं अपनी problem का सामना कर सकता ह। there is no cooperation among क्योंकि बच्चो किसकी बात है किसकी बात है यह किसकी बात की गई आप लोगों से cooperation among the there is no cooperation among the students of our class अमंग के बारे में हम लोग बात यहां से कर रहे हैं राइट सातुरों की बात है अगर दो होते तो between लगा देते next अगला question the architect entered dash an agreement और यह my watch is superior की जगा पर superior कर लो यार यह superior गलत लिखा हुआ है इसकी जगा पर superior कर लो आप superior ठीक है बताओ एंटर के साथ आप preposition into the use नहीं करते मगर एक situation है जहां कर सकते हो जहां समझोता हो रहा हो जहां agreement हो रहा हो अगर agreement हो रहा है तो आप into का यूज़ कर सकते हो ठीक है तो enter into enter into और superior के साथ two ंआज़िए चाओ क्ड़िए पू़िए 1 तो झाल झाल यह तो वही हो गया different from from का भी हो कहीं कहीं पर to भी दोनों ही सही खही जाता है इसके लिए I agree अब agree के साथ agree के साथ with का यूज करते हो agree के साथ आप to का भी यूज करते हो agree with person होता है अगर आप किसी व्यक्ति से agree हैं सहमत है सहमत ठीक है और to का करता है जब आप किसी के opinion से किसी की विचारों से सहमत होता है opinion ठीक है तो अब person की बात है न बेटा तो क्या लगाओगे with लगा दोगे ठीक है बिल्कुल बिल्कुल next I agree dash your opinion I agree dash अब जोगो agree के साथ opinion आ गया बताओ क्या करोगे हाँ I agree dash your opinion बताओ I agree dash your opinion अब जोगो opinion आ गया तो to लगाना है अब आजाओ noe के साथ annoyed noe के साथ आप यूज करते हैं with का और noe के साथ आता है आपका at इसी तरीके से आपका angry भी होता है angry के साथ भी आप with का यूज करते हो और angry के साथ भी आप at का यूज करते हो angry with और angry at angry with someone और angry at something किसी से किसी की चीज से कोई किसी के विभार से गुस्ता हो जाना और नराज होना भी same concept होता है अभी example आएंगे आप जैसे यहां पर person है with person तो यहां पर आपको या लगाना पड़ेगा क्या लगाओगे with लगादोगे ठीक है next we must avail ourselves dash the opportunity angry नीचे angry आगया उपर avail आगया अब बताओ next जितने भी बच्चे सेशन में हैं चैनल को subscribe जरूर कर दीजगा मेरे दोस सारे बच्चे चैनल को subscribe जरूर कर देंगे बताओ चलो अगर मैं आपसे बात करूँ we must avail ourselves avail के साथ आप preposition यूज करते हैं of avail of जिसका मतलब होता है love उठाना love उठाना तो we must avail of the opportunity of का यूज करेंगे angry के साथ she was angry with क्या लगाओगे आप with का यूज करोगे angry with she was angry with her children क्या लगाओगे क्या लगाओगे आप यहां पर with लगाओगे यूज की person के लिए with का यूज करते हैं ठीक है आगे बढ़ता है next question she was angry dash is callousness callousness का मतलब था कथोर था झाल देखो एंग्री के ठोड़ता की बात करती तो एट लगाना अभी बताया था अड़ेप्ट का मतलब होता है कि फिशिस जो होती है वो पानी के अनुकोल होती है अड़ेप्ट के साथ आप क्या यूज़ करते हैं टू अड़ेप्ट टू ठीक है अगला एटेसेंट और एंटीडोट तो आपके सामने कुश्चन है चलो बहुत बड़े देखो एटेसेंट के साथ आता है आपका टू जिसका मतलब क्या होता है बगल में होना के साथ के बगल में तो वो क्या कह रहा है कि उसका जो बंगलो है वो मेरे एक बंगलो के बगल में है साथ में है एंटीडोट ये जो सीरम ही जो दवाई है वो स्नेक के पोईजन का नाशक है antidote के साथ क्या यूज़ करता है two antidote two ठीक है the serum is antidote two snake poison next double century होने वाली है मेरे दोस्तों double century ये double word कौन सा noun है मेरे भाई double तो हमारा adjective होता है noun कौन क्या रहा है bingo double triple adjective है बटा है I apologize dash you dash my mistake I apologize अब दो को भई तारे बच्चे धिहान देंगे यहाँ पर हमारे सामने word है I apologize apologize के साथ I apologize dash you तो देखो भई apologize dash you dash my mistake for my mistake अब आप बहुत ध्यान से समझना यह आप से क्या कह रहा है कि I apologize dash you dash my mistake अब दो चीज़े हैं हमारे सामने apologize to someone for something पास समझना इसका मतलब क्या हो गया कि apologize कर रहे हैं सामने वालिज से कर रहे हैं यह बात को समझें I apologize dash you आप जिससे शमा मांग रहे हैं पास इसका मतलब शमा मांगना तो शमा किससे मांग रहे हैं परसन से तो बेटा टू लागाना है और जिस चीज के लिए मांग रहे हो वहाँ पर फोर यही सेम चीज आपको answerable के साथ करनी है यही सेम चीज answerable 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 का मतलब क्या होता है जवाब दे होना जवाब दे होना ठीक है तो मैंने दोनों इससार लिख दिये था कि दुबारा महनेत ना करनी पड़े और आपका एक इबार में बात किलिर हो जाए appetite का मतलब होता है की भूक होना किसी चीज की भूक होना तो यह कह रहा है कि मेरे को मीटे की कोई भी भूक नहीं है for का use करते है राइट चलो ठीक है next we were not apprised his demise next question आपके सामने बालो we were not apprised we were not apprised apprised के साथ हम लोग use करते है off apprised के साथ use किया जाता है off जिसका मतलब होता है सूचित करना सूचित करना हमें उसकी मेर्ट्वी के बारे में inform नहीं किया गया सूचित नहीं किया गया हम उसकी मत्त्यू के बारे में हमें उसकी जानगारी नहीं थी, खबर नहीं थी astonish के साथ use करते हो add जिसका मतलब होता है आशर्य चकित होना एक तो हिंदी लिखने में बड़ी दिक्कत हो जाती है आशर्य चकित होना कहीं कोई मात्रा यहां रागे बीचे हो तो adjust कर लेना ठीके तो इसलिए आपकी सुविधा के लिख देता हूं मैं add आता बिटा, with नहीं आता बाबू कौन है with लगा रहा है नहीं अगर आप लोगों को दो चीज़े मैं बता रहा हूं अगर आपको प्रेक्टिस करनी है आगे किसी ओर एक्जाम के लिए आगे आप मेरे से जुटना चाहता है आपको लगा कि यह सर बहुत अच्छा बढ़ा रहा है हम इनको इनकी आगे की क्लास चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो मैं दो सेशन लेता हूं एक हो रहा है सुबह साथ बजे वकैब का वकैब मन्तन एनिमेशन के साथ एनिमेशन से बढ़ाता हूं इस क्लास में और तूसरा शाम को पांच बजे इंग्लिश का एक प्रेक्टिस सेट इंग्लिश का प्रेक्टिस सेट जिसमें टॉपिक बाइज से लेंगे हैं हम लोग तो आप सारे बच्चे ध्यान रखना ये दोनों क्लास जुड़ता ना बार बार मत पूछना कि सर कौन सी क्लास करें कौन सी ना करें इसी चैनल पर कल सुबह की क्लास साथ बजे की क्लास और शाम की पांच बजे की क्लास ठीक है बिटा दोनों जी आपको मैंने बता लिए आम अवर्स डाश स्मोकिंग नेक्स्ट अवर्स के साथ भी बिटा तू का यूज करते हो इसका मतलब क्या होता है नफरत होना घरना होना मुझे स्मोकिंग से नफरत है एक्सीड के साथ भी टू यूज करते हो अधा मैनेजमेंट डिड नोट एक्सीड मानना स्युकार करना वर्कर्स की डिमांड को नहीं माना किसने मैनेजमेंट नेक्स्ट अधा यह I am acquainted acquainted के साथ क्या यूज करते हो बेटा with I am acquainted मैं परिचित हूँ मैं परिचित हूँ दिल्ली के सभी प्लेसिस से परिचित होना अबाइड के साथ हम लोग यूज करते हैं अबाइड बाइड बाइड का मतलब होता है पिटा पालन करना पालन करना यह ना we must abide by the rules of college ठीक है next अगला we must comply dash the rules rules of the college जैसे आपका अबाइड था वैसे आपका यह है अब बताओ we must comply dash the rules आप देखो comply के साथ क्या यूज करते हो आप with का यूज करते हो है ना abide by और comply with दोनों का मतलब क्या होता है पालन करना पालन करना we are answerable अब यह वह वाला हो गया यह हाँ we are answerable to God for all our deeds deeds का मतलब होता है कर्म हम भगवान के प्रती हम भगवान के प्रती answerable है we are answerable to God for all our deeds हम अपने भगवान के प्रती जवाब देए हैं हमारे सारे कर्मों के कर्म लिखते हैं मैंने कर्म लिखना था मैं कहते हैं हिंदी में तोड़े सी दिक्कत आ जाते हैं मुझे कर्म अब ठीक है ना ठीक है भाई कर्म नोट हो गया next अगला बदो बेरिफिट बेरिफिट के साथ ओफ का यूज करते हो जिसका मतलब क्या होता है वंचित होना हम सारे अधिकारों से पैस्टों का यूज करते हो अपान का यूज करते हो अपान हम ठीक है कि जो रानी है उन्होंने लिटल आफ नाइटूट एक उपादी है जिससे उसको नवाजा गया है तो बैस्टो का मतलब होता है नवाजना किसी को कोई उपहार से सम्मानित करना नवाजना राइट तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा मतलब इसका मीनिंग हो जाएगा ओके अगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला कोईशन अगला कोईशन बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया रोहन मेरिड सीमा ठीक है रोहन मेरिड सीमा अब अधाईए यहाँ पर आपके सामने है कि हमें तुरंट बेइमान किलर की सेवाओं से मुक्त होना चाहिए तो डिस्पेंस का मतलब क्या होता वी मस्ट इमिडिटली डिस्पेंस विद मतलब की छुटकारा पहना चुटकारे के लिए यूज करते है छुटकारा पहना डिस्पेंस विद्द सर्विस ओफ डिस्वनेश्ट किलर राम मेरिड यह सेकिड़ राम नहीं रूहन है रूहन मेरिड सीमा बताओ क्या आंसर करेंगे सेकिंड वाले गा बिलकुल ले सकते हो वाले बैच्चे इस क्लास को ले सकते हो अच्छा रोहन मेरिड सीमा अब देखो भई मेरे दोस्त बहुत सारी किताबों में ये लिखा रहता है कि लड़के ने लड़की से शादी करी विद लगा दो लड़की ने लड़के से कर ली तो तू लगा दो इस तरीके से मगर ये तोटल ये जो कॉंसेट है वो टोटली रोंग है क्यों? क्योंकि ऐसा कॉंसेट होता नही कॉंसेट क्या कहता है? कि अगर आपका सेंटेंस एक्टिववòng 1 में है एक्टिव वैम में है तो मेरिड के साथ कोई भी प्रपोजिचन नहीं लगाते अगर आपका पैस्तिम में है तो आप यहाँ पर क्या करते हो टू लगाते हो तो यहाँ यह एक्टिम है ना तो नो प्रेपोजिशन इस यूज़्ट कोई प्रेपोजिशन नहीं आने की नेक्स्ट आप दो को यह है यह बताओ हां बिल्कुल बिल्कुल दोगों अब यह पैस्ति वो इसमें आगे ना तो टू लगाएंगे आप दिस क्लाइमेट है वो कंडिूसिव है स्वास्ट के लिए कंडिूसिव के साथ क्या यूज़्ट करते हैं टू अनुकूल होना प्वास्त के लिए अनुकूल है यह जो क्लाइमेट है प्वास्त के लिए अनुकूल है टू कंडिूसिव के साथ किसका यूज़्टơ चा यूज़्ट करते है पेट्टया टू का यूज़्ट रेवार्ड अगला कूश्ट He is entitled to मतलब कि वो इस अवार्ट के लिए बिलकुल उप्युक्त है उप्युक्त होना उप्युक्त होना योग्य होना ठीक है prefer के साथ तो to आता ही है यह तो आप लोगो रटा हुआ है तो दोनों में आपका to आएगा Yes, very nice Next Exception There is no exception Dash this rule इस rule का कोई भी exception नहीं है बोलिये There is no exception to this rule क्या लगाओ गया आप यहाँ To लगाओ गया इस rule का कोई भी exception नहीं है To There is no exception to this rule ठीक है अपवाद हो ना अपवाद Instead insist किसी चीच के उपर जोर देना Insist के साथ क्या यूज करते हो On का जोर देना He insists on going abroad अगला Indifferent or suspicious बदाए नेक्स्ट Great men are indifferent to pleasure and pain Indifferent का मतलब होता अदासीन होना जो महान आदमी होता है ना उनको सुख और दुख से कोई मतलब नहीं होता अदासीन होता है सुख आये तो भी neutral हैं दुख आये तो भी neutral हैं Suspices के साथ यूज करते हैं मैं संदिक्द हूँ, मैं संदिक्द हूँ, doubt में हूँ, doubtful हूँ, क्या, कुछ illegal activities को लेकर, doubt, ठीक है, next, जंक food is deficient-vitamins, deficient के साथ हम लोग use करते हैं, in का, deficient in, मतलब कमी होना, कमी होना, जो junk food है, उसमें vitamins की क्या होती है, कमी होती है, he is not ashamed of, अशेम के साथ, ओफ का यूज करते है, शर्मिन्दा होना, है न, शर्मिन्दा होना, क्या यूज करते है, ओफ का, he is not ashamed of his misconduct, अगला, I could not ascend dash his proposal, I could not ascend dash his proposal, बताए, next question, I could not ascend dash his proposal, we must aim dash excellence in whatever we do, I could not ascend to his proposal, मैं उसके proposal को accept नहीं कर सका, मनलब मान नहीं सका, essence, स्विकार करना, to आता है, aim के साथ, आप लोग add का use करते है, जिसका मतलब होता है, किसी चीज का, लक्षे होना, का लक्षे होना, हाँ, बिलकुल, next, अगला, be set और preferable, दोनों के साथ बताना है, आपको answer क्या होगा, अचले ऑग कोности की कर दोनों के लित सक्षास्ड़ प्रिंटे का लक्षे होगा, मैं को से ऊत्र, बागू क कर दोना हाँ, अगला, बागू चलो चलो बहुत बढ़िया B-set क्या रहा है कि wrong doings जो wrong doings है जो गलत कर्म है गलत काम है वो B-set कर देते हैं हमारा path यानि कि भर ना B-set with के साथ भर जाना ग्रस्त कर देते हैं परिशानियों से B-set के साथ with मतलब की ग्रस्त होना भर जाना तो जो गलत काम है वो हमारा रास्ता कटनाईयों से भर देते हैं ठीक है अब preferable के साथ क्या लिग यूज़ करते हैं भीटा टू का यूज़ करते हैं प्रिफरेबल के साथ क्या यूज़ करते हैं टू का यूज़ करते हैं चलो भई चलो क्या अगला कोश्टों ही इन्वाट रास्ती है अडिक आडिक करते हैं प्रिफरेबलों प्रिफरेबू आगला कोश्टों बहुत बढ़िया अडिक्टित साथ क्या लगा आते है वेटा टू, इन्वाइट के साथ भी टू किसी को आमंत्रित करना ठीक है और एडिक्टित के साथ क्या लगाते है टू वो शराब पीने का आधी हो गया आधी होना तो मेरे भाई यहां पर आपके 200 गोशन गंपलीट होते हैं तो भाई एक बार सारे बच्चे कमेंट कर दो कैसा लग रहा है और कितने लोग ठक गए हैं कैसा लग रहा है आपको 200 कुशन 12 शतक यहां पर हम लोगों ने मार दिया है अब आप सारे बच्चों को मैं 200 कुशन के बाद कोई मोटिवेशन नी सुनाने वाला है किस्सा सुनाता हूं तुम लोगों अगर वो किस्सा आपने सुना तो आपको बहुत मजाएगा देखो यार मोटिविशन पूरे दिन तुम सुनते रहते हो मैं आया मैने तुम्हें मोटिवेट करके चलागया कोई ओर आयगा कोई तुम मोटिवेट करके चला जाएगा YouTube पे motivation सुनते रहते हो तुम भड़ीया भड़ीया बात सुनो इसका सुन करके तुम्हारा mood fresh हो जाए अब क्या है देखो तुम्हे कहानी सुनाता हूँ अंग्रेजी मोलने वाली होता क्या है कि भाई एक बार की बात है मैं अपने अपने एक कहारी सुनाता हूँ एक भड़ीया है उनकी कहानी सुनाता हूँ तो इंग्लिश बोलने का डर तो पहले भी था आज भी है और रहेगा भी जब तक इसो cover नहीं करोगे तो अब ये था एक बार क्या देख भड़ीया थे हमारे वो गाउं में गाउं की बात बता रहा हूँ स्कूल पहुंचे तो स्कूल पहुंचने के बाद वो बहुत ज़्यादा लेट हो गए क्या हो गए बहुत ज़्यादा लेट हो गए वो यह ना लेट हो जाने के बाद जैसे ही च्लास में उन्हें बोरी चलती थी लोग अपने घर से लिए बोरा ले जाते थे एक यालू अगरा के बोरे होते हैं उस टाइप के तो वह ले जाते थे उस ही को बांध के ले ले वो अब वो पहुँचे लेकर के हाथ में बोरा पड़ा हुआ है बैग बैग नहीं है जोला है तो वो लेकर पहुंचे अब जैसे लेकर के पहुंचे तो टीचर जो थे वो क्लास के अंदर वो अंग्रेजी के थे तो उन्होंने जैसी कहां कि मास्टाब आजाएं क्या रूदा अग्रेजी में बात करो अब मास्टर जी ने यह और कह दिया कि बिटा अगर अंग्रेजी नहीं बोली तो यह रा डंडा और इसी से बजाओंगा अब बड़ी दिक्कत अब अगर जो है मास्टर जी तो मारेंगे मारेंगे अगर अंग्रेजी नहीं बोली तो बोल के देखते हैं तो उनका एक फॉर्मुला था किया कि किसी ने उनको बताया था कि अगर अंग्रेजी बोल ली है तो लास्ट भे आई जी लगा दो और अंग्रेजी बोलना शुरू करतो तो उन्हो चलाएंग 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 अचानक से बारिश हुईंग कीचडिंग आईंग माई साइकलिस कीचडिंग फसिंग ना हिलिंग ना डुलिंग and I am late हुईंग और फिर तो भाई सहाब क्या मारा है मास्टर जी ने दैदना दन ले तेरे डंडा पिटिंग तो पिटिंग तो पिटिंग तो पिटिंग तो पिटिंग आरे बास समझ में तो भाईया तो थोड़ा सा अग्रेजी बोलते वक्त हर चीज में आई एंजी मत लगा देना वरना क्या हो जाएगा पिटिंग पिटिंग हो जाएगा ठीक है मेरे दोस तो congratulations to all of you हम लोगों ने 200 question को यहाँ पर complete कर लिया है तो let's move to the next one question number 201 अगला question चलो भाई next हाँ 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 आब बताओ अब यह हमारे सामने question है कह रहा है a well-balanced diet is beneficial to क्या कह रहा है आप से कि एक well-balanced diet डाइड जो है वो beneficial है स्वास्त के लिए a well-balanced diet is beneficial to health है ना lab-dayak होना क्या होता बच्चों lab-dayak होना कि एक well-balanced diet है जो lab-dayak है health के लिए क्या है lab-dayak है health के लिए a well-balanced diet is beneficial to health आगे आपके सामने है the example given by u is not relevant 2 का use करते है relevant का मनला होता है संगत होना relevant 2 ठीक है चलो note करिए अब आप देखें तो example given by u is not relevant to a well-balanced diet is beneficial 2 का भी इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन आप एक change कर लो यार इसको forward कर लो यार 2 मत करो 2 नहीं यार beneficial का 4 का use करते है इसको सही कर लो वैसे कहीं कहीं पर 4 का भी use 2 का भी use कर लेते हैं पट यहां बात कर रहा है वो आप से well-balanced diet is beneficial dash health 4 कर लो यार इसमें correction कर लो इस question में आप लो correction कर लीजे 2 नहीं बेटा 4 लगा लो आप is detrimental dash health चलो next question अगला he is endowed dash great humor और working in a carpet factory is detrimental dash अच्छा preposition चल रहा है बेटा हमारा endowed के साथ with का use करते हैं वो great humor से संपन है ठीक है working in a carpet factory is detrimental detrimental के साथ आप लोग use करते हैं 2 जिसका मतलब होता है घा तक होना carpet factory में काम करना घा तक है स्वास्त के लिए हानी कारक है या घा तक है ठीक है detrimental 2 तो यहाँ अब आप लोग इसका use करेंगे 2 का use करेंगे okay you are not eligible you are not eligible dash this post you are not eligible you are not eligible dash this post right eligible के साथ क्या use करते हैं for का use करते हैं eligible for scoff के साथ scoff at मतलब किसी का उपहास उडाना ताना मानना he scoff at the idea of indefinite strike ताना मानने के लिए use करते हैं उपहास करने के लिए use करते हैं ताना मानना किसी का मजाग उडाना at scoff at jeered at यह आते हैं आपके बर्ट देखो यह G8 भी आ गया बताओ जलो yes G8 के साथ भी पेटा क्या आता है आपका at आता है jeered at किसी का उपहास करना दाना माना tent amount का मतलब होता है to समान होना उसका जो agreement है वो tent amount है confession के ठीक है मनला उसका agreement है के बरावर है उसके confession के उसके माफी के ठीक है तो to का use करते हैं आपड next one I cannot confide in you confide का आपको meaning बताना है confide के आपको pre-position बताने है क्या use करते हैं चलो जल्दी से बताओ next आपके सामने आ चुका है yes confide के साथ आप लोग use करते हैं confide in you किसी को राज बताना या किसी पर विश्वास करना I cannot confide in you विश्वास करने के लिए sense में उसकरते हैं मैं तुम पर विश्वास नहीं कर सकता अपनी बात नहीं बता सकता the atmosphere comprises many guesses देखो comprises के साथ कोई preposition नहीं आती no preposition ध्यान रखिएगा अगर आपका sentence passive में है तो आप लगा सकते हैं off otherwise मत लगाईगा next this place is infested dash past बदाएग infest के साथ बिलकुल बिलकुल with ये जो जगे है वो भरी हुई है वो ग्रस्त है किस से pest से ठीक है तो यहाँ पर आप लोग यूज करेंगे with का next अगला question बताईए next अगला बताएगे पेटा question का answer क्या होगा हुआ अगला इस है डिरिंदग धा रित रिश्याशन के दौरान प्रिंसिपल ने प्रकाषट डाला कॉलिज लाइब्रेजी को इम्प्रिंस क्कॉइएब बताएगे with का था and था इंप्रूफ करने के लिए तो enlarge के साथ upon का यूज करता है जिसका मतलब होता है प्रकाश डालना है ना किसी चीज के उपर प्रकाश डालने के लिए यूज करते हैं तो glance sorry enlarge upon आपका right answer पर बन जाएगा बहुत बढ़िया आगे बढ़ते हैं next question की तरफ चलते हैं अगला question हमार वह बहुत जल्दी में था he was in hurry and just glance yes बढ़िये next question बढ़ो बिल्कुल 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 पिटा क्या use करेंगे आपर add का use करेंगे glass and glance at glance at का मतलब हो गया कि किसी के उपर सरसरी वह जल्दी में था through का मतलब हो गया कि उसको पूरा पूरा पढ़ना एक तरीके से through through the letter नी glance at एक नजर डाली ठीक है एक नजर डालना किसी चीज़ के उपर next nobody likes anyone to intrude dash his privacy next अगला question बहुत बढ़िया देखो मैं आपको डाउट क्लियर कर देता हूं intrude and जब इंटू आप लगाओगे है ना तो जब आप on use करते हो तब आप हाँ पर privacy की बात करते हो तो इसने privacy की बात करी है इसलिए आप on के साथ जाओगे अगर room में इंटर करने की बात होती घर में दखर अंदाजी देने की बात होती तो आप यहाँ इंटू के साथ जाते कोई दिक्कत नहीं थी next अगला jump dash the conclusion अगला question next बताईए हाँ जी yes think over the matter please don't jump dash the conclusion नहरी करें इस matter पर विचार करो jump at jump के साथ क्या यूज़ करते हैं add का यूज़ करते हैं किसी चीज पर निसकर्ष पर पहुंशना jump at ठीक है option आपका b हाँ right answer हो जाएगा jump at निसकर्ष पर पहुंशना अगला the scheme of Rojgaar Yojna originated dash the prime minister the scheme of Rojgaar Yojna originated with बिल्कुल देखो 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 वेटा एक होता है in और एक होता है with विद आता है जैसे कोई विचार कोई idea आपके मन में आया है ठीक है और income कहां यूज करता है जब भी कोई चीच बर्त होते है किसी का जन्नम होता है किसी को उगाते हो आप create करते हो तो रोजगार यूजना का idea प्रहान मंतरी को सूझा विचार में आया तो यहां with आएगा partiality के साथ we must not show partiality of our relatives या two तू का यूज करेंगे partiality two ठीक है तो यह आपके लगबग प्रेपोजिशन के मैंने लगबग आपको मान के चली है असी सतर सस्य कुशन मैंने आपको कराए अब अपने next part की तरफ चलते हैं और वो part अचा भी एक और है एक और है दा हिंदुस बिलीव इन मैनी रिचुल्स त्वाड atau उफ वाड के साथ आप लोग use करते हैं और जिसका मतलब होता है बचना हिंदूस बिलीव करते हैं बहुत सारे रिचुल्स में बहुत सारे रिवाजों में तो वार्ड ओफ इवल्स यानि की बहुत सारे कहते हैं न इवल्स बुराईयों से बचने के लिए तो वार्ड ओफ का मनलता है से बचना से बचना ठीक है बई? ओफ का आप यहां पर यूज करेंगे तो पैरे दोस्तों अब आपका एक और पार्ट मैंने खतम कर दिया है जो की है प्रेपोजीशन, एड्जेक्टिव, प्रेपोजीशन, नाउन, प्रणाउन, सब्जेक्ट वर एग्रिमेंट कितने ऐसे इंपोर्टन टॉपिक जो हमने खतम करें अब हम भात करते हैं एक्टेप एसे वोईजीशन की जिसमें पहला कोशन आपके सामने आपके स्क्रेट पर ये रहा बढ़ाओ बढ़ाओ पिनिश दा गेम अब ये जो सेंटेंस है ये जो आपका सेंटेंस है पिनिश दा गेम ये आपका है पहरे बच्चो इंपेरिटिव सेंटेंस इंपेरिटिव इंपेरिटिव का आपको पैसिवोईज बनाना है और ये imperative में कौन सा है order क्या इसके पास object है हाँ है तो let plus object plus be plus verb की third form अब इस ते देखना कौन सा बन रहा है जितने बच्चों ने नहीं करा वो इससे बना कर देखो देखो अब finish the game हमारी class कब end होगी जड़ा कोई बता सकता है हाँ बताओ finish the game तो क्या बनेगा let the game be finished बहुत भड़िया option आपका c यहां right answer बन जाएगा let the game be finished चलो आगे भड़ते है next question की तरफ सही है ना let plus object plus be plus की तरफ ठीक है ठीक है ठीक है अगला question was the question answered active passive voice की question है हन जी इसका सिर्फ एक ही जवाब है और वो है प्रभू इच्छा जब तक प्रभू की इच्छा है तब तक class चलेगी time मैं नहीं देख रहा was the question answer was the question answered बदाईए अब देखो आप प्यारे बच्चों यहां पर हमें पहचानना बढ़ेगा की sentence क्या है was के साथ वर्प की third form आ रही है यानि कि यह जो sentence दे रखा है वो दे रखा है passive voice में किसमें दे रखा है passive voice में और हमें change करना है इसको तो was the question answer अब इसको active में ले जाना है आपको क्योंकि passive ही दे रखा तो active है क्योंकि question आपका ऐसा आएगा change the voice उस समय आप पदा निपाओगे क्या करना है आप लोग को practice पहले से गरने पड़ेगी हमें active से passive passive जाक्टी बनाना दोनों आना चाहिए तो ये बनाया गया होगा तो किसका बनाया होगा interrogative है तो past indefinite का interrogative बनाया गया past indefinite का interrogative है तो जब आप past indefinite का interrogative बनाओगी तो did का use करते हो न? ये गलत, ये गलत, did, did, did ता question get answer मतलब भी नहीं बनता, option b, did ते answer ता question, ठीक है? next, he will not use the computer, he will not use the computer, next आपके सामने, he will not use the computer, he will not use the computer, yes, ये हमारा future indefinite, future indefinite का जब आप passive voice बनाओगे, तो will be, और shall be, इसके साथ verb की third phone, ठीक है? ढूंड लो कहां पर है? यहां पर नहीं है, he will not use the computer, the computer will not be used by him, हाँ, बन रहा है, not be by him, ये तो गलत है, option a is the correct answer, a आपका right answer है, पर हो जाएगा, है ना? next, the student has learned the answer by heart, the student has learned the answer by heart, अब दो को बहुत simple सी बात है, ये है आपका present perfect sense, ठीक है? अब आपको इसका passive voice बनाना है, पैसिव वोई जवाब इसका बनाओगे, तो आपको याद रखना है, has, you have, के साथ बीन, वर्ब की third form, ठीक है? अब ये सक्चर ढूंड लो कहां है, was, was, is, answer, मतलब कि आप सिर्फ और सिर्फ helping वर्ब से भी question के answer कर सकते हैं, ये ही active passive voice की खास बात होती है, कि बड़ी असानी से हमें answer मिल जाता है, देख लो ना, मैंने question मी नी पड़ा, क्या है, answer, मतलब, answer नी पड़े, मैंने क्या है, सीधा helping वर्ब पकड़े और answer कर देख लो, has been के साथ बर्ब की third form, next, the old lady touched and pated the cow, धुछो रिह ऱर एक मां मैंने, जाता है, देख लो, जाइवा बार, हमें जाइख बर में पड़े दोबछ SECRET, हो peuventक्ते हैं, धुछो, जो जानी से एक हैं रिmaniAC, बगफ़े, मैंने कर दो, चैंएवाध, पहले वाले में बिटा यह तो बाबु यह हमारा वर्फ की सेगेंड फोर्म है पास इंडेफिनेट है तो इसका आपको चब चेंज करोगे तो वर्फ की थार्ड फोर्म आएगी पैसिव में तो यहां है ऐसा नहीं है यहां है ऐसा नहीं है यहां है मगर प्रेटिट गायब कर दिया तो यह गलत हो गया तो ऑप्शन सी इसा करेक्ट आपस राइट बहुत बढ़िया क्या हो गया बहुत अच्छी बात है तो बहुत सारे बच्चे वापस लोट के आ रहे हैं अभी मैं देख रहा था कि कुछ बच कि अरे तो तुम्हें भूग लग रही है तो मम्मी पापा से गया तो कि खाना दे जाएं है अब यूगी करवा चोहत कवरत थोड़ना रख रखा है तुमने मेरे लिए कि मैं आउंगा और तुम्हें पानी पिलाऊंगा आतों से लो जी मेरी जान मेरे बच्चो खाना जो है पानी पीलो बार बार बोल रहे है भूग लग रही है भूग लग रही है आ जाओं है क्यों वहीं आनंद एक काम कर पेटा जहां बैठा है वहाँ चलनी ले ले मुझे देख ले वरत तोड़ ले तुम मेरे साथ है इतनी देर होगी सर भ यार कैसी बात करते हो है भई तब वर्च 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 गिवन तो वर्च वर्च के साथ वर्च की थर्ड फॉर्म ने रखी है अब है मैं अब क्या करना है भई इसको चेंज करना है एक्टिव में तो एक्टिव में चेंज करना है तो किसका होगा पास इंडेफिनिट वर् ठीक है चलो चलो बहुत बढ़िया option A is the correct answer next kakai is bitter when it is tasted ये भी बढ़िया कुश्चन है ये quasi-passive का है चलो बहुत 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 बढ़िया अब ककाई is bitter when it is tasted ये आपका क्या दे रखका है मेरे दोस्त पहरे बच्चों अगर आप इस कुश्चन को ध्यान दोगे तो आपको एक बात यहां समझ में आ जाएगी कि यह आपका क्वासी पैसिफ है, अब क्वासी पैसिफ का आपको change करना है, किस फॉर्म में change करना है, active में ले जाना है, तो यह आप हमेशा present indefinite में बनाते हैं, काकायो टेस्ट बिटर जैसे अगर मैं आपको एक कुश्चन दूँ तो आप लोग बना कर दिखाना कि शुगर टेस्ट शुगर टेस्ट स्वीट इसका बना कर दिखाऊ आप सारे बच्चे जल्दी से शुगर इस स्वीट वैर इस टेस्ट बहुत अच्छे शुगर इस स्वीट वैन इस टेस्ट वर्क की थर्ड फॉर्म यस गुट नेक्स वेर डू यू कीप दा करेंट मेगजीन वेर डू यू कीप दा करेंट मेगजीन बताओ नेक्स कुश्चन हमारे सामने हंजी ओके दोगो वेर डू यू कीप दा करेंट मेगजीन अब दोगो आप ध्यान से सुनना यह सेंटेंस कुन सा है आपका यह इंडेफिनिट है इंटेरोगेटिव डबल डबल इंटेरोगेटिव तो बेटा वर तो नहीं आएगा हेव नहीं आएगा या तो यही वेर आर दा करेंट मेगजीन बींग बींग नहीं लगाते बींग तो जब लगातो जब अपका गोंटेनियुस होता जाना होगा वहां पर पीडियएफ नोट्स वाले सेक्शन में जाना होगा और वहां मैरतन के नाम से एक फोल्डर मना होगा Air Force Navy Marathon के नाम से वहाँ पर आप ढूंड करके इस PDF को देख लेंगे ये PDF आपको रात को बारा बजे तक मिल जाएगा ठीक है? The room has been clean by Jill अब तोको has have के साथ been work की third form यानि की passive active में ले जाओ किसका active होगा? present perfect का क्या ये present perfect है नहीं क्या ये है नहीं? क्या ये है नहीं? ये है answer next अगला है Do you know her? Do you know her? अब ये indefinite है ना? इसका interrogative में आपको passive voice बनाना है तो क्या होता है? जब आप present definite tense को passive voice बनाते हो is mr के साथ verb की third form अब क्योंकि interrogative में तो is पहले आजाएगा लो एक बार में answer कौन है जो c बता रहा है? बेटा जी एक चीज़ याद रखना do और does का use आप active में करते हो passive voice में is mr हो जाता है helping word of is mr use करते हो ठीक है? बी right answer होगा वो कहाँ बिटा साथ बजे होती है सुबह साथ बजे सुबह साथ बजे हो कहा है मनतना सभी को पता है बई कल आपकी time आपको बजलना नहीं है वोई time है आपका सुबह साथ बजे गई है साथ बजे गई रहेगा ठीक है? ठीक है ठीक है सुबह साथ बजे गई है रूफ वस रपेर बाई जॉन रूफ वस रपेर बाई जॉन जॉन रपेर दा रूफ ऑप्शन आपका भी हाँ राइट अंसर हो जाएगा हाँ वो जो है वापस से time साथ बजे गई है और discuss हो गया है team के साथ सुबह साथ बजे ही चलेगी class आपके ठीक है वोई time है हमारा तू बोईज वर हेल्पिंग आ ब्लाइंड मैन तू बोईज वर हेल्पिंग आ ब्लाइंड मैन बतो तू बोईज वर हेल्पिंग आ ब्लाइंड मैन तो यह चलता है आपका वोउज और वर के साथ बींग और वर्प की थर्ड फॉर्म ठीक है यह बात आपको समझ में आ रही है वोउज वर के साथ बींग वर्पिंग आ ब्लाइंड मैन तो गाईज अगर आप ध्यान से देखें तो हमें यही चीज तो ढूड़नी है है ना तो यह कहाँ है यहाँ नहीं है यहाँ नहीं है यहाँ इस देदिया नहीं है यहाँ है आज़सर चुटकियों में गेम खतम चुटकियों में आरी बस ना इनमें अच्छा मैंने का चुटकियों में नेट कतम कह रहा मेरा नेट मैंने का चुटकियों में गेम खतम, यह कह रहा मेरे नेट खतम, नेट रिचार्ज करो बेटा, तुरंट चल ली से, 14, 15, 20 रुपे वाला रिचार्ज ओर करा लो, है बई, यह तो राइमिंग मना दी तुमने, मैंने का चुटकियों में गेम खतम, कह रहा चुटकियों में नेट खतम, वावी वाव, मोई मोई कर दिया तुने तो, है, ही हैस रेज़न इंपॉर्डन कुश्चन, ही हैस रेज़न इंपॉर्डन कुश्चन, अब देखो भई, यहाँ पर अगर आप ध्यान दोगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे तरह ध्यान से, तो हैस रेज़न के साथ वर्व की थर्ड फॉर्म, अरे भाई छोड़ो, हैस रेज़न के साथ वर्व की थर्ड फॉर्म, पैसे वोईज दनाना है, हैस रेज़न के साथ बीन वर्व की थर्ड फॉर्म, passive voice में, कहां है, ये रहा answer, क्या यहां है नहीं, क्या यहां है नहीं option C में है C right answer हो गया, आगे बढ़ते हैं next पुरन तांसर आना चाहिए, प्रिजेंट कॉंटिनियस का टेंस है B हाँ देखो देखो, बिटा बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे देखो, आप लोग बहुत अच्छा answer किया are you not revising your lesson तो your lesson आयागा न, उट करके पूरा are your lesson not being revised by you बहुत बढ़िया, option B is the correct answer ठीक है, बहुत अच्छे वर्प की third form, बहुत सुंदर next, अगला बेटा, पूरा तो explain कर रहा हूँ यह बाद लिए अजबत को, कि explain कर दो पूरा पूरा explain कर रहा हूँ, तुम class के बीच में आओगे, तो फिर कैसे समय में आएगा यह सारे जो कुशन बता चुका हूँ, आपके continuous के सारे structure बता है कोई भी नया structure आ रहा है, वो बता रहा हूँ अब यह भी आपको मैं बता चुका हूँ विल मोटिन बी हेल्प बाई अस अब यह, विल यह शेल के साथ बी वर्प की third form ने रखिया इसका मैं active voice ले जाना है, तो कैसे ले जाएंगे वी शेल हेल्प, शेल के साथ हेल्प आता है नहीं आता शेल मोटिन बी हेल्प, नो शेल भी हेल्प, अब फिर जोगो जब अब active में ले जा रहे हो तो बी थोड़ी ना आएगा मेरे भाई, option B is the correct answer ठीक है next, अगला one must keep one's promises one must keep one's promises हाँ तो फिर तो आपको समझ में आ गया हो गई है है ना बीटा one must keep one's promises बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है, अब देखो, जब भी model verb आती है जैसे यह आगे model verb, तो model verb का जब आप passive voice बनाते हो तो model verb model verb plus B, plus verb की third form ठीक है, अब आप चेक कर लो, यहाँ इस structure कहाँ दे रखा है ऐसा के वल यहाँ दे रखा है, option B ठीक है ओके आगे भर जाता है, next की दरफ चलते है, अगला they have cut all the telephone wires they have cut all the telephone wires आपने प्योस, झाभे आप जघेशड़ोग से इसो थाज एछ दो झाई आपे एल द। यहाँ भर भ ट वलीज्योस, म्हेंगे वलीजोस, म्हें जपके का फज्योस, M foresee ofas उत झापी का ब्युझ अव्य appropriately, ऑलक उतने हैं झाए अड़ाई भीis and Arkansas"! they have cut all the telephone wires all the telephone wires क्या होगा बिटा they have cut all the telephone wires have been बिल्कुल सही जवाब option C is the correct answer बहुत बढ़िया has have रखा है ना तो जब change करेंगे तो क्या बन जागा has have been plus work की third form आगे बढ़ जाता है next अगला question next they have spotted me in the crowd ये word की जगा पर crowd कर लो यार है ना crowd C-R-O-W-D तो तो को has have के साथ work की third form ये आपका active voice में दे रखा है change करना है passive में तो been लगना है been लगना है यहाँ पर आपका I have been spotted option D is the correct answer yes कितना असान है दोखो आपको has have का structure मैंने बता दिया आप मैं आपको direct answer बता रहा हूँ क्योंकि हम लोग ये इसको discuss कर चुके धान रखेगा कोई भी नया structure आएगा मैं तुरंद दिख कर बताऊंगा next we saw you and him अब दोखो ये भी discuss कर चुके कर चुके न past indefinite का passive voice कैसे मना होगे was for के साथ भर की third form answer कर दो बहुत सुंतर यार क्या बात है यार मिझे तो इस बात की खुशी हो रही है कि हमारी जब भी अक्सर मां देखता हूँ कि भी जैसे भी बच्चे कम हो जाते हैं अब बच्चे वापस से भढ़ना शुरू हो रहे हैं मतलब की बच्चे खाना खाकर वापस लोट रहे हैं अरे वाँ दिल जीत लिया यार तुम लोगों ने तो फिर से मोटिविशन आ गया भी बहुत सुन्दर बात बहुत भढ़िया बात शावाश गुड वेरे नाइस वी सौ यू एंड हिम अगर आप ध्यान से देखोगे तो भई सेकिंड फॉर्म आ रही है चेंज करोगे तो वाश भर की साथ भर की थर्ट फॉर्म ये इस कोश्चन में एक बात बहुत बेड़े लगी मिदे यह तो खैर आपने हटाई दिया यहाँ पर ओडर और प्रणाउन भी दे दिया उसने टू थी वन भी लगाना है आपको टू थी वन देखो यहाँ पर थी और टू थी और टू थी तो होता नहीं होडर तू थी होता है तो इसलिए आपका ए राइट आंसर होगा यह डी कौन कर रहा भी नेक्स्ट टॉम पेंटिट दा एंटाइर हाउस एंटाइर हाउस देखो एंटाइर हाउस यहाँ भी है यहाँ भी है यह तो देखो होंगे ही नहीं अब देखो एंटाइर हाउस सिंगुलर है तो सिंगुलर वर्ब आईगी एंटाइर हाउस वास ओप्शन ए इस दा करेक्ट आंसर Option A is the correct answer ध्यान रखेगा बस एक चीज में आपसे बोलूँगा कि जब हमारी class end हो जाएगी हर एक बच्चा जिसने इस class को अटेंड करा है एक comment धरूर करके जाना ये सोच लेना कि हमारी teacher हमारे लिए कितनी महनत करते है और सिर्फ आपसे एक चीज मांगी है गुरू दक्षणा में मेरे दोस्त इस class का feedback जरूर दीजेगा after this class इस class के बाद चेक है कि class से आपको क्या फायदा हुआ कैसा लगा आपको क्या experience रहा आपका इस class से बस इतनी चीज मांगी है और मुझे लगता है कि मेरे घंटों की महनत जो class में हुई है और उससे भी ज़्यादा double-trouble महनत जो मैंने इस questions को बना कर पढ़ कर समझ कर आपको समझाने की कुशिश करी है तो घंटों की महनत अगर ये class 5 घंटे गी है तो समझ जाएगा कि तीचर ने इस पर 20 घंटे गाम किया है है ना और हम अपने 20 घंटा को दो मिनट से अगर हम देखें तो तीचर ने महनत करी 20 घंटे की आपने तो करी करी 20 घंटे मगर हमने रिवर्ट क्या करा उसको दो मिनट लगेंगे class के बाद एक comment करने के लिए जरूर करिए अब ग्रेंड माइस निटिंग निटिंग का मतलब होता बुनना तो ग्रेंड माइस निटिंग दा स्विटर अब यह हमारा अगर आप सिंटेंस देखेंगे तो इसमार के साथ आइन जी भॉम दे रखिए present continuous है अब यह structure मैं आपको बताता हूँ present continuous present continuous का जब आप passive voice बनाते हो तो is mr plus being plus verb की third form यह होता है ठीक है अगर आप चेक करोगे तो यह knitted आ रहा है यहाँ was दे दिया दिया तो है मगर गलत दिया है क्योंकि was थोड़े नप्रेजेंट का structure है यह right answer ओके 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 ठीक है ठीक है ठीक है next यह तो repeat हो गया 240 241 मोहित वोज वीविंग दा बसकेट मोहित वोज वीविंग दा अब दोको यह pass continuous आ गया तो क्या होगा was वीविंग वर्प की third form option d is the correct answer देखते ही उड़ा दो next was the story written by you was the story written by you तो did you write the story option आपका 3 जो है वो right answer हो जाएगा ठीक है next open दा विंडो open दा विंडो है ना imperative जो पहला किया था let से बनाना है let plus object plus be plus verb की third form तो let object be verb की third form बिलकुल सही structure है d आप लोगों ने सही answer किया है आगे they must now deal with these problem तो must के साथ B वर की third form यूज़ करनी है तो must के साथ यहां R दे रखा है गलत must के साथ third form नहीं है must के साथ third form नहीं है must के साथ third form है B है option A is the correct answer next I was recommended another doctor somebody recommended me another doctor बिलकुल सही जवाब option C is the correct answer no no somebody recommended another doctor somebody recommended me मुझे another doctor option C yes next I have made all the reservations yes all the reservation have been simple है as I have के साथ दोर की third form option यह correct answer हो जाएगा next who did this who did this अब who change होता है आपका by whom में who किसमें change होता है आपका by whom में change हो जाता है yes तो बिलकुल सही जवाब who simple है यह तो बहुत असान था by whom में आपका हो जाएगा next रमेश बाइस आप बुक रमेश बाइस आप बुक सबसे पहले important topic करा देता हूँ आपका time intense यूँकि time intense बहुत important topic है आपका तो अभी मैं narration के 30 question बाद में कराऊंगा पहले आपको time intense के question करा देता हूँ error के ताकि आपका mood fluctuate हो सागे क्योंकि बहुत लंबे-लंबे question अब लोगों ने करे अभी थोड़ा जा mind refresh करते हैं फिर वापस से लगा देंगे इसको ठीक है ना तो मैं आपको time intense के question कराता हूँ इसके बाद पहले यहां से शुरू है अभी जो इसके बीच के question है 49 से 86 तक वो narration के question है लगवक 40 के असपास तो वो कर लेंगे लेकिन पहले यह कर लो यह थोड़ा जल्दी भी हो जाएगा आपका है ना ठीक है अब बताओ थोड़े subject wear agreement के है इसमें फिर उस बाद time intense के शुरू हो जाएगा आपके आंसर आने शुरू होगे मेरे पास very good very nice बढ़ी या क्या हो जाएगा बच्चे क्योंकि यहां पर हम बात कर रहे है किसकी बात कर रहे हैं लोग act की बात कर रहे है और अगर हम act की बात कर रहे है तो जो वर्व आएगी वो कैसी आएगी singular आएगी अब यहां festival है festival कैसा singular है attract करता है attracts होगा वर्व भी हाँ पर कैसी होगी singular होगी तो याद रहना जब भी वर्व में ऐसे इस लगता है तो वो singular consider होती है हमेशा कैसी होती है singular यह चीज़ आपको ध्यान रखनी है राइट अच्छा यह होगे आपका next अगला बताएए अगला बताएँगे सारे दोस्त अगला बताएए प्राइस ओफ वुलन क्लॉस गम डाउन इन समर जो वुलन क्लॉस है उसका जो प्राइस है वो समर में क्या हो जाता है नीचे आ जाता है तो अब फिर से वही वाली बात N1 प्लस ओ प्लस N2 N1 प्लस ओ प्लस N2 और यह फैक्ट भी है ध्यान रखेगा यह सेंटेंस कभी आप जो है पास्ट में नहीं बनाएं क्योंकि यह फैक्ट है और जितने भी फैक्ट होते हैं वो हमेशाँ इंडेफिनिट में बनता है क्योंकि प्राइस की बात की गई है तो वर्ब आपके सिंगुलर आईगे कम्स का यूज करेंगे राइट अब टू स्टेट के बारे में बात कर रहे है यह हमारा कैसा सब्जेक्ट है यह हमारा प्लूरल सब्जेक्ट है कैसा है मेरे दोस्त प्लूरल तो अगर यह प्लूरल है तो बेटा वर्ब भी कैसी होगी प्लूरल होगी ना तो यहां पर आप क्या लगा होगे हैव लगा दोगे है ना जालो अब दोखो यह बड़ा बढ़िया कुश्चन है अगर आप ध्यान से देखो तो आप से कहा गया है The teacher told me that honesty was the best policy बेटा honesty जो है वो best policy है और हमेशा ही रहेगी इसको आप past में नहीं मना सकते तो जितने भी universal truth होते हैं हमारे जितने भी हमारे universal truth होते हैं जितने भी हमारे universal truth होते हैं वो हमेशा आप किसमें मनाते हैं simple present में simple present में या फिर present indefinite में simple present में या present indefinite तो आप से कहा अगे तब my teacher told me that honesty was नहीं होगा, honesty is हो जाएगा honesty is the best policy अब आप यहाँ पर देखो I do not know what does she want यह भी बड़ा important question है exam के में बहुत अच्छे questions में यह भी a question सामिल है क्योंकि यह अच्छा question कहा जाएगा क्योंकि अब थोड़ा सा concept इसमें अलगटकर लग रहा है definitely you will take this class for Navy SSR, Air Force, NDA है ना भाई बहुत helpful होगी सभी exams के लिए I do not know what does she want अब जब भी sentence में WH word sentence के mid में आते हैं तो वो आपका हमेशा काम किसके तरह करते हैं sentence हमारा फिर interrogative नहीं रह जाता अब आप एक बास समझना कि जब यह sentence WH word sentence के mid में आया है तो यह sentence नमारा assertive बन जाएगा, affirmative इसको बनाएंगे assertive इसको बनाएंगे, तो फिर dust का use नहीं करेंगे, भाई माल लो मैं आपसे कहता हूँ कि he plays cricket he plays cricket मैं आपसे क्या कहता हूँ, he plays cricket और यह मेरा sentence है simple, present definite का affirmative, और मैं आपसे कहता हूँ, मुझे आप इसका negative बनाना है, interrogative बनाना है तो interrogative बनाना है, तो मैं क्या करता हूँ does he play cricket आपने मेरे से कहा थी, इस वाले sentence को simple में change कर दो, तो मैंने ऐसे कर दिया करा, है है न, अब मैं तुम से कह रहा हूँ, इस वाले sentence को symbol में change कर दो, तो तुम भी ऐसी तो करो गए, वह सारे बच्चे कहते हैं, does का आँ गया तो अब पता है कैसे सही होगा यह, what के बाद लगाओ गया, what she wants अब interrogative नहीं है, अगर interrogative होता है, तो does यूज करते है, wh verse sentence के जब भी मिट में आएगा, उसके बाद update का यूज करेंगे, फिर वर्वाईगी अगर कोई भी इंसान, उमारे घर में, हमारे घर में, ऐसे करता है, नीद आ रही है, तो सामने वाला अटोमेटिकली योनिंग करने लगता है, जंबाई ने लगता है, एक तो मैं सामने गरीब आदमी तेरे पर तुझे पढ़ा रहा है, भूका प्यासा, और तु बार बार ऐसे वाली smile भेज रहा है, बहुत पिटे का तु मैं मता रहा हूं, ठीक है, चल, आगे बढ़ते हैं, हा, और नेबर स्विच ओन इस तीवी, अरली इन दा मौनिंग, अट फूल वॉल्यूम, देखो भाई, एक बात मुझे बताओ, एक बात मुझे बताओ, ये कौन है, जो कह रहा है, ओफ कर दो, भाई, एक बात बताओ, मेरी मजदी मैं तो टीवी खोल के सोगा, तुम इसको क्यों बंद कर रहो भाई, तुम वर्ब चेंज करो न, बिचारे की तुम भाव क्यों बदल रहो, सुच ओफ क्यों कर रहो, टीवी तो ओनी रहेगी, वर्ब आपको चेंज करनी है मेरे भाई, सुचिस करो इसको, अब आपके सामने कोशन है कह रहा है लास्ट इवनिंग माई फ्रेंड टेल्स मी फनी जोग अब दोको पेटा यहाँ आगया लास्ट इवनिंग लास्ट इवनिंग आगया और ने की अद्वरो पास्ट टाइम तो हमें सेंटेंस पास्ट में ले जाना पड़ेगा तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे told का use करेंगे ठीक है पेटा और यह उसकी habit है हमने sentence present indefinite में क्यों बनाया क्योंकि यह उसकी habit है राइट यह क्या है पेटा उसकी habit है न कि वो जो है tv सुभए कोल कर बैठ जाता है full volume में तो switches का use करेंगे next हाँ बिटा सभी को मेरा प्यार love you to my brother अंकित सभी को मेरा प्यार देखो यार देखो मेरी बास सुनो यार देखो अब आप सारे बच्चे इतने बच्चे सेश्न को देख रहे हैं यार आप लोग के लिए महनत करने में मजा आता है कारण क्या है यार देखो दुनिया में बिग अब आप इंस्ट्राग्राम देख लो आप यूट्यूब शॉट्स देख लो आपको ऐसे मनलब 99% लोग मिलेंगे जिसको देख करके आप अपने समय बरबाद कर रहे होगे या अपने आपको थोड़ा सा नेगिटिव ले जा रहे होगे मगर एक टीचर जो होता है ना यह होते हैं और एक अच्छा चात्र हमेशा अपने गुरू की रिस्पेक्ट भी करता है है ना तो आप बहुत अच्छी बात है आप रिस्पेक्ट कर रहे हैं मेरे लिए भी आपके दिल में बहुत ही जगह है और बहुत ही प्यार है सभी को भाई मेरा बहुत बहुत प्यार लव यू टू यार, बहुबत हो तुम मेरी, सारे के सारे, ठीक है, सेलेक्शन के बाद मिलने जरूर आना, हाँ, और काजू को तली साथ मिले कर आना, ठीक है बई, वी विल बाई अ टेलिविजन सेट, वेन दा प्राइसिस कम डाउं, प्राइसिस जो है, वो हमारा प्लूरल है, और अगर प्लूरल है, तो वर्भी प्लूरल, तो यहाँ पर आप लोग क्या यूज़ करोगे, कम का यूज़ करोगे, यह से बार बार गुल गुल गुम रहा है, ना, चलो, चलो, हाँ जी, अगल यह हो गया, अब देखो, यह भी बड़ा प्यारा कुशन है, यह निकल जाता है हमारे नेत्रों से, हम इस पर पहुंच नहीं बात है, डिड़ के साथ, हमेशा वर्प की बेस फॉर्म का यूज़ करता है, तो डिड़ के साथ, आप लोग यूज़ करोगे, कम का, रोहित डिड़ कम, मतलब बेस फॉर्म, वर्प की फर्स फॉर्म का आप यहां पर यूज़ करता है, तो यहां पर आपका आएगा, कम, वो भाई देव को सुन लो सोन पापड़ी निचलेगी ठीक है सोन पापड़ी छोड़ कर कुछ भी ले आना सोन पापड़ी चल नेक्स्ट अगला है हमारे सामने कि वोज शी वाई शी वोज एंग्री विद हर सन अब बताओ वाई शी वोज एंग्री विद हर सन अब तो को वाई शी वोज एंग्री विद हर सन तो को डवलू एच वर्ड सेंटेंस की शुरुवात में आ रहा है अब आप subject use नहीं करोगे, अब wh word sentence की शुरुवात में आगे, तो आपको use करनी पड़ेगी, यह helping word, तो आप फिर subject use करोगे, तो आप करोगे why was she, why was she angry with her sir, ठीक है, हाँ बेटा, सब अरे दिल से तुम जो लाओगे, वो हम खा लेंगे यार, ऐसी क्या बात है, तुम selection लो यार यार, वे तो मैं मजाग कर रहा था, हाँ, ठीक है, कुछ भी ले आना, यार, मादरी डिन नोट reply, वैने ask her, why was she, अब जोगों दोनों दरीगे के question एक साथ आ गए, यह बहुत बढ़िया बात है, बहुत बढ़िया, अब यह mid में आ रहा है ना, जब भी whr sentence के mid में आएगा, आपको subject use करना पड़ेगा, फिर mean, why she was, why she was, next, he said that he will never repeat the mistake. अब बफरिंग जो हुई है वो अभी ठीक हो जाएगी, थोड़ा थोड़ा भी, क्योंकि यह बारिश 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 से ऐसा मोसम हो रहा है ना, थोड़ा दिक्कात आ जाते ही net vet की, बल्लब, minus में है यह, रुखेगी नहीं वीडियो, कि जी रुख गई, stop हो गई, हुआ, second में clear हो जाएगा, ज़्यादा लेवल पर होगी, तब हम लोग खुद देख लेंगे, टीम बूरी बैठी हुई है, आप उसको परिशान मत हो, जब ज़्यादा लेवल पर होगी, तब उसको देख लेंगे, yes, he said that, अब दोको sentence में, अगर आप देखोगे, तो reported word हमारी past में दे रखी है, right, हाँ, चलो, the salesman tried to sell me a solar heater, but I already have one, दखो, the salesman tried to sell me a solar heater, but I already have one नहीं, I already had one, क्या use करेंगे आप यहाँ पर head का, क्योंकि sentence किसमें आपका past में, time old, हमारी pomहरी एंपका दोको sentence किसमें आपका味 है, kein दूमキस, किता है, एंगर वहाँ, वहाँ, पुर रखी है, भी हाँ, नभर आपकाटों किसमें चार म curatorी में हो अच्छा, no buffering चलो भी थोड़ा वेको कर रहे हैं इसको सही या तो एक बार वैसा कर वैसा कर इसमें इते को यह दिखा रहा है नीचे दिखा आप ठीक है ठीक है चलो भाई चलो यह हो गया next आगे बढ़ते हैं I call at his house I call at his house he didn't have given him money next question swallow I call at his house yesterday and have given him money guys next question बताओ next question I call at his house yesterday and have given him money guys answer करें come on guys answer करें next question thank you so much right आप देखो भी इन न न न न गलत जारो आपने करा head अब भाई एक बात खुछ सोचो यहां पर एड़वर्व पास्ट टाइम आ रहा है yesterday आ रहा है मैंने आपको बताया था जब yesterday एगो वगरा आएगा तो आपको change करना है इसको past indefinite में तो आप have given क्यू इसको had given मत करो बेटा क्या करो give करो और आप एक चीज़ और तो देखो sentence में यहां भी आप हो called गर रखा है यार please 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 एक बार question को दुबारा से देखिए दुबारा solve करिए right दुबारा से solve करें इस question को है ना हाँ जी आगे बढ़ते हैं next Galileo proved that earth dash around the sun Galileo proved that the earth dash around the sun हाँ बिल्कुल सही जबाब Galileo proved that earth revolve क्या हो जाएगा बच्चो revolve से रहा है क्योंकि ये भी क्या है आपका fact है universal truth है जितने भी universal truth होंगे वो अमिशा किसे बनेंगे present indefinite बनेंगे option is the correct answer ठीक है let's move to the next one अगला question हमारे सामने दोनों ही question बहुत अच्चा है fact पर है answer करेंगे सारे लोग जल्दी से बहुत सुंदर देखो our teacher said देखो हमारी teacher ने कहा मगर आप इसको बेशक reported over past में है इस चीज़ आपके direct narrative में भी काम आएगी basic reported word past में है मगर इस चीज़ रखिएगा मेरे दोस्त हमेशा आपको universal truth present में ही बनाने हैं तो यहाँ इसका use किया जाएगा they said women are अब देखो भई मेरी बात सुनो अब आपको लगेगा कि सर यहाँ पर जो है वो over कर दो यह बहुत नया question है आरे बच्चे star वार करेंगे इस question को अब मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना मेरी बच्चे बात को ध्यान से सुनना देखो क्या होता है जैसे मैं आपको बात बताता हूँ इसने कहा है कि जो women होती है जो महिलाएं होती है वो आदमियों से ज़्यादा sincere होती है काम के प्रती है ना इन्होंने इस बात को कहा है जो women होती है वो ज़्यादा sincere होती है as compared to men अब ये कैसे होता है अब मैं आपको बताता हूँ जैसे तुम हो पढ़क तुम पढ़ने बैटे अब जैसे तुम पढ़ने बैटे तुम्हारे दोस्त का फोन आ गया कैसे आ गया हेलो हाँ भाई कहा है अरे भाई मैं कुछ नहीं बस पढ़ रहा था अब जा होगा पढ़के आजा जल्दी से घुमने चल रहे हैं सेंटर मांके चली पटेटो और मोमोस खाकर आएंगे तुमने का चल ठीक है अरे मम्मी आ रहा हूँ मैं दोस्त के आ जा रहा हूँ सेल्फ इस्टडी करने सेल्फ इस्टडी तो तुम घर पे भी कर रहे थे घरवालों को बागल मना दिया चल दिया दोस्त ने बुलाया तो तुरन दोड़ चले गए चपल में जो भी दाज चले गए एकदम मगर सुनो तुमने अपना काम चोड़ दिया अब लड़कियों की मैं बात बता देता हूँ है ना अब जैसे कोई लड़की थी अब उसके पास किसी लड़की का फोन आया अब उसने कहा के बहन हेलो हाँ बहन क्या कर रही है अब बहन अब वो पढ़ रही है मगर फिर भी वो क्या कह देगी और बहन आज घर में महमान आया है बहुत सारे आज फूपा जी आया है और जीजा जी भी आया है बहुत सारे घर में महमान आ गए और मैं आज निया पाऊंगी मैं कल जाऊंगी कल चलेंगे घूमने ठीक है काट दिया और किताब खोल कर पढ़ना शुरू कर दिया और नलाये को तुमें को जूटी वाजी 54 यह बात सच है यह होंग है यह फैक्ट हो गया तो भाई साब यह सच हो गया यहने कि इसको आप कभी भी पास्ट में नी बनाएंगे यह एक फैक्ट है अब यह समझ में हारी हूँ बात आपको क्लियर है आप सारे बच्चों को बात है ना है ना तो इसलिए यह नया कुश्चन है आप सभी लोग के लिए आपने honesty is the best policy त्रिवास राउंड असन तो पड़ा होगा अब आज से आप अपनी dictionary में यह भी एड़ कर लो देख लो वाज हरकतों के विज़े से क्या-क्या होता जा रहा है किताबों में क्या-क्या छप रहा है नलाए को पड़ लो कह रहा हूं मै next दिव्या सोम केरिये सर ऐसा ही होता है आपको कैसे बता तुमारा भाई सब जानता है I knew that a bad carpenter fought with his tool है समझनारी बात अब ये भी बच्चो एक fact है कि जो खराब कारप्रेंटर होता है वो अपने औजारों में कभी निकालता है मगर ये बात fact है ये सच है तो इसको past में नहीं चिले जाएंगे इसको present में ही रखेंगे fights कर देंगे आप क्या कर देंगे fights अब ये बड़ा अच्छा concept है भाई बहुत अच्छा है बहुत बार एक्जाम में आया गया है इट इस टाइम इट इस टाइम इट इस हाई टाइम और इट इस अबाउट टाइम इट इस टाइम इट इस हाई टाइम इट इस अबाउट टाइम के साथ वर्प की second form का यूज़ करते हैं इट इस टाइम यू डिसाइड नहीं यू डिसाइड इट ठीक है अगली बार जब भी तुम्हारे पास तुम्हारे किसी दोस्त का होना है और वो तुम से कहे कि चल मुमोस खाने चल रहे हैं तो तुम्हे भी जो है विमिन की तरह बोल देना है पहन मेरी घर पी महमान आई हुए है आज में नहीं आऊंगी ठीक है और घर से बाहर नहीं जाना है जब तक तुम्हारा नोकरी नहीं लग जाती आरी बस समझ में ठीक है कोश्चन में तो आरी करके आना मगर इसको जीवन में उतार लो सुनरे रहो बही तुम लोग तुम्ही को कह रहा हूं मैं लड़के लोगो भग लेते तुरंत घर से बाहर अब ये दोनों कुशन तुम्हारे है ओके देखो इट इस हाई टाइम वी लीव की जगा पर क्या करोगे वी लाफ्ट करतोगे इट इस हाई टाइम वी रेनोवेट की जगा पर वी रेनोवेटेड करतोगे वी रेनोवेटेड ठीक है कर दो कर दो है जली से इसका नेने यहां ELSE लिए नहीं आएगा किसी और की चीज के पर लिए नहीं बात कर रहे किसी और से बात कर रहे तो ELSE ठीक है बिटा, वाई यू कॉई वाई यू यहाँ Helping Work Gipe है तो क्या करोगे, वाई आर यू यहां R भूब से जाए क्योंकि इंटेरोगेट्टे वे तब डबलुएच के बाद तुरद हेल्पिंग रुपनी आएगी वाई आर यू मत करो यार वाई यू आर मत करो वाई आर यू होगा अब यह सम्झो जारा बहुत ध्यान से क्या है क्या है कि जैसे तुम पढ़ रहे हो ठीक है अब होता क्या है बहुत भड़िया कोश्चन है और ऐसे समझाओंगा कि जीवन में आपको यह कॉंसेप्ट कभी भी भूलोगे नहीं दार रखना पिक्चर से समझाओंगा तो मैं यह कॉंसेप्ट पच्चो होता क्या है कि आप एक काम कर रहे थे वो था पढ़ने का ज मुमेंट चल रहा था ये ये वो मुमेंट था जो आपका पास्ट में एक्शन चल रहा था ये वो एक्शन है जो आपका चल रहा था ठिक तो इस एक्शन को हम नाम दे देते हैं कि जो एक्शन पास्ट में चल रहा था वो बनेगा पास्ट कॉंटिनियस में किसमें बनेगा पास कॉंटिनियस में यानि कि वॉज या वर्ब के साथ वर्ब की फर्स्ट पॉम प्लस आयाई जी ठीक है गाईस तुम पढ़ाई कर रहे थे उस बीच एक दूसरा एक्षन होता है ये वाला तुम्हारा एक्षन चल रहा था पढ़ने का ये तुम्हारा एक्षन चल रहा था तुम पढ़ाई कर रहे थे ठीक है और उस बीच एक दूसरा एक्षन आ जाता बीच में मतलब तुम पढ़ रहे थे तुम पढ़ रहे थे इस बीच एक और एक्षन आ जाता है तो जो एक्षन चल रहा था वो past continuous में और जो action बीच में interrupt करता है ये इस moment पर आ गया वो past indefinite किसमें बनता है past indefinite यानि कि verb की second form ठीक अब तुम खुद देखो कि कौन सा ऐसा action था जो चल रहा था खुद दिमाग लगाओ और सोचो कि किसमें continuous use करेंगे करके दिखाने था शाबाश side हो जाता हूँ बढ़ बढ़ बढ़ाश बोलो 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 भाई है ना हाँ very nice very nice बहुत अच्छे बहुत बढ़े बटा येस टांदार तो अब देखो तो the light went out light चली गई जब हम पढ़ रहे थे ये action चल रहा था तो while I was while I was reading ये होगा आपका answer तो ये वाला action तो ये हो गया और जो अचानक क्या हुआ था जब हम पढ़ रहे थे अचानक से light चली गई ये गैसा action जो बीच में interrupt करा है तो यहाँ पर ये जो light के went out करने वाला जो action ह वो कौन सा है ये sudden action है ठीक है बेटा clear हो गया अच्छे से समझ में आ गया गलती तो नहीं करो गया डाइग्राम ज़रूर धान रखियेगा कभी नहीं बूलो गया फिर भही सवाल class and कब होगा प्रभू इच्छा तक आगे next लो जी एक और question आ गया ये गलत नहीं होना चाहिए झाल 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 जब मैं गया, जब मैं गया, तो Charlie गेम खेल रहा था, Charlie के काम चल रहा था, मैं वहाँ पहुँच गया, ठीक है? तो I went there when Charlie was playing a game, playing a game of chess, we did a test, हमने test दिया, when the lights went out, light चली गई, क्या काम कर रहा है था, test देने का, तो we were, we were doing, we were doing a test, we were doing a test. इंडियन एरपोर्ट्स अगनिवीर की class कल से हमारे प्रेटिस से शुरू है, सुबह से ही है, नो बज़े आपके प्रेटिस का प्रेटिस हैड होगा, उसके बात का टाइमिंग आप देखेंगे, इवेंट बने हुए है, तो जो बच्चे एरपोर्स की त्यारी कर रहे हैं, कल स हमारे प्रेटिस से शुरू हो रहे हैं हमारे चैनल पर, ठीक है, तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा, आप पर नोटिफिकेशन आते रहेंगे, चलो टेकन, बहुत बड़िया, आप से गहरा बिलकुत सही जवाब, हैजएव के साथ वर्व की थर्ड फॉर्म, टेक, टुक और टेकन, यहाँ बार हम लोग क्या यूज़ करेंगे, टेकन का यूज़ कर देंगे नेक्स्ट, चलो, आइव साइन ओबर दा चेक, यूज़ के लेक्ट टुमोरो, I have sign over the check अब देखो भई हैसेव के साथ वर्की third form right तो sign के लिगापर क्या यूज़ करोगे sign का यूज़ करोगे next everything has become very expensive these days आप देखें हैसेव के साथ वर्की third form तो become, became, become become became और become ठीक है बई तो become, became और become ध्यान रखना मेरे दोस्त ये आपको क्या का गया है हैसेव के साथ वर्की third form यूज़ करनी है तो become became, become तो third form यह होगी न आपकी तो वापस से become आ जाएगा कहां पर error है देख लो इस वाले में error होगे next अगला now that I am back at work I have beginning to feel much better now that I am back at work I have beginning to feel much better है ज़ब के साथ वर्की third form आई नहीं आने की answer कर दो सही हाँ paragraph आ सकते हैं closest आ सकते हैं अभी paragraph और closest के बारे में एक बाद बताऊंगा सारे सुनने ना ध्यान से तो आपके साब एक्जाम में जैसे paragraph आएगा तो तुम एक चीज़ ध्यान रखने ना सारे लोग बहुत ध्यान से सुनने ना क्या बताने जा रहा हूँ जैसे माल लो तुम्हारा paragraph है ये ठीक है और नीचे question है एक दो तीन चार पाँच ठीक है तुम क्या काम करना question को पहले read कर लेना और question के main main point एक blank paper जो तुम्हें मिलेगा उसमें लिख लेना main point जैसे माल लो कोई main point question का है वो लिख लिया दूसरे का main point लिख लिया है पूश्य पूरा-पूरा question नहीं लिखना बस main main point लिख लेना तो तुमने पांचो question के main main point blank paper में लिख लिए अब फिर तुम पढ़ना passage क्योंकि क्या होता है कि जैसे तुम passage पढ़ते हो फिर question पढ़ते हो फिर answer नहीं मिलता फिर वापस ढूंदती तो दो दीन दिन बार तुम passage पढ़ है इस तरीक से तो ऐसे ध्यान रखना है तो पहले question को ध्यान से note बना लेना उनके फिर passage को रखना ऐसी करना यह सबसे बैस तरीका होता है हाँ पहले question के point बना लेना फिर आपको paragraph पे जाना है ठीक है now that I am back at work I have been to feel much better तो I have के साथ मैंना है के साथ work की third form भी उसकर नहीं है तो begin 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 तो यहाँ पर आपको third form क्या हो जाएगा आपका begin हो जाएगा नहीं आपको block नहीं करा ब्लॉक नहीं करा यह शाहनी जी व्लॉक नहीं करा यह वो time out हो जाता है कभी कभी जब आप एक से जाधा comment बार बार करते हैं तो time out हो जाता है right block होते तो मैं comment हें नहीं पड़ता आपका है ना next it has becoming clear that attempts to impress the people have failed अधो बेटा चलो कोई बात नहीं आप unblock है मैं comment पड़ रहा हूं तो that means आप unblock है तो अब आप सारी बहतों को छोड़कर answer करो बस it has becoming तो क्या answer हो जाएगा has app के साथ वर्प की third form तो become करेंगे तो क्या कर देंगे become next next I have went through the write-ups guideline to but still want to clear on mail communication for topic अधो has app के साथ वर्प की third form आपको use करनी है तो yes has app के साथ वर्प की third form बिल्कुल बिल्कुल तो यहाँ पर क्या होगा go went gone तो यहाँ पर आप लोग करेंगे gone ठीक है gone का आप यहाँ पर use करेंगे next question number 319 answer करेंगे सारे बच्चे अ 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 देखो आप से कहा गया है the ambulance have arrived on time the accident victim was taken to the hospital the ambulance has यहाँ पर आप यूज करेंगे has का the ambulance has क्या आएगा पिटा यहाँ पर आपका has आजाएगा the ambulance has arrived on time the accident victim was taken to the hospital right क्या यहाँ पर आप यूज करेंगे has का यूज करेंगे क्योंकि ambulance कैसा similar है बताओ, next I have passed the examination two years ago बताओ, बहुँ सुन्दर I have passed the examination two years ago अब यहाँ पर two years ago की बात कर रहा है ago जहाँ पर आता है तो sentence किसे बनना चाहिए, past indefinite गलत कर रहा हो बेटा, head रही आएगा past indefinite, केवल इसको हटा दो, यह तो हमारी V2 form भी है तो past क्या करना है, केवल ओ केवल आपको have को यहाँ से हटाना है remove have, इसका answer होगा remove have, ego जहाँ भी ego, yesterday, last year last month की बात होगी वहाँ आपको use करना है past indefinite next I have I have seen him yesterday yes, I have seen him yesterday I have seen him yesterday तो yesterday आराए ना बिटा yesterday आराए तो stock I use करेंगे अगला they have played they have played game last week last week last week आगया तो को last week आगया फिर से वही चीज क्या करना है have को हटा देना have को हटा दो question सही सर्फ have को हटा ने से question सही हो रहा है है ना इंदी में तो बिटा बोल रहा हूं they have played a game last week उन्होंने last week cricket खेला game खेला ठीक है I have got your letter yesterday and felt happy to learn of your recovery मैंने तुम्हारा कल पत्र प्राप्त किया मुझे मिला और ये देखकर मैं बहुत कुछ हुआ feel happy to learn of your recovery और तुम्हारी recovery से देखकर बहुत कुछ हुआ to learn of your recovery तुम्हारी recovery को देखकर के yes बहुत असान है अब simple सा क्या काम करना है I have got I have got have को हटा दो ये second में आ लागा yesterday देख रहा है अब ये तुम्हारे सामने बैट आता मैं जब तक खड़ा था ना कोई दिक्कत नी तो जैसे बैट के एक तब खड़ा हुआ ऐसा लग रहा था पता नी ये से क्या हो गया हो पैरों में इससे एक सीख मिलती है कि भई कभी भी इंसान को जो है ना साथे पांच गटे हो गये है है अनुछ साड़े पांच घंटे हो गए तरो को दिमाग इस समय मेरे को बते को शरी हमारा जो है वो बोल जाता है एक टाइम के बाद मगर यहां से स्ट्रॉंग उना होता है यहां से यहां से मेंटल दिमाग से मजबूत होगे ना सारे गेम जीच जाओगे आप यहां का बड़ा गेम है यार माइंड साब को स्ट्रॉंग होना है फिर सें सेम्सक्राइब कोशन आपके सामने फिर से विम कोंशंट के उपर PDF बिटा हमारे application पर मिलेगी I have seen that film last year अब last year की बात कर दिया आप से अगर last year की बात कर दिया तो क्या लगाओगे I saw that film last year next I have visited Mumbai two years ago and I am and I am planning to visit again in the near future the one we we you you चलो मेरे भाई आजाओ अब आप देखो ध्यान से एगो आ रहा है बेटा तो यहां से है वटा ना काम कदम अरे वाँ बहुत बढ़िया चलो ठीक है चलो बई आगे बडे next we have finished our work 3 hours ago and have been waiting for you since them next अगला कोशन अगधा इसे बाथ बाद यहां पर है आपको मैं बताना चाहता हूं यतरद ध्यान से सुनिएगा कि इसको तो हम सही करेंगे अगे कि यह मैं ने उस दिन जो मेरी मेरे अट अधि विस अधि बोली थी और आज भी मैंस वाद को बोलूँगा अध्यां आपको अधिए अधिया ना मेरे दोस्त बहुत अच्छी बात है और ये तुम सब के लिए है तुम सब के लिए जिसको लगता है कि छोड़ देता हूं सुनना जरा एक बात मेहनत करिए न यहां तक आये हैं थोड़ा सा और रुख कर दो देखो कि आज तु बिखरा है एक रोज तु निखरेगा डला है तो आज सूरज कल सुभे निखलेगा माना तेरी मंजिल है इन लोहों की जंजीरों में पर जब तु तपेगा तो तेरी तपन से ये लोहा भी पिखलेगा मंजिलों के रास्तों में कांटे तो सभी के हैं पर तेरे अंदर जुनून है तो तु कांटों पर भी चलेगा तु कांटों पर भी चलेगा देखना क्या बात भी है ये दर्द तो है पगर जुनून है न तेरे अंदर तो फिर तेरे लिए वो कांटे कांटे नहीं है रहा है माना आज तु भिखरा है फिर वही बात माना आज तु भिखरा है एक रोज तु निकरेगा माना ढला है आज सूरज तो कल तो निकलेगा हवाएं अब सुनना और गहरी बात होती जा रही है हवाएं विपरीत क्यों ना चलें हवराएं विपरीत क्यों ना चलें तु कदम भढ़ाए जा तुझे है कल के लिए तयार होना तो तु आगे भढ़े जा तुझे अगर कल के लिए तयार होना है तो तु आगे भढ़ता तेरी कोशिश देख हवाओं का रुख एक रोज बदलेगा क्या हुआ तू आज गिरा है कल तू निखरेगा कल तू निखरेगा टाइम एंटेंस के सारे इंपोर्डन टॉपिक्स हम लोगों ने हैं फिनिश किये और हम अब एक नेक्स्ट पड़ाव की तरफ एक नेक्स्ट सेप्सल की तरफ जाते हुए हैं आपर और वो है आपका यू मस्ट आइदर भी रेगुलर कंजंग्शन अब हम आ गए हैं कंजंग्शन की तरफ ठीक है बई कंजंग्शन की तरफ यहां पार हम आ गए हैं अब आप सारे बच्चे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हुए चलो बहुत सुंदर आंसर आने शुरू होगर मेरे पास तो यहां पर आप देखोगे तो end नहीं होगा भाई यहां पर होगा आपका और you must either be regular with your studies or you must either be with your study or study for longer period before the examination ठीक है दोग इसने भी यह बात बोल लिया आपसे the period between 1980 to 1990 was very significant in my life चारो बहुत बढ़िया right the period between 1980 between के साथ बेटा and का यूज करता है between के साथ and का यूज करता है बहुत अच्छा अंसर आप लोगा and हम लगाएंगे यह आपड the period between 1982 के जगा पर and between and next चारो चारो it is nothing else than pride nothing else के साथ very good बेटा very nice क्या यूज करता है यह और कुछ भी नहीं स्तिर्फ घमंड है but nothing else के साथ क्या आता है बेटा nothing else के साथ हम लोग but का यूज करता है then का यूज नहीं करता है next question अगला कोश्ट अगला we had scarcely reach the place देखो starting में आपको मैंने बताया था कि scarcely के साथ और hardly के साथ scarcely के साथ और hardly के साथ आप यूज करते है when का ठीक है और no sooner के साथ आप यूज करते है then का no sooner than और hardly scarcely when तो we had scarcely reach the place when you ok let us go to the next one अगला क्षिशन वी हैड हाडली रीज़ दा प्लेट फॉर्म देन देन त्रें चेम हाडली रीज़ दा प्लेट फॉर्म देन अब देके हाडली के साथ क्या यूश्करना है बिटा वैन का यूश करना है तो यहाँ पर हम लोग क्या यूश करेंंगे क्या करेंगे वैन आप यहाँ पर लगाएंगे ठीक है वैन six i will have both the blue or blackpand i have both the blue and the blackpand next बोध के साथ भी बेटा एंड का यूज़ता है जैसे बिट्विन एंड होता है ऐसी बोध एंड होता है तो बोध ब्लू एंड किसका यूज़ करेंगे एंड का यूज़ करेंगे अगला यह बड़ा प्यारा कोश्चन है देखो लेस के साथ शूड का यूज़ करते हो लेस के साथ शूड इसका मतलब क्या होता है कहीं ऐसा ना हो कहीं ऐसा ना हो कहीं ऐसा ना हो ठीक जैसे राइट डाउन दा एड्रेस अपना एड्रेस लिख दो कहीं ऐसा ना हो कि तुम भूल जाओ तो बिटा less के साथ should का use करते हैं अब should वाला देखो कौन सा है यह है, यह sentence improvement का question है मैंना आपको इसकी जगह पर sentence को improve करना है तो यह तो obvious है, option D ठीक है, और इसमें न negative sense होता है, कहीं ऐसा ना हो तो examiner क्या करता है, आपको not भी लगा कर देदेगा less you should not error भी आ जाती है, should के बाद note लगा कर देदेगा, तो आपको बता है कि यह already negative है, तो आप इसका negative नहीं बनाओगे, है ना no sooner had the teacher entered the room, अब यहाँ पर आपको पता है कि end आ रहा है, और no sooner के साथ क्या लगाते हो, then तो आपको क्या लगाना है, then लगाना है अगला कुशन, next आपको क्याए, अब आपको, और आपको, पता पूरी रात प्रूलती है यह ना आपको, क्या लगाओगे, but also, क्या लगाओगे, but also, he is not only a good teacher, but also a good man. next question, as I am suffering from fever, so grant me leave for two days, application लिखते होना आप लो, बताइए. जब भी आप leave application लिखते हैं, तो बोलते हैं, I am suffering from fever, so please grant me, please grant me, option आपका be right answer हुजएगा, please लगाता है, request करने के लिए, है ना बता? next weather और और का पेर होता है, weather और और का, तो यहां if नहीं आएगा बिटा, और आएगा, है ना, क्या आएगा बिटा है यहां पर? सभी को बाद समझा आ रही है? हम he is so weak, अब जब को यह वही बाल आ गया, removal of two he is so weak to walk, नहीं, he is too weak to walk इसका मतलब क्या हुआ, कि वह इतना कमजूर है कि वह चल नहीं सकता वो इतना कमजूर है कि वो चल नहीं सकता इसको आप, कुछ नवर 33, whether or, he asked me whether I was comfortable or not, क्या मैं comfortable हूँ या नहीं, यह बोल रहा है वो, जिपाजली दिवारी अब इसको आप एक तरीके सा और भी बना सकते हो, so that's है, जैसे, he is so weak, he is so weak, that, he cannot, वह इतना कमजूर है कि वो चल नहीं सकता, ऐसे बना सकते हो, मगर जब so that बनाओगे न, तो आपको note लगाना पड़ेगा, मगर आप जब two two बनाओगे, तो आफिट note नहीं लगाओगे, त कि two two में already not included रहता है, ठीक है? चालो, he was such a versatile actor that he played every role exceptionally well, चालो. चालो, he was such a versatile actor that he played every role exceptionally well, अदो को दो चीज़े हमारे सामने, एक सच के साथ that का भी उस करते हो, और such के साथ as भी आता है, such that का मतलब होता है, इतना की, इतना की, और इसका मतलब होता है, ऐसा जैसा, अब यह आप से क्या कह रहा है, कि वह इतना versatile है, versatile मैंना प्रतिभाशाली, कि वो हर एक role जो है play कर लेता है, बहुत अच्छे तरीके से, तो यह तो इतना की का sense जेर है, such कोई भी error है नहीं इसमें, he is such a player as team India always wish to have, वो ऐसा player है, जैसा team India ने हमेशा सोचा था, ठीक है, तो यह भी sense की सही कह रहा है, such के साथ, he is such a player as team India always wish to have, जैसा सोचा था, वैसा ही है, तो ऐसा जैसा का sense second वाले में आ रहा है, इतना की का sense पहले वाले में आ रहा है, अब इसके और question आएंगे, तो आपको और समझ में आएगा, तो कोई यह वाला question देखो, इन दोनो से आपके mind एक्तम clear हो जाएगा, concept एक्तम clear हो जाएगा, यह वाला देखो अब, चालो, बहुत बढ़िया, देखो भई, यह देखो बातें मत करो, भई, फालतु मैं आपसे बोल रहा हूं सब लोगों से, मेरे question का answer गलाओ, और कोई दूसरा comment नहीं आना शी है, अब ध्यान रखना, सारे लोग, यहाँ पर बात आ रही है, पहले वाले में, 311 में, कि वो इतना मूर्ख है, कि वो कुछ समझ नहीं पाता, अब यहाँ एद लगाओगे, देट लगाओगे, किसका sense आरा है, कि वो इतना मूर्ख है, कि समझ नहीं पाता, तो इसका मलब क्या हुआ, यहाँ पर आप लगाओगे, यह बाला देखो, he is such a fool वो ऐसा मूर्क है जैसा हमने आज तक नहीं देखा तो यहाँ बर किसका साइस का ऐसे जैसे के लिए ये यूज़ करता है इतना की के लिए ये यूज़ करता है है ना बहुत बढ़िया वो उतना चलाक नहीं है जैसे तुम हो तो यहाँ पर आप क्या यूज़ करेंगे बिटा एस तो यहाँ पर किस पार्ट में कलती है यहाँ तो सी राइट आंसर हो जाएगा आपका नेक्स्ट अब ये दो को डाउट के साथ अगर हमारा बताओ आंसर बताओ दो अप्शन में देता हूँ आप लोगो एक है इफ एक है देट बताओ क्या यूज़ करोगे एक में इफ आएगा एक में देट आएगा आई डाउट दो अगर हमारा सेंटेंस पॉज़िटिव जैसे पहले वाला हमारा सेंटेंस पॉज़िटिव है अफर्मेटिव है तो आप यहाँ पर इफ का यूज़ करते हो अगर नेगिटिव होता है तो देट का यूज़ करते हो यहां नोट आ रहा है, तो हमारे नेगिटिव हो गया, नोट के साथ, that, कब, doubt की case में, doubt के साथ, if लगाते हो, sentence अगर आपका affirmative है, positive है, doubt के साथ, that लगाते हो, sentence हमारा अगर आपका negative है, the same, अगला, और भहिया, यहां पर हम लोगे ने मार दी, triple century, आपको याद होगा, 247 पर हम लोगे ने question को छोड़ा था, 48 question बीच में, हम लोगे ने कहा था, कि हम इसको हम बाद में करेंगे, narration के, अब आपके सामने narration के question तो अभी कराए नहीं, लेकिन 47 है, फिर 47 पर आ गए, तो यहां पर आ और 300 question हमारे यहां पर complete हो चुके हैं, this is the same dress, dash I bought, I had bought, और this is the same suit, dash mine, देको भाई, अगर आप ध्यान दे, तो हमें यहां पर ध्यान रखना है, same के साथ, same के साथ, मेरे भाई, आप the same के साथ, आप that का भी यूज़ करते हो, और as का भी यूज़ करते हो, अगर आपके sentence में, verb given है, तो आप that लगाना, अगर verb given नहीं है, तो आप वहाँ पर as लगाना, अब आप देख लो किस में क्या answer आना है, question को, concept को ध्यान में रखते हो, हम, यहाँ बरब है, तो that, यहाँ verb नहीं है, तो as, ठीक है, कितना आसान है, यहाँ पर yes, बहुत अच्छे क्याना, मैं आपका रोशन, very nice पेटा, as soon as I get the tickets, I will inform you, यह करेक्ट है, है ना, तो यहाँ पर आप, किस का use करोगे बेटा, then का use करोगे, आगे, अब याद करो, आपको एक concept मैंने समझाया था, inversion का, बहुत अच्छे, very nice, यहाँ पर आपसे कहा गया है, कि no sooner I had spoken, मैंने आपको बदाया था, कि 20 sentence की शुरुवात no sooner से होगी, no sooner, तो मैंने आपसे क्या कहा था, कि no sooner के बाद, आप helping verb का use करते हो, उसके बाद subject, फिर आपकी main verb, फिर आपका रहता है object, तो no sooner के बाद, helping verb क्या होगी, no sooner I had spoken, no sooner के बाद, helping verb head, फिर subject, फिर verb की third form, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, head आई हो जाएगा, फिर रिपीट हो गया, आगे, फिर आई हो जाएगा, येस पीड हाल्ली रीज़ दा प्लेट्पॉम अब हाल्ली के साथ आपको यूज़ करना है बेटा वेन का तो यहां पर आपका हो जाएगा राइट आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट नॉट अनली वी सीन दा काली टैंपल बट ओल्सो तिरुनली टैंपल पहली बात तो सीन नहीं होना चाहिए वी सौ होना चाहिए अब इस को बता मुझे बता यह कैसे करूग आप अरे भाई यह बही यह प्लीज इतना जो है मत कहिए मुझे विजानत शौधरी जी मैं आपका बड़ा भाई हूं को देपता बेपता नहीं मेरे भाई प्लीज चलो भी चलो भी, तो आप से कहागा कि not only we saw the काली डेंपल but also the तिरुनली डेंपल अब दोगों क्या है, ये question किस तरीके से सही होगा ये जो construction पहचानो not only और हमें क्या दे रखा है, but also ये pair दे रखे अब ऐसे question हमें कैसे solve करने होता है थोड़ा सा tricky होता है ये question आप अगर ध्यान से देखोगे तो but also के बाद यहां आ रहा है तिरुनली टेंपल इसको हम कीटी से represent कर देते हैं, right तो ये एक तरीके से शर्वाजी वर्माजी है, जैसे देखा होगा तुमने, बढूसी ने अजी पता है तुमें, बढूसी ने पता है, शर्वाजी ने वो ले ली, स्कूटी अच्या, सर्वाजी ने स्कूटी ले ली तुम क्या कह रही हो, कली मैं स्कूटी ले आऊंगा पट से स्कूटी आ गई अगले दिन, अगले महिने पता है, शर्वाजी ने गाड़ी ले ली नहीं अच्छा चलो कोई बात नहीं बैंक से लोन ले लूँगा गाड़ी ले आता हूं तो उसके बाद गाड़ी ले आए ऐसा ही यह है not only but also either or neither not यह कहते हैं कि हमारे बाद but also कहता है मेरे बाद जैसा construction होगा not only भी बिल्कुल वैसे ही करेगा मतलब की not but also के बाद क्या आ रहा है temple की बाद कर रहा है तो आपको not only के बाद भी same construction noun है वर्ब है उसके according यूज़ करने पड़ेगी मतलब मैं क्या कह रहा हूं अब यहां आ रहा है we saw the kali temple not only तो तुम्हें काम करो not only को अठाओ और वी सा के बाद ले जाओ अब देखो कितना भड़िया पेर बनाता हूं अब आप करो इसको वी साओ वी साओ not only अब देखो जब तुमने वी साओ को उठाए और उठा करके यहां ले आए ठिक वी साओ को उठाया उठा करके आगे ले आए तो क्या बन गया वी साओ not only अब इसके बाद क्या आगया काली temple but also तिरुनली तो same construction हो गया सर्माजी वर्माजी के घर पे दोन कोई दिक्कत नहीं है ठीक है अब ऐसे बहुत कुशन कराओंगा तुमसे अगरा तुम्हारा कुशन चलो भी करके दिखाओ हाँ अब देखो यहां कहा रहा है but also the chief minister अब but also के बाद इसने cm use कर दिया तो हमें not only के बाद president use करना है तो we saw बिल्कुल वही we saw not only वही बिल्कुल सेम करना था फिर क्या आ जाएगा president आ जाएगा बस फिर वही वाली बात सर class का बैंड होगी फिर वही वाली बात प्रभू इच्छा तक अरे मत पूछा करो class का बैंड होगी प्रभू इच्छा तक जब उपर वाले की इच्छा होगी तब तक class चलेगी अब बताओ अब देखो यह आगे नो सुनर अगर नो सुनर आ जाए तो इसके बाद helping work तो नो सुनर हैड नो सुनर हैड दा मिनिस्टर हर्ड ठीक है तो नो सुनर के बाद हैड के बाद subject फिर वर आगे देन लगा रखा ठीक है ठीक है तो यह पाइट में एरर है आपका आगे बढ़े दाते है नेक्स बताओ अब बच्चों देखो बट also के बाद यहां verb यूज़ कर रहा है नहीं कर रहा है कर रहा है आपको not only के बाद भी ऐसे यूज़ करना है तो आप ही को अठाओ आगे ले जाओ आप ही को अठाओ इधर ले जाओ अब आप करो ही not only बेक्स दा केक but also sales है same construction हो जाएगा देख लो करके देख लो नीदर इट इस useful नौर अफोर्डवल नौर के बाद अफोर्डवल आ रहा है एड्जेक्टिव है तो आप कैसे बोलोगे इसको it is इट इस इट इस इट इस नीदर बस नीदर useful और नौर के बाद अफोर्डवल same हो गया नहीं हो गया अगला you must either tell me the whole story or at least first half of it तो you must tell me either the whole story or at least first half of it अगर आप ध्यान से देखें तो बेटा फिर वही वाली बात आ रही है you must tell me or at least first half तो क्या करोगे you must tell me either को उठाओ इधर ले जाओ you must tell me either the whole story or at least first half yes correct next अब बॉल्ट बट उल्सो के बाद इगर आ रहा है adjective है तो आपको नोट ओलने के बाद भी adjective यूज करना और हमारे पास है हमारे पास adjective है करो तो लुए ये, ही इस राप्गों है Dosar कि अनौक्षिए नौटनूली टो स्क्रेमित् ना तो ilिश नौत ओनली एनौक्षिए स्टो इनक्षिए स्कोड्य आप्गों ह॔ ले आओ, ठीक है, right, next, the college average is not only equipped with very good books, but also with the latest journals, तो ये भी हाँ आपको वही चीच करनी है, देखो, अब यहाँ पर आप से कहा रहा है, the college library is not only equipped with very good books, but also the latest journals, right, but also के बाद preposition आ रही है, तो equipped को इधर ले जाओ, not only को इधर ले जाओ, तो the college library is equipped not only with, है ना, बहुत शान्दार, next, अब ये, बताईए, between के साथ, शायद ये question हो चुका है ना, between के साथ end का use करते हैं, ये हो गया आपका, चलो, अगला बताओ, नो सुनर के साथ, बेटा, टी एच एएन आता है, then, टी एच एएन, ठीक, next, next, शी इस वेरी ब्यूटिफुल बट इंटेलिजेंट, नू एरर, जगो, शी इस वेरी ब्यूटिफुल, एंटेलिजेंट, है ना, तो ब्यूटिफुल के साथ आप एंड का यूस करेंगे, बेटा, एक बास सोचो, अगर हम एक इनसान की दो क्वालिटी को बता रहे हैं, और वहाँ पर दोनों जो क्वालिटीज हैं, वो कॉंट्रास नहीं कर रहे हैं, दूसरे का बोज नहीं कर रहे हैं, तो आप एंड का यूस करिए, अगर यह होता कि शी वेरी ब्यूटिफुल, डैश प्राउड, वो बहुत सुन्दर है, मगर घमंडी भी बहुत है, है ना, वो कि शे गंटे उचे के हमें बढ़ाते हैं, इस कार्स ली अड़ाई अर्राइब देन था ट्रेन लेप्ट इस कार्स ली के साथ वेटा वेन का यूस किया जाता है, तो यहाँ पर आपका देन नहीं वेन आएगा चलो, अब आप से यहाँ कहा गया है कि the reason why he was rejected was because he was too young, बताओ साब क्या answer रोग आपके इस question का, the reason why के साथ क्या, देखो, the reason why के साथ कभी भी because का use नहीं करते आप, है ना, क्योंकि दोनों ही same फिर हो जाएंगे, the reason why, कारण बताने के लिए उस करते है, the reason why he was rejected was that, अब आप use कर सकते हो, was that he was too young, next, ये बहुत अच्छा कोशन है yes, unless के साथ, until के साथ, आप not का use नहीं करते हैं, किसका use नहीं करते हैं, आप not का use नहीं करते हैं, unless और until के साथ तो अब आप यहां देखेंगे unless और until के साथ not का use नहीं किया जाता तो बेटा अगर आप ध्यान से देखो तो not अद्धे रखा है इसको आपको सही करना होगा, affirmative बनाना बने का तो do not पूरा हटा होगे न तो आप बोलोगे unless you give तो remove पूरा करना केवल not मत करना, do भी जाएगा और not भी जाएगा, क्योंकि definite का जब आप negative बनाते हो तो do not does not का use करते हो न तो do not और does not पूरा जाएगा आपका, यह नहीं कि केवल आपने not हटा दिया, हो सकता एक्जाम में तो आप सही कर दो J Next, he walk as faster as he could, so that he would not miss the train to work कर दो दो as, as और so as के बीच में positive degree का use करते है, as, as और so as positive degree आती है तो क्या होगा, fast हो जाएगा No sooner the teacher enter the class यह बताओ कर दो आएगा झीका होगा कर दो किर दोस्ट a क्यों कर दो आएगा कर दोस्त आएगा अब देखो भी, बहुत ध्यान से देखना, अब देखो बिटा, यहाँ पर आ रही है, वर्प की फर्स्ट फॉम, मैंने आपको एक बात बताई थी, कि नू सुनर के साथ, एक बच्छे ने सही बताया, बहुत अच्छे, कई सारे लोग सही बता रहे है, नू सुनर के साथ, अगर आपने हैड से बनाया है सेंटेंस को, सब लोग को सबसे पहले हैड याद आता है, तो वो करते हैं हैड, उसके बाद आपका सब्जेक्ट आगे है था टीचर, और यह, अब बिटा, आपको वर्प की थर्ड फॉम भी तो लगाने पड़ेगी, फिर ए एक option और बसता है, कि हम एक काम कर लेते हैं, डिट से बना देते हैं, मीनिंग तो दोनों का सेम ही होता है, नो सुनर, डिड आई, बस यह कर दो, डिड आई नहीं है, टीचर है, तो टीचर है तो टीचर लगा दो, बस अब क्यूंकि डिड के साथ वर्प की फर्स्ट वाम आत पेपर तो कर लो पहले, कट आप के बारे में बूचे लो, यार ये, क्या दी बात करते हो यार तुम, मैं क्या हूँ, मैं कोई वो थोड़ी ना हूँ, कि पहले से पहले ही जो बता दूँगा, कि क्या होने वाला है पेपर में, जैसे एक बच्चा था, ये वीडियो मैंने द पढ़ा, बाबा मैं क्या करूं? समझना अब जबकि गीता में लिखा है भगवान ने लिखा है कि कर्म कर कर्म से फल मिलेगा कर्म कर कर्म से ही फल मिलेगा मगर पूरे साल पढ़ाई नहीं करी और लाश में पान पान का पत्त चड़ायो तो फिर तो मंगवान तो कहते हैं कि महनत करो, कर्म करो, तब ही तो जहें आगे भड़ोगे, क्या कहते हैं दोस्तों, तो मेरे भाई, कट आफ के बारे में क्या बता दूं, तुम पहले कर्म करो, महनत करो, अभी तो पेपर भी नहीं हुआ, कैसे कट आफ के बारे में, कैसे सवाल करते हो, नहीं हमारे गाउं के एक बाबा हैं उन्होंने बताया था मुझे पताता है ये गलती करोगे तुम कुछ लोगों ने सही बताया अब देखो एक बहुत बढ़िया कोशन ये बन जाता है तबकि सधारण कोशन है कारण क्या उसके बीछे कारण ये है कि देखो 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 ये कहरो क्या unless वाले clause में not है? है? नहीं ये दूसरा है बिटा main clause है यहाँ not लगा कुछ लगा कोई फरक नहीं पड़ता समझे रहे हो? तो यहाँ not मत हटाना यहाँ not हटाने की गलती मत करते ना बच्ची यही गलती करते हैं इसलिए मैंने ये कुशन रखा है कि unless you will work hard you cannot pass समझ रहो तो वहाँ से नहीं हटाना बार समझ आ रहे हैं आपको तो question में गलती क्या है question में यह है कि यह आपका conditional word है और अगर आप देखेंगे तो conditional sentence में zero condition भी होता है बहुत कम पता होता है लोगों को zero condition sentences भी होता है जहां पर factual बाते की जाती है और दोनों ही side यानि कि condition word की सरफ और main clause में दोनों ही sentence present में रहते हैं किसमें रहते हैं simple present दोनों ही अब यह simple present में simple में है नहीं है यह भी simple present में जाएगा है ना तो इसलिए आप यहाँ बर will को हटाना पड़ेगा यह है question यह है concept right next unless you do not meet all the requirements your application will be rejected मता हो भई क्या answer जाएगा आप किस question का देखो अब यहाँ से यह काम कर सकते हो यहाँ से आप डूनोंट को ड़ाओ क्योंकि unless के साथ use हो रहा है ठीक है भई तो conjunction topic भी तुमारा यहाँ पर पूरा हो जाता है अब हमारे जो narration के बचेवे question थे उसको एक बार देख लेता है चालो पता हम डारेक्टिन डारेक्ट के question अब आप देखो है अब देखो यह कौन सा है इसमें देखो कितना सान dead नहीं है, dead नहीं है, head नहीं है, head अच्छा एक गलती थी इसमें head not scene यह यहाँ सही कर लो scene करो भई इसको आप इसमें इसके गलती भी नहीं बताऊंगा भाई की, क्यों यार 370 question है 370 और वो भी एक दिन में type करवाए है, अब आप सोचो 370 भाई, हालत खाड़ा हो जाती होगी भाई तो यार, मैं हूँ ना class में यहाँ से गलत नहीं जाएगा, यहाँ आएगा तो सही होगे जाएगा, है नहीं यह है, कुल मिलाकर सही हो जाना झाएगा, यह गलती typing में हो जाती है, चुटी मोटी कोई बाद नहीं, let it be अगला बहुत अच्छे बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी answer आनने शुरू होगे मेरे पास, चलो तो teacher said, अब देखो बच्छो, यह हमारा interrogative है, तो interrogative में आप set की जगह पर ask का use करते हैं और object पी हमें दे रिखा है रीमा तो पहले आपने ask लगाया ask लगाया, ask लगाया, ask लगाया, रीमा लगाती है it's okay, wh word क्योंकि यह यहाँ double interrogative तो wh word से connect कर रहे हैं wh word से हमने यहाँ पर connect कर दिया अब direct और indirect की बात यह होती है कि जब आब इसको change करते हैं direct से indirect में तो होता क्या है मेरे दोस्त यह sentence हमारा interrogative नहीं रह जाता अब अब यह interrogative नहीं रह जाता ठीक है अब यह interrogative नहीं रह जाता तो आप wh word के बाद subject का use करते हो किसका subject का तो यानि कि यह भी गलत और यह can वाला तो वैसे ही गलत है क्योंकि भाई past में दे रखका है ठीके? येस अगला तो ये फैक्ट है, यूनिवर्सल टूथ है, कोई चेंज नहीं होनेंगे पास्ट का यूज नहीं करोगे, रिवॉल्विंग नहीं करोगे आस्क, सेट दे रखा, तो आस्क का क्या ही मतलब है? अप्शन बीज दा करेक्ट आंसर वेरी नाइस नेक्स्ट बीज पास्ट देखों भी पहली बात दो बोई आस्क इस फादर अब हाउ से शुरू हो रहा है तो दैट तो नहीं आएगा राइट ओके अब दिस की जगह पर दैट का यूज करते हैं इसने हाँ पर दिस का यूज करानी तो ये भी गलत और हाउ के बाद आपको सब्जेक्ट यूज करना होगा इस फादर हाउ शुड ही आंसर दाट कुश्चन तो भाई देखो डवलू एच वर्ड के तुरंत बात क्या आना चीए सब्जेक्ट आना चीए ना तो यहाँ पर ही आएगा तो ये भी गलत ओप्शन ए इस दा करेक्ट आंसर ए आपका राई टांसर निया पर बनेगा हाउ आई शुड हाउ ही शुड है ना नेक्स्ट लो भाई ये जो कुशन है इस का जो आंसर होगा ए बहुत अच्छे बहुत अच्छे रिमाइंड है देखो बाहर पास्ट में है बिटा तो विल तो नहीं उस करेंगे बाहर चेंज होगा he said to his beloved that said to तो होता ही नहीं said to का told बदलता है तो ये भी गलत ये भी गलत ये कह रहा है he said to his beloved उसने उससे बोला अपने beloved से बोला कि we will never desert each other हम लेक्ट दूसरे को बिलकुल भी नहीं छोड़ेंगे है ना सच्छा प्यार he said to his beloved we will never desert each other ठीक है समझ में आरे है और से भी को बात तो ये उसने आपर कहा है desert का मतलब होता है छोड़ना we will never desert ये रेकिस्तान वाला desert में समझ लेना ये छोडने वाला है desert right option A is the correct answer अब आगे बढ़ जाते है next the swami said to the villager please bring me a glass of water अब स्वामी ने villager से please please आ रहा है ने तो request करी है request कहां पर है order तो किया नहीं स्वामी requested the villager to bring him a glass of water to नहीं लगाते yeah right right the swami requested the villager to bring him option B अग्ला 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 कर रहा है are you ready? are you mother ask? तो mother ask अग्ला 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 यह right रहा हो को option D हाँ थोड़ा fast थोड़ा fast कर देते हैं बेटा कोई बात ने चालो चालो बहुत बढ़िया next अग्ला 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 या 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 क्योंकि बच्च प्लीज आ रहा है तो request का use करेंगे बहुत अच्छे हैं शीदा हीदा कोशना है बताओ ऊके भाई एक trick है इस कोशन में सिर्फ एक trick और answer तुम्हारे पास सिर्फ एक trick से answer है बहुत चोटी सी trick बहुत चोटी सी बताओ अब ध्यान से देखो ध्यान से देखो हाँ yes hair का देर हो जाता है न तो देखो यहाँ hair यहाँ hair केवल यहाँ hair ask them not to park तो यह भी सही है अब बीक्यू कर रहे हूं आगे देखो hair को देर नहीं करा है न next जी a answer आ रहा है a check करते है she said that she should try to bring you बदलेगा me से me the books next day देखो तुमोरो तुमोरो यह तो गल्लत हो गए बेटा यह और यह क्योंकि next day हो जाता है ठीक है अब बचा यह she said that she should try to bring me the book next day she shall try तो शैल का शुड और विल का वुड शैल का शुड और विल का वुड अब मुझे बताओ A होगा या B होगा तो दो को मैं आपको बताता हूँ बहुत सारे book में इसका answer A दिया होगा कुछ answer इसका B दिया होगा अब मेरी बात समझना logical यह दो को ऐसा कहा जाता है मैं आपको personal बता देता हूँ इस question में मेरी बात सुनो shell का should करते हो, will का would करते हो मगर आपको दोनों बाते बता रहा हूँ कहीं पर इसका answer आपको A मिलेगा कहीं पर इसका answer B मिलेगा कैसे हैं अगर हम सधारन तरीके से इस question को देखते हैं तो हमने I को बदला she से she कर दिया ठीक है अब यहाँ पर हमने should कर दिया shell का should कर दिया मगर बच्चो एक चीज़ भी याद रखना should का use हम जब करते हैं जब हम किसी को सलह देते हैं कि we should do this, we should do that हमें ऐसा करना चाहिए we should help the poor हमें गरीबों की मदद करनी चाहिए तो should का use हम जब करते हैं जब हम किसी की help करने के लिए चाहिए के sense में हमारा अर्था आता है मगर question में कहा गया है कि I shall try to bring मैं कोशिश करूँगा bring you the books है ना tomorrow मलब तुमारी लिए book लाने की कोशिश करूँगा तो यहाँ कोई सलाकी बात नहीं कर रहा हो आपसे तो standard form में ने बिटा इसका जो answer है वो B होगा ठीक है मगर ये भी हो सकता है कि बहुत सारी जगह पर answer आपको should नजर आएगा reason मैंने आपको बता दिया जैसे अगर आप लोग कहोगी कि sir इसका answer A होना चाहिए मैं आपके पास से agree करता हूँ लेकिन standard answer हमारा B होगा reason मैंने आपको बताया अगर आप मेरे reason समझ गए तो आपके पास answer B इसका है ठीक है तो कहीं पर अगर इसका answer A देखो तो घबरा मत जाना अगर हमारा examiner थोड़ा सा भी logically सोचेगा तो वो option B के साथ जाएगा ठीक है हाँ और वैसे मैं आपको बताऊँ जहां तक की मेरा दिल कह रहा है आपके exam में 2 में से A की देगा वो पक्की बात है 2 में से A की देगा तो बहुत अपर चीज अपर लेवल की बात होगी यस तो बाई knowing तो होगा नी यह भी नहोंगा B राइट आंसर रुजाएगा यस B यह भी तो बेटा D आ रहा है बहुत अच्छे तो बच्चो यहां आपका ग्रू आ रहा है वर्ब की second form है जब आप इसका indirect बनाओगे न तो यह बदलेगा past perfect में past perfect में past perfect में head के साथ वर्ब की third form तो ऐसा केला यह है तो option D एसा आपका केला यह दे रख्या है तो option D correct answer इसका बन जाएगा राइट next यह बताएगा बहुत बढ़िया यह भी एक fact है बेटा और जितने भी fact होते हैं वो हमेशा present में ही बनते हैं तो boil तो को यह सब जगे पास दे रखा है option C को छोड़ कर तो C right answer आपका बन जाएगा next father said to me you are idling away your time तो अपना time खराब कर रहे हो इसको आप कैसे change करेंगे बेटा बताएगे जी पादर टोल्ड मी ठीक है अब आई दोको son वैला रूल तो पताओगा न आपको son यानिकी 123 अब second person किससे पतलेगा object से तो second person object से पतलेगा यानिकी i आएगा तो दोको you तो नहीं आएगा यह गलत दे रखा है i का हम use करेंगे और यार answer आगे हमारा आए आगे क्योंकि M तो हम लगाएंगे नहीं क्योंकि sentence past में जाएगा past continuous present continuous का past continuous c is the right answer यही तो फाइदा एक्टिप से वोई से direct answer में मिल जाते हैं आएगे तो को दो यहांच सकते हैं तो का भी यूजी नहीं कर सकते हैं रभी आसक सीबड़ा कम्पनि यह हैं option b is the correct 263 का भी next 264 इस्कती में हाओ इस यार स्मधर स्वेजिख में हाओ इस और अद्क हैं he asked me how is your mother yes he asked me how is your mother he asked me how your mother was my mother अब your mother किस से बदलेगा my mother से बताओ क्या आंसर कर रहा हूँ D बिटा योर मदर किस से बदलेगा है A या B बताओ ये तो cancel ही कर दो ये तो आपका how के बाद आप सीधा कैसे यूज़ कर सकते हो या तो ये आएगा या ये आएगा अब आप मुझे बताओ क्या आंसर होगा हाँ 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 उसने मेरे से बुचा मेरी मदर कैसे है ठीक है तो ही आस्क मी how your mother how my mother was ठीक है option B is the correct answer ठीक बताओ देखिए आप से कह रहा है कि how much will you pay for this cow जैएक आस्टा स्रेंज मैन बच्चे दोगो this cow वारा this का that होता है तो ये गलत तो जैएक आस्टा स्ट्रेंज मैन will होगा नहीं क्योंकि पास्ट में दे रखा है अब जैएक आस्टा स्ट्रेंज मैन उसके बाद how much he would जैए skill नहीं नहीं क्योंकि इना आप देखो बई, एक call था इम्बॉडटन कल की class के लिए, तो Jack asked the strange man how much he would, अब बेटा देखो, how much के बाद आप कैसे helping or views कर सकते हो, तो इसलिए आपका यह आएगा न, option is the correct answer, right, next question के तरब चलते हैं, अगला देखते हैं, बेटा, next अगला yes please, please आ रहा है, तो request से भी बनाएंगे, she requested her mother to cook her something, nice, that day, option c okay, option आपका यह वाला T है न, हाँ, T right answer आपका उलाएगा, ठीक है, next अगला उस्ट, अगला उस्ट, मैंने आपको भीजी पीडियर, इसको pen drive में कर लेना, oh यह बताओ जल्दी बताओ डी आ रहा है डी चेक कर लेता है डिरेक्ट आस्क मी वेर यू बतला मी से आई हैड बीन लास्ट नाइट प्रिवियस नाइट वेरी गुड बागी के और कोई तो नहीं है अगला कुश्शन आया अधा गया है मैंने तो यार वो लगा रख है अच्छा अभी करता हूँ यह करना तो कुश्श है तो यह आ रहा है सी चेक करा जाए अगर आप इस कुश्शन को ध्यान से देखे तो टुमोरो का नेक्स दे करोगे आप तो पहली बात तो यह गलत आपका है ना तो शी आउम टेकिंग शी सेट देट शी बूड़ नहीं होगा सभी कहारो, सी कहारो, सी कहारो, शी कहारो शीक पहारो, शीक्राब शीर कवार्व चिर्डन तो दौड जू यहां का क्या है वैस वैस पहुंच गया पहुंच गया बस लेखना अब होगी बचो यह क्या है आपके जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक थे आपको आपको आपके भाई ने कराया अब यहां पर मैं ज़रा ध्यान से देखना मैं आपको कुछ ऐसी चीज दे रहा हूं जिसको देख करके तुम्हारा दिल और भी ज़्यादा खुश हो जाएगा मैं आपसे यहां पर यह नहीं कर й है कि हमेस क्लास को और पांच गंटे ले जाएंगे श्याएंटे लेकिन जरा आपके सामने जो चीज अध़ा आ रही ही है उसका भी आ बहुत संपन्मान करेंगे जैसे आपनेज पूरी क्लास का किया है यह मेरे तरस से आप लोगों क 70 जौ हाँ यह इसको बिल्कुल लाश्ट मिले जाते है न हाँ दो बच्चो यह पताओ इतने दो-चार मिनट बात दे कर लेते हैं कैसा रहा है आपका एक्सपीरियेंस आज की क्लास का अभी हमारी क्लास एंड नहीं हुई है प्लीज कोई भागेगा नहीं है न यह idioms वाली लगा दो चलो चलो इसको आगे इसको और आगे कर दो और आगे कर दो इसको हाँ तो दो भी अब आपके सामने यह आपको दिख रहा है हाँ दिख रहा होगा हूं बिकर रहा है न हाँ यह आपके सामने इक इसको कहते है न कि एक सर लाष प्रीपर है हमारा कुछ ऐसे टिक से कर दो बच्चे कहते थे कि सरी टिक सा गशंट बो के जैसे स्कूल में आद फैनल न लाष में एक दिन पहले टीथर गरपर अरे सरजी नमस्ते अरजी वो क्य आउमर मैंने पूरी घरा दी अगर तुमने धंग से गरी अच्छे से तो तुम्हारा एक भी कोशन बाहर जाने वाला है नहीं लेकर अब एक सेक्शन हमारा रह गया वोकैबलरी का बहुत सारे बच्छे कह रहे हैं अब तको मैं आपको एक बात फ्रैंकली बताता हूं अच्छ ले ले करके आता हूं वो क्या मन्थन में तो वो एक बहुत लंबा प्रयास होता है डेली आपको पढ़ना है अगर आपने वो पढ़ा है डेली आप करते हो तो बहुत अच्छी बात है अब पेपर से तीन दिन पहले मैं आपसे ये तो नहीं कहूंगा कि आप 30 की 30 क्लास जा इडियम की ऐसे शीट दे रहा हूं जो डिफरेंट डिफरेंट एक्जाम में कई कई बार आई हुई है और यह बहुत फेमस है बहुत फेमस आप देखेंगे यहां एक आपको कुछ चीज़े नजर आ रही है जैसे रेड लेटर डे टैन आ रहा है ये टैन आ रहा है ये पता आ रहा है कि ये कोशन अलग-अलग एक्जामों में कितनी बार फ्रिक्विंसी इसकी है आने की मतलब कितनी बार आया है दस बार भी पूछा गया पेपर में ये नो बार पूछा गया ये दस बार पूछा गया ये नंबर को छोड़ो आप बस आप ये समझ लो कि ये पैनेश अब तुम्हारे लिए तुम्हारा भाई इतना गर सकता है, बच्चे की जान लोगे गया, हैं, क्यों, बच्चो, तो थोड़ा-थोड़ा समझा देता हूं मैं आप लोगों को, और देखो भई, मैंने क्या काम किया है, ये इसके आपकी ये, इडियम हो गए, इसकी English explanation हो गई, जो बच्चे CBSC वोर्ड के हैं, या जो ICSC वोर्ड के हैं, उनको English में ही चाहिए होता है content, तो बेटा, तुम्हारे लिए ये वाला section हो गया, और जो UP वोर्ड से बच्चे हैं, जिनको हिंदी समझनी होती है, उनके लिए ये हिंदी वाला है, तो ये तुम्हारे भाई की आपका, जहां तक की मेरा प्रयास है, मैं दावा नहीं कहता, पेपर मैंने तो बनाए नहीं, लेकिन हाँ, कोशिच रही है, ये इस तरीके से, है ना मैं, चलो, तब हाँ बेटा, हिंदी लिखी साइड में, ये मिल लाएगा तुम्हें PDF, तो आप सारे बच्चे RWA application को download करके PDF notes वाले section में, marathon में जा करके इसको download कर लेना, ठीक है ना मिटा, ये आपके बहुत काम आएगा, अब एक बार मैं समझा देता हूँ, तुम्हें कैसे कैसे, जैसे कि पहला है हमारे सामने, red letter day, red letter day का मतलब क्या होता है, important day, EDM है आपका, जिसका मतलब क्या होता है, महत्तबू दे क्या होगा, जिस दिन हमारा joining letter आएगा, तो rare letter day, joining letter day, ऐसे याद कर लो, joining letter जिस दिन आएगा, वो हमारे लिए महत्तबून दिन होगा, दूसरा है हमारे सामने, face the music, face the music का मतलब होता है, dart खाना, किसी इसे, किसी परिणाम को भुगतना, या punish होना, सजा मिलना, get reprimanded, be punished मतलब किये का परिणाम भुगतना, या फिर सजा, कहता है न, इसको सजा मिली है बहुत जादा, दूसरा हमारे सामने है, to smell a rat, to smell a rat का मतलब क्या होता है मेरे दोस्त, कि दया, कुछ तो गडबढ है, पहले से शक हो जाना, कि कुछ गडबढ है, to suspect a trick or deceit, ताल में काला होने क संदे होना, है न, to smell a rat, पहले से जैसे चुहें को पहले से पहले से लदा कि हान जाल बिछा रखा है, ऐसे याद कर सकते हैं, ठीक है, अब wild goose chase, जो wild goose होता है न, जंगली खरगोष, उसको chase करना बेकार है, तो यह वही कहा रहा है, wild goose chase, यह जो तुम्हारी बात थी, वो wild goose chase ह बेकार का प्रियास है, यह होगा ही नहीं, तो wild goose chase का मतलब होता है, निरर्थक प्रियास, बेकार का प्रियास, तो futile search, निरर्थक खोज, ठीक है, अगला हमारे सामने है, blow once on trump, इसका मतलब क्या होता? खुद की, shekht, की बकारना, क्या करना? खुद की, share की, बकारना, खुद खुद के ही बारे में बड़ी बड़ी बाते करना, खुद के ही बारे में बड़ी बड़ी डिंगे हाकना, उसको बोलते हैं, है ना, तो blow आपका ट्रॉम्प, praise oneself, है ना, अपने मूम या मिट्टु बनाना, खुद की तारीफ करना, फिर आपके सामने, by fit and start, by fit and start का मतलब क्या हो गया, irregular, यानि कि अनीमित रूप से, जो बच्चा नीम से पढ़ रहा है, 5 गंटे, अगर आपने आज 15 गंटे पढ़ लिया, 4 दिन आपने rest कर लिया, तो बिकार हो गया, नीम से पढ़ो, चाहे 4 गंटे पढ़ो, मंगर नीम से पढ़ो, ठीक है भाई, by leap and bounce, इसका मतलब ह होता है, कि बहुत कभी कबार, कि जैसे करते हैं, महले में कोई आया, तु तो यार, इंद का चान दो रहा है, कभी कबार ही दिखता है, कई सालों में एक बार आया है, तो उसको हम लोग बोलते है, once in a blue moon, ठीक है भाई, सभी को बात समझ में आ रही है, once in a blue moon, पिर हम बात कर करना, मुश्किल काम है, यानि कि difficult task, बहुत मुश्किल कार रहा है, ठीक है भई, तो लोहे के चने चबाना, यानि कि बहुत मुश्किल काम करना, ओके, फिर cock and bully story, मतलब बेकार की कहानी, उट पटांग कहानी, जैसे तुमने गाउं में देखा होगा, जब भी तुम गाउं म जाओगे रात को तो तुम्हें एक ही कहानी जो है, वो सुनाई जाती है, कहानी क्या है, कि जैसे गाउं में बैठे हैं, मामा जी के पास, मामा जी में जाग बहुत करते हैं, लला हम तुम्हें बताएं कहानी, हम जा रहे थे, जा रहे थे क्या हुआ, खेत में पानी देने ज यह एक टो मुझे समय में आ याता यह भूत बीडी क्यों मांगते हैं वैसे कहते हैं आक जला तो भूत भाग जाएगा जाएगा बहुत क्यों मांगते हैं? तो आदमी क्या हो जाता है बिमार पड़ जाता है क्या जाता है तबित खराप हो जाती है तो बिमार होने के लिए हम लोग यूज करते हैं फिर नेक्स्ट हमारा है टर्ना डी फे र, turn कर दिया deep ear को मतलब एक तरीके से बहरा बन गया वो बन दा यह से किसी ने आपका वाज दिया और भाई बढ़िया और आपने क्या कर दिया उसको ignore कर दिया तो उसको हम लोग क्या बोलते है मेरे भाई turn ना deep ear यानि कि किसी को नजरन्दास कर देना किसी को ignore कर देना right bold from blue blue का मतलब अकाश और उसमें बिजली चड़क जाए तो मतलब अचानक से होवा काम तो surprise कोई भी चीज़ जो की surprise है आकस्मिक है उसको हम लोग बोलते है ठीक है a snake in the grass asteen का साब a treacherous treacherous का मतलब होता है धोके बाज एक ऐसा इंसान जो आपको धोका देता है treacherous person ठीक है क्या बोलते हैं उसको treacherous person बोलते हैं धोके बाज के लिए यूज करते है फिर है आपका at once wits end इसका मतलब क्या होता है बच्चे to be puzzle इसको इवार बंद कर लेता हूँ हालके हलके आ रही है हाल जी तो at once wits end का मतलब होता है to be puzzle समस्याओं से इतना चिंते दोना कि पता नहीं आगे बहुत confused हो जाना यार to be puzzle बहुत जादा confused हो जाना उसको लोग बोलते हैं at the drop of a head without any hesitation बिना किसी movement के तुरंत काम को करना तुरंत जैसे मैंने का आप पढ़ाई करने बैठ गए तो आप instantly पढ़ाई करने बैठ गए drop of the head break the eyes तुरंत जैसे मतलब चुप बैठे हो बोलना जब आप शुडू करते हो चुप़ी तोड़ने के लिए उस करते है break the eyes ठीक है चुप़ी तोड़ना पढ़ाई करके धनी होना बहुत ज़्यादा पैसा कमाना improper way है तो देखो भई मैंने आपको यह तरीका समझा दिया कि आपको इसको याद कैसे करना है और किस तरीक इसी समझना है ठीक है तो यह PDF तुमारे भाई की तरफ से तुमारे लिए एक छोटा सा उपहार है यह PDF तुम्हें मिल जाएगी प्लीज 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 मेरे दोस्त हिंदी भी लिख कर दी है इतना और क्या ही किया जाए आप लोगों के लिए पैस कर दिया तुम्हें सिर्फ पढ़ना है बाबु पढ़के चले जाना और प्लीज आप सारे बच्चे जो है बहुत अच्छा करके आना भई पेपर यार सभी को मेरी तरफ से all the best आप सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुप काम ना है महनत करो आप सारे लोग आगे बढ़ो दोखो साथ गंडे पढ़ाना कोई असान काम नहीं होता यह आप भी जानते हैं हम भी जानते हैं सब जानते हैं लेकिन यह आसान हो जाता है कब जब आप लोगों का support मिलता है आप लोग का प्यार मिलता है मेरे दोस्त एक teacher के लिए सबसे अच्छा moment सबसे अच्छा चन वही होता है जब उसका चात्र select हो करके उसके लिए मिठाई ले करके आता है कि गुरुजी खाओ, मुँँ मिठा करो कि हमारा selection हो चुका तो जो भी teachers हैं आप सबी लोग कि उनका सम्मान करिए उनको दिल से प्यार करिए कि सोचिए कि अपने घर परिवार छोड़ कर वो आपको रात को 11-11 बजी तक आपके लिए क्लास दे रहे हैं तो आपसे जो आपके teacher कहें आपको भी उसको पत्थर की लकीर बनाना है कि हमारे गुरुजी ने कहा है ऐसा काम होना चाहिए तो वो होना ही चाहिए समझ मैं अरी बात नहीं तो पूरे आपके आसपास जो भी circle आपका बना हुआ है दोस्तों का, भाईयों का कोई आपकी तरक्की नहीं चाहता कोई नहीं चाहता कि आप उससे आगे भढ़ जाएं फिर्फ गुरू और माता-पिता ही ऐसे दो सक्ष होते हैं जो आपको आगे भढ़ते हैं देखना चाहते हैं और मैं भी आप लोगों से यही उम्मीद करता हूँ कि आप सारे बच्चे भी इसी तरीकी से महनत करेंगे और आपका selection भी होगा काफी लंबा समय आप लोगों ने इस class को दिया बहुत सारे बच्चे class में चार बजे से हैं और लगबख सवा ग्यारा यहां टाइम लगबख ग्यारा से उपर हो चुका है तो भाई बहुत ही बढ़े लगा इस class को दिख करके तो मैं एक बार session को यहां end करूँगा और आप लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आप सारे बच्चों ने इस class को इतना support किया अगर आप लोग 300 बच्चे भी लगातार इस class में रहे हैं लास तक अभी तक और यह अगर नहीं नमबर होता तो शायद मैं इतनी लंबी class नहीं कर पाता है क्योंकि आपका जोश बहुत है यह अभी भी मुझे पता है कि अगर इस class को मैंने अभी भी दो गंटे और पढ़ाया तो आप में से कोई हिलने वाला नहीं है है ना तो यह है तो भाई आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे बड़े भाई अंकित भाटी सर का भी बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने मुझे ऐसा अफसर दिया कि मैं आप सभी लोगों को यहां पर पढ़ा पा रहा हूं और आप सभी के साथ महनत कर पा रहा हूं और हमारे जो साथी है धर्मेंसर उनका भी बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि उन्होंने इतना प्यार और सपोर्ट किया आप सभी लोगों के पीश ला करके और बाकि आप सभी का और जितनी भी टीम है हमारी सभी का धन्यवाद हमारे भाई वो भी बहुत महनत कर रहे हैं रात को जग रहे हैं हमारे लिए और हर चीज का नोने ध्यान रखा, सोनो भाई का हमारे तो इनका भी बहुत बहुत धन्यवाद सरी के पूरी टीम हमारे RWA family की यही खास बात है कि अगर कोई महनत करने के लिए बोलता है ना, तो पूरा उसको support करते हैं, और ये मुझे बहुत अच्छा लगा, ठीक है बई तो आप सारे बच्चे भी RWA family है आप भी उसी चीज को accept भी कर रहे हैं और कर भी रहे हैं, आप लोग भी भेहनत कर रहे हैं मेरे साथ जग रहे हैं, तो thank you so much यार love you all, बस चात्रे time एक फिर से क्लास करके, जितने ही बच्चे हैं 272, 273 बच्चे हैं अभी आप लोग क्लास करके, कमेंट करके जरूर बताना कि आपको क्लास क्या सा लगा गुरू जी के लिए इतना दो बनता है, और लास्ट में भाई ने बोला तो करनेगा, love you all, जहें जभारा